हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज होने वाली है आप लोगों के लिए एसएसटी यानी सोशल स्टडीज़ की आपकी संपूर्ण क्लास। देखिए आज की क्लास बहुत बड़ी होने वाली है, हाँ, ठीक है, जिसमें आपको अमित सर पढ़ाएंगे, फिर उसके बाद वीरेंद्र सर आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो काफ़ी बड़ी क्लास होने वाली है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, देखिए जो आपका SOCIAL SCIENCE होता है ना, एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है अपने आप में। अगर आप लोग ये सोचे कि एक दिन भी अगर इसकी मैराथन क्लास लगा दी ना तो भी आपका कंप्लीट नहीं होने वाला, ठीक है। सोच लो अगर ज्योग्राफी भी कंप्लीट हो गई ना तो आपकी बहुत गनीमत है। लेकिन क्या है, आज की जो संपूर्ण आपकी एसएसटी की क्लास है उसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एनसीईआरटी पर आधारित है उसको आप लोग आज कराने वाले हैं अमित सर और आपके वीरेंद्र सर, ठीक है। देखिए मैं ये नहीं कहता कि इसी से आपका सारा पेपर आ जाएगा, क्योंकि SOCIAL SCIENCE आपका ऐसा सब्जेक्ट है किसी क्लास, किसी मैराथन क्लास में से सारा नहीं आने का, बट हाँ आपके एग्जाम में इसको काफी हेल्प मिलने वाली है। और जिस तरीके के क्वेश्चन, जिस तरीके की एनसीईआरटी अप्रोच के थ्रू आज की वीडियो के अंदर दोनों टीचर आपको पढ़ाने वाले हैं, तो एग्जाम में नो डाउट इसका बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। देखिए जैसे मैंने आपके लिए बताया हुआ है, बेसिकली आज मैं आया भी इसलिए ही था, ठीक है, क्योंकि यार मेरी तबीयत भी आ, कल रात से खराब हो गई, आप लोग देख रहे हो आवाज मेरी भारी हो रखी है, ठीक है, जुकाम हो गया है, लेकिन रुकना नहीं है बिल्कुल भी। कल हम लोग चाहे आज दवाई लेनी पड़े, इंजेक्शन भी लगवाना पड़े, लेकिन कल हम लोग अपनी सीडीपी की मैराथन क्लास के अंदर आएंगे। और जो सीडीपी की मैराथन क्लास कल आप लोगों के लिए होने वाली है, यानी कि 7 जनवरी को कल मेरे यूट्यूब चैनल पर 8 बजे होने वाली है, तो इसमें आप लोग आ जाना, तैयार रहना। इस एक वीडियो को देखने के बाद सीडीपी की, इसके अलावा आपको सीडीपी पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मैं सीडीपी के अंदर ही आपको भरोसा दिलाता हूं कि ये वाली क्लास देखने के बाद आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो भाई कल बिल्कुल तैयार रहना, अपना डेटा वगैरह बचा कर रखना। मेरी एप्लीकेशन पर भी सभी क्लास कल बंद है, ठीक, कल आपके यूट्यूब पर क्लास चलेगी, ठीक है। इसके अलावा जिन बच्चों ने अभी भी पढ़ना शुरू कराया, इस एक क्लास को देख लेना, इससे बाहर सीडीपी नहीं आएगी। उसके अलावा जो बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं उनकी बहुत जबरदस्त प्रैक्टिस हो जाएगी, और 30 में से 30 का जो आप लोगों का नारा रहता है उसको भी आप लोग ले जाओगे अगर अच्छे से क्वेश्चन कराए, क्योंकि जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है जो आपके कुछ मैंने नहीं लिए वो सब इसके अंदर देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। तो मैं मिलूंगा कल 7 जनवरी को 8 बजे आप लोगों से सीडीपी की महा मैराथन क्लास के अंदर, ठीक है। उसके अलावा भाई आज जिम्मेदारी दे देता हूँ अमित सर को दे देता हूँ, और उसके बाद वीरेंद्र सर आएंगे, तो लगातार पढ़ते रहना, पता नहीं कितनी बड़ी आज ये दोनों क्लास लेने वाले हैं। तो चलिए कार्यभार सौंपा जाता है अब अमित सर को, ये आपकी क्लास शुरुआत करेंगे। और सर्दी से बचकर रहना, मुझे जुकाम हो रखा है, कभी आपको भी ना हो जाए, ठीक है। चलिए भाई शुरुआत कर लेते हैं, लीजिए अमित सर संभालिए।
Thank you sir. तो जैसा सर ने बताया कि देखिए ये दो क्लासेस आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज की क्लास जो कि आपको एसएसटी में जो आपका 60 नंबर का है उसमें एक अच्छा स्कोर करने की और अग्रसर करेगी। और दूसरी सीडीपी की क्लास जो कि आपकी बात करती है किसमें से, तीस में से तीस की बात करती है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, नंबर ऑफ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो बात करते हैं जिनके आते हैं तीस में से तीस आते हैं। कई बार सर ने के ऐसे सारे स्टूडेंट हैं जो तीस में से तीस किसमें लाते हैं, आपका सीडीपी में लेके आते हैं। तो आप सीडीपी कल जो कि सात, सात तारीख आठ बजे होने वाली है, और आज की ये क्लास बहुत महत्वपूर्ण क्लास है एसएसटी की। अब तक जिसने कुछ नहीं पढ़ा है ना, ये सोचे कि एसएसटी मेरे ऊपर से जाता है, कुछ पढ़ा नहीं है, लेट ज्वाइन किया है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, या लेट पढ़ाई करने का मन किया है, तो भाई टेंशन ना लें। ये क्लास में ये तो नहीं कह रहा भाई साहब हंड्रेड परसेंट पेपर इसमें से आएगा, लेकिन हाँ बहुत सारी चीजें आपकी इससे कंप्लीट हो जाएंगी। ये जरूर है कि आप ये वाला जो पोर्शन है, कौन सा वाला, एसएसटी का, ये आप अच्छे नंबर से पास आउट कर जाओगे। मतलब जैसे नब्बे नंबर चाहिए, साठ नंबर के हिसाब से अगर आप एवरेज निकालो तो अच्छे से आप सिक्सटी परसेंट आना चाहिए, लेकिन आप सिक्सटी परसेंट से ऊपर पास कर जाओगे यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, टाइम बिना गवाए, और लेते हैं आज की क्लास का पहला सवाल। और पहला सवाल कुछ इस तरह से, देखो ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट, पूरा एनसीईआरटी बेस सवाल का मैं पूरा आपको अच्छे से क्लैरिफिकेशन करके पूरा उसका जो बुक में कॉन्सेप्ट है वो पूरा क्लियर कराऊंगा एनसीईआरटी के बेस पर, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए पहला सवाल अच्छे से पढ़ते हैं। सवाल क्या कह रहा है, सवाल आपसे कह ये रहा है कि आसमान में विभिन्न खगोलीय पिंड के विषय में दिए गए कथनों में से कौन से कथन सही हैं। अगर आपको मैंने याद हो तो मैंने आपको ये बात करवाई थी कि हम जो कुछ भी आसमान में दिखाई देता है, चाहे वो टिमटिमाते हुए तारे हों, चाहे वो ग्रह हो, चाहे वो उपग्रह हो, चाहे वो सूर्य हो, चाहे वो चंद्रमा हो, वो सब कुछ आकाशीय पिंड कहलाते हैं, है ना। ये बताया था मैंने, सेलेस्टियल बॉडीज। अब ये आकाशीय पिंडों के बारे में ही, जिन्हें आप खगोलीय पिंड भी कहते हैं, इनके बारे में ही कुछ कथन दिए और हमें सही पहचानना कौन सा है। देखिए, हम रात में आकाश में असंख्य टिमटिमाते तारों की गर्मी और प्रकाश अनुभव नहीं कर सकते क्योंकि वे हमसे बहुत दूर हैं। देखो, जैसे हमें ये बाकी तारे दिखते हैं ना, ये बिल्कुल वैसे ही हैं जैसा हमारा सूर्य है, लेकिन सूर्य से तो हम गर्मी लेते हैं, बाकी जो तारे हैं उनकी गर्मी या उनका प्रकाश हम तक नहीं पहुंच पाता। भले ही तारा तारे कितने भी निकल रहे हों, चंद्रमा आसमान में ना हो तो आपको उजाला नहीं दिखाई देगा। क्यों नहीं देता? क्योंकि तारे हमसे बहुत दूर होते हैं जबकि चंद्रमा हमसे बहुत पास है। आगे समझिए, अरसा मेजर नक्षत्र मंडल सात तारों का समूह है जिसे सप्तऋषि तारामंडल भी कहा जाता है। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको सप्तऋषि तारामंडल बताया था, जो कि तारों के द्वारा बनी एक आकृति है जिसे हम नक्षत्र मंडल या तारामंडल के नाम से भी जानते हैं, जिसमें सात तारे होते हैं, जिनमें चार तारे तो कैसे होते हैं, एक वर्ग के रूप में, पांच छह सात, इस तरह से सात तारों का एक समूह होता है, अगर आपको याद हो तो, है ना। मैंने आपको बहुत अच्छे से करवाया था। तो ये बात सही है, पहली बात तो सही है, क्या दूसरा सही है? बिल्कुल सही है। तीसरा, ध्रुव तारा अपना स्थान बदलता रहता है। मैंने आपको बताया था कि अगर आप यहां से यहां अगर आप खड़े हैं और यहां से सीधा एक काल्पनिक रेखा खींचते हुए इन दोनों तारों को मिलाते हुए खींचें तो ये रेखा जिस तारे पे जाके टकराती है यही तारा ध्रुव तारा यानी पोल स्टार कहलाता है। और ये पोल स्टार या ध्रुव तारा हमेशा उत्तर दिशा को प्रदर्शित करता है। कौन सी दिशा को? उत्तर दिशा को प्रदर्शित करता है। तो ये बात क्या है? और अपना स्थान कभी नहीं बदलता। भाई अगर एक ही डायरेक्शन में है, उत्तर दिशा बता रहा है, तो अपना स्थान कभी बदलेगा? आंसर होगा नहीं बदलेगा। वो क्या कह रहा है? ध्रुव तारा अपना स्थान बदलता रहता है, तो इसका मतलब ये तो गलत हो गया। तीसरा वाला गलत। चौथा, चंद्रमा अलग-अलग समय पर अलग-अलग आकार विभिन्न स्थितियों में दिखता है। बिल्कुल सही है। चंद्रमा की जब हम बात करते हैं तो चंद्रमा कभी बड़ा, कभी छोटा, कभी आधा, कभी अधूरा, कभी बहुत छोटा, ऐसा दिखता है। तो यहां राइट आंसर हो जाएगा ए सही है, बी सही है और डी सही है, सी वाला गलत। यानी ए बी और डी, और ए बी का मतलब ऑप्शन, ए बी डी का मतलब ऑप्शन नंबर एक सही है। तो पहला ऑप्शन यहां पर सही होगा। ठीक है, आगे देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है। ग्लोब के विषय में कौन से कथन सही है? अगर आप जानते हो ग्लोब क्या है, सर मॉडल ऑफ अर्थ है, बेहम ने इसका निर्माण किया था, बहुत अच्छे से पता है। ग्लोब पृथ्वी का सही मॉडल यानी छोटा प्रारूप है, बिल्कुल सही है भाई। ग्लोब क्या है? पृथ्वी का छोटा प्रारूप है। उसके बाद ग्लोब आकार और प्रकार में भिन्न हो सकते हैं, बिल्कुल। आप अगर मार्केट से ग्लोब लाओगे तो कोई ग्लोब इतना मोटा होगा, कोई इतना बड़ा होगा, कोई और बड़ा होगा, यानी आकार और इसका प्रकार अलग-अलग हो सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा कह रहा है ग्लोब पर देश, तो पहला सही है, दूसरा सही है। ग्लोब पर देश, महाद्वीपीय और महासागर को उनके सही आकार में दिखाए जाते हैं, बिल्कुल सही दिखाई जाते हैं भाई। ग्लोब पर तीनों चीजें एक निश्चित अनुपात में दिखाई जाती हैं जो उनका सही आकार होता है कि भाई प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है तो सबसे बड़ा दिखाया जाएगा ग्लोब पर भी। अ, एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है तो वो सबसे बड़ा महाद्वीप दिखाया जाएगा। ऐसा नहीं कि एशिया छोटा दिखा दे और ऑस्ट्रेलिया बड़ा दिखा दे, ऐसा ग्लोब पर नहीं होगा। ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है तो सबसे छोटा ही दिखाया जाएगा, एशिया सबसे बड़ा है तो सबसे बड़ा ही दिखाया जाएगा। तो सही रेशो में दिखाए जाते हैं, ये भी सही है। यह स्थिर और न घूमने वाला होता है। ग्लोब जो होता है वो कैसा होता है? स्थिर, घूम नहीं सकता। ये बात यार गलत है। ग्लोब अस्थिर न, अस्थिर नहीं हो, स्थिर नहीं होता, अस्थिर होता है। मतलब आप देखते हो ग्लोब ऐसे घूम सकता है, जिस डंडी के परितः बीच से धुरी निकाली जाती है जिसके चारों ओर ग्लोब क्या करता है? घूमता है। तो यहां राइट आंसर हो जाएगा ए, बी और सी, और ए बी सी का मतलब ऑप्शन नंबर ए यहां भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आ गई बात समझ में? यानी राइट आंसर हो जाएगा option number A is right answer. बहुत सही आंसर दे रहे हो आप लोग, बहुत बढ़िया। चलिए अगला सवाल देखिए फटाफट से। निम्न विशेषताओं में से पृथ्वी के ताप कटिबंध की पहचान करिए। ताप कटिबंध क्या है? अगर आपको याद है तो मैंने पृथ्वी पर, जैसे ये पृथ्वी और बीच में इक्वेटर है ना, यहां ऊपर जीरो डिग्री, यहां साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ ऊपर, यहां साढ़े तेईस डिग्री साउथ अगर आपको याद हो तो, है ना, और यहां साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ, यहां साढ़े छियासठ डिग्री साउथ अगर आपने याद है तो। तो मैंने आपको यहां बताया था कि इस वाले क्षेत्र को तो उष्ण कटिबंधीय या ट्रॉपिकल कहा जाता है, ट्रॉपिकल जोन या उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। इसको टेम्परेट या सब ट्रॉपिकल या शीतोष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय बताया था मैंने। ये ध्रुवीय क्षेत्र, पोलर जोन, ध्रुवीय क्षेत्र। तो मैंने आपको अलग-अलग क्षेत्र ग्लोब पर बताए थे, अगर आपको याद आ रहा है, बताए थे। अच्छा, जब अलग-अलग क्षेत्र बताए थे उनमें से तो कौन से क्षेत्र की ये तीन विशेषता दी गई है, ये तीनों विशेषता किस क्षेत्र की है ये आपको बताना है। अब देखो कौन-कौन से क्षेत्र की ये विशेषताएं हैं, ध्यान से समझोगे। पहला, दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता, यानी कभी भी सूर्य दोपहर के समय ऐसे 90 डिग्री पर नहीं होगा। सही बात, बिल्कुल। दूसरा, इन क्षेत्रों का तापमान मध्यम होता है, यानी कभी भी बहुत ज्यादा गर्मी नहीं होगी। तीसरा, ये उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा, तो मतलब कर्क रेखा तो ये रही कर्क रेखा, एवं उत्तरी ध्रुव वृत्त, तो उत्तरी ध्रुव वृत्त कौन सा है? ये वाला साढ़े छियासठ, अरे उत्तर में तो उत्तरी ध्रुव वृत्त, तथा दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा, मकर रेखा ये रही, और दक्षिणी ध्रुव वृत्त ये रहा, दक्षिणी ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र, मतलब यहां से और यहां तक और यहां से और यहां तक, इस क्षेत्र को क्या बोला था? देखो शीतोष्ण कटिबंधीय। तो इस क्षेत्र का नाम क्या है? शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र या टेम्परेट जोन जिसे आप इंग्लिश में कहते हो। तो ऑप्शन नंबर दूसरा या बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हुई कहानी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो समझ में आया ना तीनों, बढ़िया से मैंने आपको प्रॉपर करवाया था ये। चलिए अब आगे की कहानी देखिए फटाफट से। भारत, ये इंपॉर्टेंट सवाल, और ऐसा सवाल भाई एक तो आपके लिए आना ही आना है, इसे तो देखो नोट करके लिख लो, ये सवाल तो डेफिनेट आएगा आपके पेपर में। <clears throat> क्या है? भारत ग्रीनविच के पूरब में साढ़े बयासी डिग्री पूरब पर स्थित है। यानी अगर मैं ग्लोब पर अपने प्यारे भारत की स्थिति की बात करूं तो देखो ये जैसे अपना ग्लोब, और ग्लोब पर ये वाली रेखा को कहते हो आप कौन सी? भूमध्य रेखा जीरो डिग्री, और ये वाली रेखा को कहते हो जीरो डिग्री देशांतर रेखा। भारत कहां है? भारत यहां है। कहां है भारत? तो देखो भैया भारत ये रहा, यहां है भारत, है ना। तो आ, वो कह रहा है कि भारत ग्रीनविच के, ये ग्रीनविच हो गई, ग्रीनविच के पूरब में साढ़े बयासी डिग्री, यानी यहां से जो रेखा जाती है इस तरह से भारत के बीचों बीच से जो रेखा जाती है ये वाली, ये कौन सी है? ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है। ठीक है, भारत का मानक समय क्या होगा यदि ग्रीनविच मीन समय एक बजे अपराह्न, मतलब एक पीएम, यदि यहां पर एक पीएम का समय है ग्रीनविच पर, तो भारत का मानक समय क्या होगा, ये आपसे पूछा है। आपसे पूछा है साढ़े सात पीएम होगा, साढ़े छह पीएम होगा, साढ़े छह एएम, साढ़े सात एएम। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। अगर एक पीएम है तो देखो एक बात आप बचपन से समझते आए होगे, क्या? भारत और ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन मतलब ये जो जीरो डिग्री देशांतर पर आता है जहां ग्रीनविच है। ग्रीनविच क्या है? लंदन का एक शहर है। तो लंदन के शहर से जब ग्रीनविच रेखा जा रही है तो मतलब भारत और ग्रेट ब्रिटेन के समय में कितने घंटे का अंतर है? बचपन से मास्टर जी क्लास में पढ़ाते आए थे सर, साढ़े पांच घंटे का, पांच घंटा तीस मिनट का आंसर अंतर है भारत और इंग्लैंड के समय में। यानी भारत का समय आगे है, कितना आगे है? पांच घंटा तीस मिनट आगे है। यही तो है प्रॉपर। अच्छा सर याद आ गया, बचपन से सीखे थे। मैंने कहा सीखना नहीं, हम प्रैक्टिकली बताते हैं। बोले कैसे सर? मैंने कहा देखो, अगर बात करें तो 360 डिग्री पृथ्वी घूमती है 24 घंटे में, तो एक घंटे में कितना घूमी? बोले सर एक घंटे में घूमी 15 डिग्री। अरे 24 का भाग लगा दो, एक घंटे में पृथ्वी घूमी 15 डिग्री, 15 डिग्री। अच्छा तो सर एक, एक डिग्री कितने में घूमी? मैंने कहा चार मिनट में एक डिग्री, चार मिनट में पृथ्वी घूमी एक डिग्री, एक सॉरी चार मिनट में एक डिग्री, हाँ पंद्रह चौका साठ, पंद्रह चौका साठ, चार मिनट में एक डिग्री घूमी। अब ध्यान से समझना, चार मिनट बराबर एक डिग्री। अब इस बात को ध्यान से समझना, देखो जीरो डिग्री और साढ़े बयासी डिग्री अंतर कितने का? साढ़े बयासी डिग्री का। एक बजाय और साढ़े बयासी डिग्री यानी चार मिनट में एक डिग्री, तो साढ़े बयासी डिग्री कितने मिनट में सर? पांच घंटा तीस मिनट में हो जाएगा। साढ़े बयासी डिग्री बराबर साढ़े बयासी डिग्री बराबर पांच घंटा तीस मिनट, ठीक है। अब एक बजे से पांच घंटे तीस मिनट आगे कर लो, दो तीन चार पांच छह और साढ़े छह, तो साढ़े छह पीएम का समय हो रहा होगा। कौन सा हो रहा होगा? साढ़े छह पीएम। भैया एक बजा है ना, तो एक से साढ़े छह पीएम हो गया, ठीक है। चलिए आगे देखिए, बहुत बढ़िया, सभी साथी जल्दी आओ और अपने सभी साथियों को क्लास में आने का न्योता और पकड़ा दो, क्योंकि भैया देखो ये इंपॉर्टेंट क्लास है, बहुत जबरदस्त क्लास है, क्योंकि इस क्लास से पेपर आएगा ही आएगा, ठीक है। चलो अब जल्दी से आ जाओ। किस प्रकार के वन नर्म काष्ठ वाले वृक्ष जैसे चीड़, देवदर आदि उगते या पैदा होते हैं? किस प्रकार के वनों में उगते हैं? जैसे चीड़ का पेड़ है, देवदर का पेड़ है, ये कौन से वन में पाए जाते हैं? आपके सामने शीतोष्ण पर्णपाती वन, शीतोष्ण सदाबहार वन, शंकुधारी वन या उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन। याद करो जल्दी से, वन वाला चैप्टर पढ़ाया था। हाँ भाई, क्लास में मैंने वन वाला चैप्टर पढ़ाया था या नहीं पढ़ाया था, है ना? तो वन वाला चैप्टर जब पढ़ाया था तो शीतोष्ण पर्णपाती वन, वो वन जो अपनी पत्तियां गिरा दें, कब?
स्प्रिंग सीजन में यानी बसंत ऋतु में। शीतोष्ण सदाबहार जो कभी भी अपनी पत्ती नहीं गिराएंगे, क्या करेंगे, कैसे वन थे वो? आबनूस, रबड़, अवोनी, महोगनी, जो पत्तियां नहीं गिराते। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती पत्तियां गिराते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में। तो बचे कौन से? शंकुधारी। तो भैया शंकुधारी यानी कॉनिफेरस ऐसे वाले जो एक्समस ट्री देखे हो ना, अरे एक्समस ट्री देखे हो ना, ये वाला, ऐसे जो पेड़ होते हैं जैसे चीड़ का हुआ, देवदार का हुआ, ये सब कौन से हैं? शंकुधारी वन होते हैं। ठीक है, तो बी ऑप्शन नहीं होगा, सी ऑप्शन होगा शंकुधारी, चीड़, देवदार। अरे पहाड़ों में देखे ना आपने ऐसे शंकुधारी, तो ये कैसे होते हैं? नरम काष्ठ वाले वृक्ष होते हैं। इनकी जो लकड़ी होती है उसका उपयोग लुगदी बनाने में, कागज बनाने में, इनकी जो लकड़ी होती है इन वनों की, चीड़ देवदार की जो लकड़ी होती है, लकड़ी, इस लकड़ी का उपयोग कागज बनाने में, कागज, लुगदी, लुगदी जानते हो ना, लुगदी, माचिस, माचिस की तीली, माचिस की तिली, तिली बनाने में, और क्या बनाने में भाई, माचिस की तिली के साथ साथ कवर बनाने में, कागज के कवर बनते हैं ना, कवर बनाने में, माचिस के कवर बनाने में यूज होता है, उपयोग। ठीक है, इन सब में उपयोग होता है। लुगदी जानते हो, लुगदी होती है अगर आपने, अगर शादियों में लड्डू रखने के लिए डलिया बनती है ना कागज की, आपने देखा होगा, यानी उसे तोड़ मड़ोड़ के पानी में डाल के गला के और ऐसा बना लेते हैं लेप जैसा, उससे फिर डलिया बनाते हैं, कागज बनाते हैं, ये सब में यूज होता है। ठीक है, मैंने आपको बहुत बार पढ़ाया है ये। आगे समझिए, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल भी है आज की क्लास का। देखिए सवाल क्या कह रहा है, सवाल कह रहा है स्थल की ऊंचाई, स्थल की ऊंचाई एवं वनस्पति की विशेषता एक दूसरे से संबंधित है। मतलब अगर मैदान पे देखोगे तो आपको अलग तरह के पेड़ मिलेंगे, पहाड़ों में चले जाओ तो पेड़ पौधे अलग तरह के होंगे, हाँ या ना? बिल्कुल सर सही बात है। तो इसका मतलब कथन तो सही हो गया। आप सबसे ज्यादा इस तरह के क्वेश्चन से घबराते हैं, मुझे पता है सीटेट में बालक ये असेसन रीजनिंग या कथन और कारण वाले सवालों से भागते हैं, है ना? तो अब भागने की जरूरत नहीं है। देखो स्थल की ऊंचाई एवं वनस्पति की विशेषता एक दूसरे से संबंधित है, बिल्कुल सही बात है। अरे अगर स्थल ऊंचे पहाड़ों पर देखो तो अलग तरह के पेड़, मैदान में आ जाओ अलग तरह के पेड़, जहां वर्षा ज्यादा होती है अलग तरह के पेड़, हर जगह पेड़ अलग अलग तरह के होते हैं। अच्छा, कारण क्या है इसका? वनस्पति की वृद्धि ढाल एवं मिट्टी की परत की मोटाई पर निर्भर करती है। अब एक काम करो, यहां क्यों लगा दो, मतलब स्थल की ऊंचाई एवं वनस्पति की विशेषता एक दूसरे पर क्यों निर्भर करती है, ये क्यों आपने लगा दिया तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा कि ये सही है या गलत है, व्याख्या करता है या नहीं करता है। तो भाई देखो ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन क्या व्याख्या सही है?
हाँ भाई, सही दोनों हैं, लेकिन क्या व्याख्या सही है? आंसर होगा नहीं सर, व्याख्या में आपस में इन दोनों का ये वाली चीज इस वाली चीज पर निर्भर नहीं करती है। तो ये इसका मतलब हुआ ए तथा आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। भाई देखो, स्थल की ऊंचाई वनस्पति की विशेषता एक दूसरे से संबंधित है। क्यों संबंधित है? वनस्पति की वृद्धि ढलान, वनस्पति की जो वृद्धि है यानी पेड़ पौधों का जो बढ़ना है वो ढलान एवं मिट्टी की परत की मोटाई पर निर्भर करती है। ये बात तो सही है, लेकिन ये ऊंचाई और वनस्पति संबंधित नहीं हुए कुछ, ठीक है। तो राइट आंसर बी होगा। अगला देखिए, हाँ भाई, महासागरीय जलधारा कुछ दिन पहले ही कराई थी और महासागरीय जलधाराओं में मैंने एक बड़ा अच्छा टॉपिक करवाया था। क्या टॉपिक करवाया था, ध्यान से समझिए कि ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा। वहां मैंने आपको करवाया था कि ठंडी जलधारा हमेशा ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर जाती है और गर्म जलधारा सदैव भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर चलती है। यह बात बताई थी। यानी अगर यहां मैं बात करूं तो इस तरह से मैंने आपको करवाया था। देखो इस तरह से कुछ ऐसे जाएगी गर्म, ये थी गर्म, और ऊपर से जो नीचे की तरफ आएगी ये वाली, ये ये थी कौन सी, ठंडी। ये करवाया था। अब सवाल देख लेते हैं, ठंडी महासागरीय धाराएं कहां चलती हैं भाई? ठंडी महासागरीय धाराएं महासागरीय सतह एकांतर नियम से नहीं, दिन में दो बार नहीं, भूमध्य रेखा के निकट से चलती है नहीं। ठंडी जलधारा कहां से चलती है? ध्रुवों से। ध्रुवों से उष्णकटिबंधीय अक्षांशों की ओर प्रवाहित होती है। सही बात है ना, है ना, सही बात है ना। तो पहले का चौथा है, अब ए का फोर्थ कहां है? अब देखो ए से थोड़ा ऊपर कर लें, यहां मिल जाएगा ए का चौथा। देखो तो ए का, ए वाले का कहां है? चौथा है। तो ए का चौथा देखो ये रहा, कहीं बाकी है ए का चौथा नहीं है, तो राइट आंसर यही हो जाएगा। बी का देखो दूसरा है, ज्वार भाटा क्यों आते हैं? ज्वार भाटा दिन में दो बार नियम से सागरीय जल का उठना और गिरना। अरे सागर का जल ऊपर गिठे गिरे और नीचे धड़ाम से गिरे, ऊपर उठना ज्वार। ज्वार भाटा 24 घंटे में दो बार आता है और पहला ज्वार दूसरे ज्वार से 26 मिनट देरी से आता है। जैसे मैंने बताया था पहला ज्वार दूसरे ज्वार से कितनी देरी से आता है? 26 मिनट देरी से। कैसे, मतलब समझो, मिनट देरी से। यदि एक बार ज्वार आया है दोपहर को एक बजे, मान के चलो दिन के समय एक बजे आया है, तो अगला ज्वार जब आएगा ना तो वो रात को एक बजकर छब्बीस मिनट पर आएगा। आ गई बात समझ में? पहला यदि एक बजे दिन में आया तो दूसरा रात को एक बज के छब्बीस मिनट पर आएगा, यानी दूसरा वाला छब्बीस मिनट की देरी से आता है। ठीक बात? अच्छा सर समझ गए। अच्छा, सबसे ऊंचा ज्वार आता है कनाडा में वे ऑफ फंडी में, लगभग 18 मीटर ऊंचा। ऊंचा ज्वार, ऊंचा ज्वार जो आता है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार ये आता है कनाडा। कनाडा में पड़ती है फंडी की खाड़ी, फंडी की खाड़ी, की खाड़ी, और कहां है ये? कनाडा में है। यहां सबसे ऊंचा ज्वार आता है। और भारत में पूछे भारत में कहां आता है? भारत में आता है ओखा तट गुजरात में। भारत में ऊंचा ज्वार कहां आता है? भारत में, तो भारत में आता है गुजरात के ओखा तट, ओखा तट गुजरात, ठीक है, गुजरात में आता है। आगे समझिए, तो इसका दूसरा होगा तरंगे क्या है? तरंगे होती है महासागरीय सतह पर एकांतर नियम से जल का उठना एवं गिरना, यानी इस तरह से महासागर में जो तरंगे चलती रहती हैं वो तरंगे कहलाती हैं। अच्छा, गर्म धाराएं क्या होती हैं? गर्म धारा भूमध्य रेखा से निकट से उत्पन्न होती हैं। तो ऑप्शन नंबर पहले लास्ट वाले का तीसरा, यानी क्वेश्चन नंबर यहां चौथा वाला सही, डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। मानसूनी, मानसून पवने हैं। अगर आपको पवने याद हो तो मैंने बताया था आपको स्थायी पवने पढ़ाई थी। कौन कौन सी? स्थायी, जो कभी भी अपनी दिशा नहीं कर बदलती, यानी परमानेंट विंड, ये पूरे वर्ष एक ही दिशा में बहती रहे, जैसे ईस्ट्रेलियन, वेस्ट्रेलियन। व्यापारिक पवने, पूर्वा पवने, पछुआ पवने, ये इक्वेटर के समीप चलती हैं। कौन सी? पूर्वा पवने, है ना, ऐसे चलती हैं। ये अगर अर्थ ये है इक्वेटर ये, तो ऐसे चलती हैं पूर्वा पवने। तो ये क्या है? स्थायी। एक बताया था मैंने स्थानीय, स्थानीय जो किसी इस, इस विशेष क्षेत्र में चलती है, है ना, लोकल विंड, जैसे लू चलती है हमारे यहां, लू क्या है? लोकल विंड है। उसके बाद मैंने आपको बताई थी मौसमी, जो किसी, जो मौसम के अनुसार अपनी दिशा बदल ले, मौसमी पवन मौसम के अनुसार दिशा बदल ले। तो हमसे पूछा मानसूनी पवनें कौन सी हैं? ग्रहीय पवनें नहीं, मौसमी पवनें बिल्कुल सर, मौसमी पवनें कौन सी पवनें हैं? मानसूनी पवनें हैं, और ये ऋतुओं के अनुसार दिशा बदलती हैं। मौसमी पवनें क्या करती हैं? ऋतुओं के अनुसार दिशा बदलती हैं, ऋतुओं के अनुसार, ऋतुओं के अनुसार दिशा बदलती हैं, अनुसार दिशा बदलती हैं, दिशा बदलती हैं। ठीक है भाई, ऋतुओं के अनुसार दिशा बदलती है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए। हाँ भाई, ये वायुमंडल की परत है, इनका आपको मिलान करना है। तो जैसे देखिए वायुमंडल की बहिर्मंडल में क्या होता है? सबसे बहिर्मंडल सबसे ऊपरी परत, तो ए वाले का दूसरा, भाई बहिर्मंडल एक्सोस्फीयर सबसे ऊपर वाला होता है, पांच परतें मैंने बताई थी आपको। अच्छा, दूसरा क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल में क्या होता है? सबसे निचली परत, यानी पहले का ए का दूसरा, बी का तीसरा, ये सबसे निचली परत है क्षोभ मंडल, और इसमें सारी मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं, है ना। तो ए का दूसरा, बी का तीसरा। अब ए का दूसरा कहां है? ए का दूसरा, बी का तीसरा। सी समताप मंडल, समताप मंडल से क्या होता है? रेडियो तरंगें टकराकर वापस लौटती हैं और यहीं से आपका दूरदर्शन चलता है, यहीं से आपका, क्योंकि महिलाओं का, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, कसौटी जिंदगी की कहानी, घर घर की, कभी खुशी कभी गम, ये सारे के सारे जो सीरियल आप देखते हो वो रेडियो तरंगें समताप मंडल से वापस लौटती हैं। ठीक है, आगे देखिए बाह्य मंडल, इस परत में क्या होता है? अगर बात करें तो ए का दूसरा, सी का कौन सा हो जाएगा? सी का चौथा, सॉरी सी, इस परत में ओजोन गैस पाई जाती है। समताप मंडल में क्या होता है भाई? समताप मंडल में ओजोन गैस पाई जाती है, इसमें ताप समान होता है। बाह्य मंडल में क्या होता है? रेडियो तरंगों का प्रसारण होता है। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार is right, four is correct answer. आगे देखिए, अच्छा ये कुछ क्या है? ये कुछ भाई पर्वतीय जानवर हैं और ये जहां हम उन्हें यूज करते हैं, जैसे एंडीज पर्वत क्षेत्र में यूज करते हैं लामा, लांबा को यूज करते हैं, एक तरह का जानवर होता है यातायात के लिए, मतलब पहाड़ी क्षेत्र में चलने के लिए। ठीक है, तिब्बत में जैसे आप तिब्बत से साइड में जाओ तो वहां पर यूज करेंगे याक, हिमाचल प्रदेश में जाओ याक, वो होता है ना वाई ये के याक, याक माने बैल, इतने बड़े बड़े बाल होते हैं, ऐसे सींग होते हैं, याक जो पढ़ाया जाता है वही वाला याक। उसके बाद भारतीय मरुस्थल में अपन रेगिस्तान में यूज करते हैं ऊंट या बैल यूज करते हैं। और भारतीय पहाड़, जैसे आप वैष्णो देवी जाओ, केदारनाथ जाओ, वहां पर खिच्चर यूज करते हैं। खिच्चर समझते हो? खच्चर और गधे, अरे गधे जैसे जो होते हैं, आधे घोड़े आधे गधे, वो होते हैं खिच्चर, है ना, और गधे, ये दो यूज करते हैं। तो ए का तीसरा, अब ए का तीसरा कहां है? ए का तीसरा ये रहा, बी का चौथा, बी का चौथा ये रहा, सी का पहला ये रहा, डी का दूसरा, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, ए वाला करेक्ट आंसर होगा, सटीक आंसर होगा। ठीक भाई, चलिए आगे देखो, असेसन रीजनिंग का एक बार फिर से, असेसन रीजनिंग के सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण भी है। ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सवाल क्या कह रहा है? अभिकथन, एक वस्तु की उपयोगिता अथवा प्रायोज्यता उसे एक संसाधन बनाती है। किसी भी वस्तु है, अगर मैंने आपको संसाधन पढ़ाया था, अगर वो मेरे काम की है तो वो क्या है? संसाधन है। अगर वो संसाधन काम की नहीं है तो संसाधन नहीं है। भाई अगर कोई वस्तु मेरे काम की है, ये पेन है, मैं लिख रहा हूं तो मेरे काम का है तो क्या है? संसाधन। अब सोचो अगर मेरे पास बोर्ड ऐसा ना होता, वो होता जिससे मारकर व्हाइट बोर्ड सिंपल, तो क्या ये मेरे काम का था? नहीं, तो ये मेरे लिए संसाधन नहीं था। ठीक है, अच्छा तो ये बात तो सही है। आगे, कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, कुछ का नहीं, बिल्कुल सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, और कारण भी व्याख्या भी सही है। भाई किसी वस्तु की उपयोगिता उसे संसाधन बनाती है, क्यों? क्योंकि कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, कुछ का नहीं। सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता, यानी सभी संसाधन पैसे से नहीं खरीदे जाते। जैसे आपके माता-पिता, क्या पैसे से खरीद सकते हो? नहीं ना, लेकिन वो क्या है? संसाधन है आपके लिए, ठीक है। चलिए, तो राइट आंसर ए तथा आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है। चलिए आगे देखिए फटाफट से, फिर से असर्शन रीजनिंग का सवाल है। उष्ण कटिबंधीय सर्वाधिक गर्मी पाता है और वर्ष भर गर्म रहता है। ग्लोब याद करो, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का क्षेत्र, ये जीरो डिग्री, ये साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, ये साढ़े तेईस डिग्री साउथ, है ना। ये सबसे ज्यादा गर्मी पाता है, क्यों रहती है भाई? यहां से यहां सबसे ज्यादा गर्मी रहती है, सबसे ज्यादा बारिश भी होती है, इसीलिए इसको कहते हैं उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। सबसे ज्यादा गर्मी रही, बारिश रही, तो पेड़ पौधे भी ज्यादा, भैया जहां पानी ज्यादा पेड़ पौधे भी ज्यादा। तो बात यह क्यों है ऐसा? तो पहला तो सही है, कथन तो सही है, कारण बताओ क्यों है? क्यों? क्योंकि कर्क रेखा ये रही और मकर रेखा ये रही के सभी अक्षांशों पर वर्ष में कम से कम एक बार दिन के समय मध्य सूर्य सिर के ठीक ऊपर होता है। कहने का मतलब सूर्य की किरणें एकदम 90 डिग्री के एंगल से पड़ती हैं। आ गई बात समझ में? सूर्य की किरणें एग्जैक्ट सीधी पड़ती हैं ऐसे 90 डिग्री के एंगल से, तो राइट आंसर ये भी होगा और कारण भी सही होगा। तो आंसर क्या होगा? ए तथा आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है, एक्सप्लेनेशन भी सही है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, फिर से विषुवत रेखा ग्लोब पर एक महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है, बिल्कुल सही बात है भाई। इक्वेटर जो है ये इंपॉर्टेंट बिंदु है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिल्कुल सही बात है। तो पहला तो सही है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, जरा ये बताओ, इंपॉर्टेंट क्यों है? आप कहोगे सर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसने पृथ्वी को दो भागों में बांट दिया, ऊपर वाला भाग अलग, नीचे वाला भाग अलग। ऊपर वाले को क्या बोला? उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाले को क्या बोला? दक्षिणी गोलार्ध। तो यहां अगर बात करें तो ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला दक्षिणी गोलार्ध। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया? आर भी सही होगा। विषुवत रेखा पृथ्वी को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में बांटती है। तो ए तथा आर दोनों सही और व्याख्या भी सही। तो राइट आंसर ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है। अगला सवाल देखिए फटाफट से, आगे क्या कह रहा है। हाँ भाई, बहुत शानदार सवाल। भूकंप याद है आपको? भूकंप करवाया था, क्या कह रहा है? यदि भूकंप आता है तो पृथ्वी की सतह पर कंपन होता है। अरे पृथ्वी हिलती है जब भूकंप आता है, अच्छा सर। और भूकंपी तरंगें दूर सभी दिशाओं में जाती हैं, और भूकंप की तरंगें जहां आता है वहां होता है अधिकेंद्र, एपिसेंटर।
है ना। जैसे बोलते हैं ना कि भूकंप का केंद्र जापान में रहा, ऐसे न्यूज आती है, न्यूज़पेपर में आपने पढ़ा होगा कि दिल्ली में महसूस किए भूकंप के झटके और इसका केंद्र नेपाल में रहा, ऐसे ही न्यूज आती है। तो मतलब मेन तो जो सेंटर था जहां सबसे ज्यादा नुकसान हुआ वो कहां, नेपाल में था, लेकिन उसकी तरंगें उसके चारों ओर फैली और दिल्ली तक आईं। तो इसका मतलब क्या हुआ, निम्न विकल्पों में से कौन से विकल्प भूकंप को समझने के लिए सहायक होंगे, यानी भूकंप को समझने के लिए कौन-कौन सी चीजें सहायक होंगी। तो नंबर एक, उद्गम केंद्र, ओरिजिन सेंटर, मतलब वो स्थान जहां से भूकंप पृथ्वी के अंदर, ये उद्गम केंद्र सदैव पृथ्वी के अंदर होता है। ये कहां होता है भाई, पृथ्वी के अंदर, ये ऊपर नहीं होता, पृथ्वी के अंदर जहां से भूकंप का जन्म होता है या जहां से भूकंप पैदा होता है। केंद्र सेंटर, या इसे बोलते हैं एपी सेंटर, अधिकेंद्र, वो स्थान जहां भूकंप पृथ्वी की सतह पर आता है, भूकंप पृथ्वी की सतह पर आता है, भूकंप कंप पृथ्वी की सतह पर, पृथ्वी की सतह पर आता है, सतह, सतह पर आता है, सतह पर आता है, आता है। इसे हम अधिकेंद्र या एपी सेंटर भी बोलते हैं। भूकंप लेखी सिस्मोग्राफ, जिससे भूकंप की तीव्रता का पता लगाया जाता है, ठीक है। और प्लेट सीमा, प्लेट आपने बताई, मैंने बताया कि पृथ्वी के अंदर प्लेटें पाई जाती हैं, यहां मैग्मा भरा होता है और जब ये मैग्मा क्या करता है, इस पर प्रेशर लगाता है, प्लेट हिलती है, प्लेट के ऊपर ये क्या है, स्थलमंडल है, स्थलमंडल, और प्लेट हिलती है तो स्थलमंडल भी हिलता है, जिसके साथ हम और आप और हमारे घर सारी चीजें हिलने लगती हैं। ये बात आया था ना मैंने आपको, तो राइट आंसर हो जाएगा ए, पहला ऑप्शन, उद्गम केंद्र, उद्गम केंद्र पूरा ये एक ही मतलब है, उद्गम केंद्र। एक होता है एपी सेंटर जिसे बोलते हैं अधिकेंद्र, जो इसमें नहीं दिया, अधिकेंद्र जहां पर भूकंप दिखाई देता है, भूकंप लेखी प्लेट सीमा और अधिकेंद्र, इन तीनों चीजों के, चारों चीजों के बारे में पता होना आवश्यक है। इसमें अधिकेंद्र नहीं दिया, जिसे आप एपी सेंटर इंग्लिश में बोलते हो, वो मैंने आपको यहां लिख दिया है, ठीक है। तो A answer is correct answer हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखिए, कथन, सजीव और उनके चारों ओर के वातावरण का परस्पर संबंध पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है। मैंने बताया था सजीव के साथ सजीव का संबंध, सजीव के साथ निर्जीव का संबंध का अध्ययन ही क्या है, पारिस्थितिक तंत्र है, इकोसिस्टम है। इस सिस्टम की जब हम बड़े लेवल पे स्टडी करते हैं, इसी को हम इकोलॉजी बोलते हैं या पारिस्थितिकी। कथन एकदम सत्य। कारण, सभी पौधे, पशु, मनुष्य अपने चारों ओर के वातावरण पर निर्भर करते हैं। भैया आप, मैं, पशु, जानवर, पेड़ पौधे सब हम आसपास के वातावरण पर निर्भर करते हैं, बिल्कुल सही है। तो कारण भी सही है, व्याख्या भी सही है, तो दोनों सही है, ए तथा आर दोनों सही और आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फटाफट जल्दी आइए। हाँ भाई अगला सवाल देखो फटाफट से, मैचिंग है और मैच मिलाने में तो तुम माहिर हो। हाँ भाई मैचिंग करने में तो तुम माहिर हो, तो जल्दी से आ जाओ, मैचिंग करते हैं फटाफट से। देखो स्थल मंडल किसका बना होता है? मैंने मंडल बताए थे तीन, स्थल मंडल, जल मंडल और वायुमंडल। तीनों को मिला के बनता है क्या? जैव मंडल। ये मंडल बताए थे मैंने। अब वही मंडल है, स्थल मंडल किसका बना होता है? सर जी इसमें धातु और चट्टान होती है। भाई पेड़ पहाड़ होते हैं या लोहा, मैग्नीशियम, तांबा, कॉपर कहां से निकलता है? स्थल मंडल से ही निकलता है। तो एक का तीसरा, अब एक का तीसरा कहां है? देखो एक का तीसरा बस यहां है, बाकी तो कहीं है ही नहीं, बस तो एक का तीसरा सही हो जाएगा। ठीक है, बी देखो वायुमंडल क्या है? जहां पर हवा की विभिन्न निर्मित परतें हो, तो बी का चौथा हो जाएगा, ये रहा। सी जैवमंडल क्या है? जहां पर पेड़ पौधे और जीव जंतु रहते हो, जैवमंडल हो गया। दूसरा सी का। डी जलमंडल, जहां पर पानी हो, जल जैसे विभिन्न जैसे नदियां, झीलें, समुद्र, सब जलमंडल का भाग हो जाएगा। ठीक है, तो राइट आंसर यहां सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। बहुत सही भाई, बहुत बढ़िया। आगे देखिए फटाफट से, निम्नलिखित में से कौन सी वायु में मौजूद गैसों से ग्रीन हाउस गैस है? हाँ भाई, आप में से पहले तो ये बताओ कौन कौन बाल कलाकार ऐसा है जो ग्रीन हाउस का मतलब हरा घर समझता है? ग्रीन हाउस गैस का मतलब ये समझता है कि हरे रंग का घर होता है, उसमें गैस भर देते हैं, वो ग्रीन हाउस हो जाता है, ग्रीन हाउस गैस बोल देते हैं उसे। आप में से किस किस के दिमाग में ये वाली बात आती है, पहले तो मुझे ये बता दो। देखो ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से। ग्रीन हाउस का मतलब होता है, ध्यान से सुनो, जैसे ये पृथ्वी है तो सूर्य से डेली, सूर्य से डेली सनरेज आती हैं और पृथ्वी उनको अवशोषित कर लेती है। सूर्य से प्रकाश आया, पृथ्वी ने उसे अपने अंदर समेट लिया, अपने अंदर समेट लिया। अब पृथ्वी जितना उसके बस की होती है, एक क्षमता होती है उसकी, उसे अवशोषित कर लेती है। इस अवशोषित करने को, यानी पृथ्वी जितनी सूर्य की हीट अवशोषित करती है उसे बोलते हैं आतपन, आइसोलेशन, आतपन, आतपन, आइसोलेशन, आइसोलेशन, आइसोलेशन बोलते हैं। फिर ये आइसोलेशन को वापस वायुमंडल में शाम को भेज देती है। आपने देखा होगा अपन उतने गर्म पृथ्वी सूर्य की हीट से नहीं होते जितने पृथ्वी के नीचे से जो आग निकलती है। कई बार ऐसा होता है ना, ऐसा लगता है जैसे नीचे से आग निकल रही हो, उससे ज्यादा गर्मी लगती है। ठीक है, तो ये गैसें मिलकर, बहुत सारी गैसें मिलकर पृथ्वी के चारों ओर एक ऐसे कवच बना लेती हैं जिससे पृथ्वी की जो गर्मी है ना वो बाहर नहीं जा पाती। इसी को बोलते हैं हम क्या, जो ये गैसें ये जो परत बनाती हैं इन्हीं को बोलते हैं ग्रीन हाउस गैस। और इसमें जो सबसे सक्रिय गैस है ना, उस गैस का नाम है क्या, उस सबसे सक्रिय गैस का नाम है क्या, CO2, कार्बन डाइऑक्साइड। निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस में मौजूद है? तो कार्बन डाइऑक्साइड सबसे सक्रिय गैस है। इसके अलावा इसमें क्या-क्या होता है, CH4 यानी मीथेन होती है। इसमें बात करें तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सल्फर के oxide, N2S, nitrogen sulphide, ETC आदि गैस होती है। और सबसे ज्यादा मात्रा में होता है इसमें जल वाष्प।
जल वाष्प यानी वाटर वेपर इसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो यहां राइट आंसर डी हो जाएगा। आगे देखिए, वायु विभिन्न गैसों का सम्मिलित मिश्रण है, वायु के विषय में सही कथन का चुनाव कीजिए। समझिए, वायु, पौधे वायु से सीधे नाइट्रोजन लेते हैं, गलत बात है बेटा। पेड़ पौधे पहले नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलते हैं, यानी पेड़ पौधों के की जड़ों के द्वारा पहले क्या करते हैं, पौधे वायु से सीधे नाइट्रोजन नहीं लेते, नाइट्रेट में कन्वर्ट होती है, वो मिट्टी में मिलती है, फिर वो पौधों को प्राप्त होती है। नाइट्रोजन नहीं, किसमें, नाइट्रोजन नाइट्रेट में बदलती है, नाइट्रेट, नाइट्रोजन से नाइट्रेट किसके द्वारा, राइजोबियम नामक एक जीवाणु होता है, उसके द्वारा नाइट्रोजन नाइट्रेट में कन्वर्ट होती है। तो पहला बिल्कुल एकदम गलत। दूसरा, हरे पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं, बिल्कुल सही बात है। हीलियम, आर्गन, ऑक्सीजन गैस वायु में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है ना, बहुत थोड़ी मात्रा में पाई जाती है। वायु में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन पाई जाती है, नाइट्रोजन जो कि लगभग कितना पाई जाती है, कमेंट करके बताओ, लगभग 78%। ऑक्सीजन पाई जाती है, ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन पाई जाती है लगभग 21%। उसके बाद तीसरी सबसे ज्यादा पाई जाती है आर्गन, आर्गन पाई जाती है 0.93% लगभग। और उसके बाद CO2 की बात करें तो ये 0.03% CO2 पाई जाती है, तो ये नहीं पाई जाती। छोटे छोटे धूलकण वायु में मौजूद होते हैं, बिल्कुल। अरे छोटे छोटे जो धूल के कण हैं वो वायु में मौजूद होते हैं, बिल्कुल होते हैं। तो ए गलत है, सी गलत है, बी और डी सही है, ए और सी गलत है। तो देखो कहां है, बी और डी सही है, ए और सी गलत है। ऑप्शन नंबर तीसरा वाला सही होगा। ऑप्शन नंबर कौन सा भाई, तीसरा वाला सही हो जाएगा, बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ भाई, शहरों में गांव की अपेक्षा अधिक तापमान रहता है, सही विकल्प का चयन कीजिए, क्यों रहता है? हाँ भाई, आपने देखा होगा भाई सबने कि शहरों में गर्मी ज्यादा होती है। जैसे अभी सर्दी का मौसम है, शहर में रहने वालों को उतनी सर्दी नहीं लग रही होगी, लेकिन गांव में भयंकर सर्दी पड़ रही है। भाई आप अगर गांव में चले जाओ ना, गांव में जाके हालत देखो तो हालत खराब हो जाएगी, इतनी सर्दी है। तो उसका कारण क्या है? पहला देखो, कंक्रीट और धातु निर्मित भवन दिन में गर्म हो जाते हैं, बिल्कुल सही है भाई। शहरों में गर्मी होने का कारण यही है कि कंक्रीट से बने यानी सीमेंट पत्थर से बने जो घर हैं वो जल्दी से गर्म हो जाते हैं, सही बात है। ऐसा फेल्ट निर्मित सड़कें गर्म हो जाती हैं, बिल्कुल सही है भैया। ऐसा फेल्ट यानी जो तारकोल वगैरह से जो सड़कें बनती हैं, पत्थर से कंक्रीट से जो सड़कें होती हैं जल्दी गर्म होती हैं, सड़कें गर्म हो जाती हैं, वो सूर्य से आने वाली रोशनी को अवशोषित कर लेती हैं, ठीक है।
भीड़ भाड़ वाले ऊंचे भवन गर्म हवा रोक लेते हैं, बिल्कुल सही बात है भाई। भीड़ भाड़ वाले भवन होते हैं, बड़ी बड़ी इमारतें होती हैं, वो गर्म हवा को अंदर ही रोक लेती हैं। हवा आ तो जाती है लेकिन बाहर नहीं जा पाती, गर्म होती है, जिससे क्या होता है, गर्मी ज्यादा लगती है। आगे क्या कह रहा है, शहरों में अधिक खुले स्थान हो और पेड़ पौधे होते हैं। अरे भैया शहरों में कहां खुले स्थान, कहां पेड़ पौधे, छोटे छोटे कॉलोनियों में एक आध पार्क मिल जाएगा, बहुत सारी जहां बहुत ज्यादा लोग रहते हैं वहां तो पार्क भी नहीं है, है ना। तो ये वाला बात गलत है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, डी वाला गलत है। तो ए बी और सी राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ऑप्शन नंबर कौन सा भाई, ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। खनिजों को उनके प्रकारों से सुमेलित करें तथा सही विकल्प का चयन करें। ये कुछ खनिज हैं, जैसे लौह खनिज, जीवाश्म ईंधन, अधात्विक खनिज, अलौह खनिज, ये उनके क्या हैं, ये उनके प्रकार हैं। मतलब ये कुछ खनिज हैं, जैसे चूना पत्थर खनिज हुआ, सीसा हुआ, कोयला हुआ, मैंगनीज, ये उनके प्रकार हैं। कौन सा खनिज किस प्रकार का है, ठीक है। चलिए देखते हैं कौन सा खनिज किस प्रकार का है, बहुत ध्यान से समझने का। जैसे लौह खनिज में क्या आएगा, तो आप कहोगे सर लोहे में ऐसा खनिज जिसमें लोहे की मात्रा हो, इंग्लिश में बोलते हैं आयरन मिनरल्स, यानी ऐसा मिनरल्स जिसमें लोहे की मात्रा हो, लौह खनिज कहलाएगा। तो यहां बात करें तो मैग्नीज जो है उसमें लोहे की मात्रा है, यानी एक का चौथा। अब एक का चौथा देखो कहां कहां है सर, एक का चौथा तो केवल कहां है, एक का चौथा केवल यहां है, तो राइट आंसर तीसरा हो जाएगा, बाकी तो कहीं नहीं है ना। फिर भी मिलान कर लेते हैं। जीवाश्म यानी ऐसा खनिज जो जीवों के अंश से बना हो, जो किससे बना हो भाई, जीवों के अंश से बना हो, जीवाश्म खनिज कहलाता है। तो यहां बात करें तो जीवाश्म खनिज का हो जाएगा कौन सा, कोयला। कोयला क्या है, जीवाश्म खनिज, यानी बी का तीसरा। अधात्विक खनिज कौन सा है जिसमें धातु नहीं अधातु है, तो वो हो जाएगा भैया चूना पत्थर यानी लाइम स्टोन, है ना। मैंने कराया है खनिज को बहुत अच्छे से। अलोह कौन सा हो जाएगा, सीसा हो जाएगा भाई, लेड अलोह हो जाएगा, यानी डी का दूसरा। तो option number C is right answer यहां हो जाएगा। बहुत बढ़िया, सभी साथी बहुत अच्छा आंसर कर रहे हो। चलिए जल्दी से फिर शुरुआत करते हैं अगले प्रश्न के साथ, जल्दी जल्दी आइए। देखो इन प्रश्नों से बहुत सारे सवाल के तो आपको ऑप्शन भी सेम मिलेंगे, इस बात की गारंटी है। मैं ये नहीं कह रहा कि सारे सेम मिलेंगे, नहीं, कंप्लीट एसएसटी हो जाएगी नहीं, लेकिन हां इतना हो जाएगा कि आप बहुत अच्छे नंबर से पास कर जाओगे एसएसटी में। ठीक है, चलो जल्दी आ जाओ फटाफट से। वन्य जीव संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि का या कार्य आवश्यक है? हमें वन के जीवों का संरक्षण करना है, तो वन के जीवों का संरक्षण करने के लिए इनमें से कौन सी चीज आवश्यक है, फटाफट से बताइए। पहला देखिए कौन सा आवश्यक है जल्दी से। वनों की कटाई और मृदा अपरदन। भाई साहब अगर वनों की कटाई कर दोगे तो भाई साहब जंगली जीव कहां रहेंगे, हैं भाई।
वनों की कटाई करने पर जंगली जीव तो कहीं रहेंगे ही नहीं, तो ये तो गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए, दावानल या जंगल की आग और भूस्खलन। भाई साहब अगर जंगल में आग लगा दोगे तो वन के जीव तो मर जाएंगे, ये भी बात गलत है। राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य यानी नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का निर्माण करना, ये बात सही है भाई। जब आप नेशनल पार्क बनाओगे, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाओगे तो वन के जीवों को प्रोटेक्शन मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर यहां सी राइट आंसर हो जाएगा। बहुत सही आ रहा है आप सभी साथियों का, मोस्टली का सही आंसर है। चलिए अगला सवाल देखिए। हाँ भाई ये देखिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस किसी भाई बहन ने अब तक सीडीपी नहीं पढ़ी है तो सीडीपी का रामबाण एकदम एक क्लास सीडीपी समाप्त। अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो भी आप इस क्लास को ज्वाइन कर लीजिए कल यानी 7 जनवरी, और समय रहेगा आपका शाम को 8 पीएम, शाम को 8 बजे एक मैराथन होगी सीडीपी की, और इसमें कंप्लीट सिलेबस आपको करवा दिया जाएगा। यानी कंप्लीट जो आपका 30 में से 30 वाला फॉर्मूला है ना, वो इस मैराथन में आपको दिया जा रहा है। तो कल 8 बजे इस मैराथन के साथ जुड़ना ना भूलें और अपने सभी साथियों को इस मैराथन के बारे में जरूर बताएं। और भैया आज की क्लास को भी अपने सभी साथियों को ट्रांसफर कर दो, क्योंकि सभी के लिए इंपॉर्टेंट है भैया, ठीक है। तो चलिए तैयार रहिए कल के लिए भी और आज के लिए भी तैयार। आज अभी बहुत लंबी क्लास होने वाली है, चलिए आगे बढ़ो फटाफट से। निम्नलिखित कथनों ए, बी तथा सी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चुनाव कीजिए। देखो भैया, पहला, मानव बस्तियां इस बात को दर्शाती हैं कि किस प्रकार मानव ने अपने वातावरण को अपने अनुकूल बनाया है। मानव ने किस प्रकार अपने वातावरण को अपने अनुकूल बनाया है, बिल्कुल सही बात है भाई। आगे क्या कह रहा है, एक आदर्श बसाव स्थान के चुनाव में प्राकृतिक दशाओं का कोई योगदान नहीं है। भैया एक बात बताओ, आप अपना घर बनाना चाहते हो, अपना घर बनाना चाहते हो तो क्या आप ऐसी जगह बना लोगे जहां बाढ़ आती हो? नहीं बनाओगे ना। या ऐसी जगह बना लोगे जहां पानी ना हो, सूखा हो, रेगिस्तान? नहीं बनाओगे ना। तो भैया वो कह रहा है प्राकृतिक दशाओं का योगदान नहीं है, गलत बात कह रहा है वो। भैया प्राकृतिक दशाओं का योगदान है। आप बढ़िया से देखोगे कि भाई साहब भूकंप तो नहीं आता, बाढ़ तो नहीं आती, सूखा तो नहीं पड़ती, सारी चीजें देखकर तब घर बनाओगे। तो यह बात गलत है। तीसरा, केवल जब मनुष्य फसलें उगाना प्रारंभ किया तब उसके लिए स्थायी घर बनाना आवश्यक हो गया। यह बात बिल्कुल सही है। अगर आप याद करो, प्राचीन मानव स्थायी घर नहीं बनाता था। आज गुफाओं में रह रहा है, कभी जंगलों में झोपड़ी बना के रह रहा है, उसका घर कोई स्थायी नहीं था, परमानेंट आवास नहीं था, है ना? सही बात है ना, परमानेंट नहीं था। परमानेंट कब हुआ? जब उसने फसल उगाना शुरू किया। क्योंकि अगर फसल उगा ली तो फसल ऐसा तो है नहीं कि शाम को उगाई सुबह को तैयार हो गई, लेके चल दो अपनी फसल को अपने साथ, ऐसा तो है नहीं भाई। अगर फसल उगाई है तो उसे कम से कम 3-4 महीने का तो समय दोगे ना पकने के लिए, है ना। तो मनुष्य को एक ही जगह रहना था क्योंकि फसल उगानी थी। तो फसल उगाने के लिए मनुष्य ने स्थायी घर बनाना भी शुरू कर दिया। तो इसमें ए और सी सही है, बी गलत है। तो ए और सी कहां है भाई? ए और सी को आप देख पाओगे तो ए और सी भैया ये रहा, ऑप्शन नंबर तीन में है ए और सी। देखो यहां देखो तो ऑप्शन नंबर तीन सी, ऑप्शन नंबर ए और सी सही है, बी वाला गलत हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया भाई। चलिए आगे देखिए फटाफट से। जल एक संसाधन है, जल एक संसाधन के संबंध में एबीसी कथन को ध्यान देते हुए सही विकल्प का चुनाव कीजिए। जल क्या है? एक संसाधन है। भाई मैंने बताया जो भी चीज को हम यूज करें वो क्या है? संसाधन है हमारे लिए। तो जल एक संसाधन है, अब उसके बारे में हमें समझना है। तो देखिए पृथ्वी पर जल ना घटाया जा सकता है ना बढ़ाया जा सकता है, बिल्कुल सही बात है भाई। जितना जल आज से हजारों साल पहले था ना उतना ही जल आज है। अब आप कहोगे सर कमाल कर रहे हो, फिर कमी कैसे हो गई जल की? हम डेली सुनते हैं कि सेव वाटर सेव वाटर, पानी की कमी कैसे हो गई जब घटाया और बढ़ाया नहीं जा सकता? मैंने कहा भैया पानी की कमी इस वजह से हो गई कि रूप परिवर्तित हो रहा है, जमीन के पानी को निकाल के सागर में गिर रहे हैं, वेस्ट कर रहे हैं, सागर में जाता है और सागर का पानी पीने योग्य नहीं होता। तो कमी जो हो रही है ना वो पीने योग्य पानी की हो रही है, पानी की कमी नहीं हो रही पृथ्वी पर। पानी तो जितना आज से हजारों साल पहले था उतना ही आज भी है। ठीक है, बोले सर समझ गए बात को। केवल 2.7 प्रतिशत पृथ्वी का पानी मानव के उपयोग के लिए है, बिल्कुल सही बात है। जल एक नवीकरणीय संसाधन है, बिल्कुल। नवीकरणीय मतलब होता है रेन्यूएबल, रेन्यूएबल मतलब होता है ऐसा संसाधन, ऐसा रिसोर्सेज जो एक बार यूज कर लो दोबारा तुरंत जल्दी से बन जाए, यानी 10 दिन में, 20 दिन में, महीने में, एक साल में, मतलब जल्दी बन जाए। तो ये भी बात सही है। पानी एक कैसा रेन्यूएबल है यानी नवीकरणीय है। तो ए बी और सी यानी ये सरकारी ऑप्शन हो जाएगा, सारे के सारे सही हैं, ए बी सी सभी सही हो जाएंगे। ठीक है, तो राइट आंसर यहां डी हो जाएगा भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। प्रारंभिक स्तर पर एक शिक्षिका अपनी कक्षा में खनिजों के बारे में चर्चा करना चाहती है। हाँ भाई, प्रारंभिक स्तर पर एक शिक्षिका है और वो अपनी, मतलब एक स्कूल टीचर है, वो अपनी कक्षा में किसके ऊपर खनिजों के बारे में चर्चा करना चाहती है। अच्छा, निम्न में से किन उदाहरणों को उन्हें अपनी कक्षा में उपयोग में लाना चाहिए? देखो इनडायरेक्टली उसने पूछ क्या लिया, सीटेट की यही तो खूबसूरती है, वो घुमा फिरा के बात करता है। इनडायरेक्टली उसने पूछ लिया इनमें से कौन सा खनिज है, बस ये पूछा। इस सवाल को ऐसे भी पूछ सकता था, अगर इस सवाल को यूपी टेट पूछता तो पूछ लेता, बताइए इनमें से कौन सा खनिज है। सीटेट ने पूछ लिया, ये आपके सामने है, ऐसे पूछ लिया। बस कुल मिला के बात ये, वो ये पूछना चाह रहा है, ये पूछना चाह रहा है कि भैया इनमें से कौन सा खनिज है। ठीक है, अब देखो कॉपर खनिज है, पृथ्वी से निकाला जाता है, सही है।
नमक खनिज है, बिल्कुल। अभ्रक माइका जिसे आप कहते हो माइका खनिज है। चूना पत्थर खनिज है, यानी सारे खनिज हैं। तो सरकारी ऑप्शन यहां राइट आंसर हो जाएगा ए बी सी डी। सरकारी ऑप्शन यहां राइट हो जाएगा ए बी और सी और डी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए। दिए गए लक्षणों ए और बी के आधार पर फसल की पहचान कीजिए। ये आपको एक क्या दिया हुआ है, कुछ लक्षण दिए गए हैं, इसके आधार पर आपको एक कौन सी फसल के बारे में है यह पहचान करना है। समझिए, इसके लिए गर्म और आर्द्र जलवायु, गर्म और आर्द्र का मतलब टेम्परेचर ज्यादा और वायु में जल की मात्रा ह्यूमिडिटी वो भी ज्यादा होनी चाहिए। अच्छा, सुअपवाहित दोमट मृदा यानी नदियों के द्वारा जो मृदा बनी है वो दोमट प्रकार की मृदा होनी चाहिए, आवश्यक होती है। ठीक है भाई। दूसरा, इस फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल अधिक उपयुक्त होते हैं, यानी जहां यह फसल बोई जाती है वहां पर्वत ढलान हो, ऐसे ढलान वाला हो, ऐसे ढलान वाला हो और ये ढलानों पे बोई जाती है, ऐसे ढलान हो, ये ढलानों पे बोई जाती है। कौन सी फसल है साहब? ऑप्शन दे समझिए, चाय, कपास, कॉफी, चावल। कौन सी फसल होगी? देखो अगर यहां बात करें तो यहां चाय भी आंसर सही है, गलत नहीं कह सकते, लेकिन उसने एक बात कह दी है, क्या? गर्म और आर्द्र जलवायु। तो ढलानों पे तो चाय भी होती है, लेकिन गर्म और आर्द्र जलवायु जो चाहिए ना, वो चाहिए कॉफी के लिए। किसके लिए चाहिए भैया? वो चाहिए कॉफी के लिए गर्म और आर्द्र जलवायु। चाय के लिए ढलान तो चाहिए, लेकिन गर्म और आर्द्र जलवायु नॉट मेंशन. समझ गए? क्या चाहिए? कॉफी के लिए ज्यादा चाहिए। चाय भी सही होता अगर कॉफी ऑप्शन में ना होता तो फिर आप चाय लगाते, लेकिन कॉफी ऑप्शन में है तो राइट आंसर कॉफी होगा। और कॉफी अगर बात करें सबसे ज्यादा जो पैदा करता है वो करता है ब्राजील। कॉफी की जो सबसे ज्यादा विश्व में पैदा करता है फर्स्ट नंबर पे है ब्राजील। और वहीं अगर भारत की बात करें तो भारत में कौन पैदा करता है सबसे ज्यादा कॉफी? कर्नाटक में पैदा होती है भारत के अंदर। और यहां दो किस्में पैदा होती हैं कॉफी की, फर्स्ट है भारत में कर्नाटक, दूसरे पे आता है कौन सा? केरल आता है दूसरे पे। और अगर यही बात करें तो कौन से, कौन कौन सी कॉफी, तो दो किस्में हैं कॉफी की। एक का नाम है अरेबिका जो सबसे ज्यादा पैदा होती है कर्नाटक में, जो सबसे ज्यादा पैदा होती है, पूछा गया प्रश्न है अरेबिका, ये कॉफी की किस्म है अरेबिका कॉफी। और दूसरी कॉफी है रोबास्टा, दूसरी कौन सी है? रोबास्टा। रोबास्टा ये कॉफी भारत में सबसे ज्यादा अरेबिका, नंबर फर्स्ट अरेबिका है और नंबर सेकंड पे रोबास्टा है। ये दो कॉफी की किस्में जो भारत में पैदा की जाती है, ठीक है, और कहां? मेनली कर्नाटका में। क्लियर हुई कहानी? भारत के अंदर कर्नाटक में। क्लियर बात? चलिए अब आगे बढ़ते हैं फटाफट से अगला प्रश्न।
निम्नलिखित कथनों में से मानचित्र के संबंध में कौन सा कथन सही है? मैंने आपको मानचित्र पढ़ाए थे, अगर आपको याद हो, याद है ना, मानचित्र मैप पढ़ाए थे। अब उस मानचित्र के संबंध में ही आपको कुछ प्रश्न पूछे गए हैं जो आपको बताने हैं। देखो ध्यान से, मानचित्र की बात करें, मानचित्र के तीन घटक होते हैं। पहला दूरी, समय और चिन्ह। देखो भाई पहली बात समझो, चिन्ह यानी प्रतीक। मानचित्र में तीन नहीं दो घटक होते हैं, एक दूरी होती है और एक मानचित्र के चिन्ह होते हैं। समय मानचित्र का कोई घटक नहीं होता है, ठीक है। तो यहां पर समय वाला जो है वो गलत है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए गलत है। दूसरा, जब बड़े क्षेत्रफल वाले भागों जैसे महाद्वीप या देशों को कागज पर दिखाना होता है तब छोटे पैमाने वाला मानचित्र उपयोग करते हैं। याद करो मैंने बताया था कि जब हम बड़े क्षेत्र का चित्र बनाते हैं कागज पर, जैसे महाद्वीप, कोई एक बड़ा देश, एक महाद्वीप, सागर, तो उसे हम छोटे पैमाने वाले मानचित्र को यूज करते हैं। कौन सा यूज करते हैं? छोटे पैमाने वाला मानचित्र। बात बिल्कुल सही है। अच्छा, जब हम छोटे क्षेत्रफल वाले भाग जैसे किसी गांव, शहर, कस्बा को कागज पर दिखाते हैं तो हम बड़े पैमाने वाला मानचित्र यूज करते हैं। बिल्कुल बात सही है। यानी बड़े पैमाने वाला मानचित्र कब करेंगे? जब हम छोटी चीज को कागज पे बनाएंगे, और छोटे पैमाने वाला जब हम किसी बड़ी चीज को कागज पे बनाएंगे। तो राइट आंसर बी और सी सही हो जाएगा। बी और सी सही है, ए गलत है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तीसरा वाला सही है। बी एवं बी व सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी और सी सही है और जबकि ए वाला जो है वो गलत हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, फटाफट से अगला प्रश्न देखिए और जल्दी क्लास में आइए, सभी साथी फटाफट से क्लास में आ जाइए। अगला सवाल, निम्नलिखित लक्षणों के आधार पर महाद्वीप की पहचान कीजिए। एक महाद्वीप है, उसके ये जो लक्षण दिए गए हैं उनमें से आपको पहुंच, पहचानना यह है कि ये कौन सा महाद्वीप है। ठीक है, ये बात पहचाननी है कि ये महाद्वीप कौन सा है। समझिए, विषुवत वृत्त यानी विषुवत रेखा बोले तो इक्वेटर रेखा इस महाद्वीप के लगभग मध्य से गुजरती है, यानी भूमध्य रेखा जो है वो इस कॉन्टिनेंट के लगभग बीच में से गुजरती है। ठीक है सर, इस महाद्वीप का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। कौन सा महाद्वीप है भैया? सी बता रहे हैं ज्यादातर बच्चे। देखो अगर आपको याद हो तो मैंने एक इस तरह से महाद्वीप कॉन्टिनेंट आपको करवाया था, याद है? हाँ भाई याद है ये वाला, या भूल गए? ये वाला कॉन्टिनेंट, इक्वेटर रेखा लगभग बीच से गुजर रही है, यहां से गुजरती है इक्वेटर, याद आया? यहां से जीरो डिग्री, और वो कह रहा है बड़ा भाग, तो देखो नीचे तो छोटा है, लंबाई तो लगभग बीच से गुजर रही है, लेकिन ऊपर क्या है, इसकी चौड़ाई ज्यादा है, तो ऊपर एक बड़ा भाग है। तो कौन सा महाद्वीप है याद करो? अफ्रीका कॉन्टिनेंट। अफ्रीका को ब्लाइंड कॉन्टिनेंट या अंध महाद्वीप भी कहा जाता है। यह वही जगह है जहां पे सहारा मरुस्थल, सहारा डेजर्ट, सवाना घास के मैदान, सवाना, सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं। आटाकामा डेजर्ट सॉरी कौन सा नामीबिया मरुस्थल पाया जाता है, कालाहारी मरुस्थल पाया जाता है। सोने और हीरे की खान याद करो जोहानसबर्ग और किम्बरले पाए जाते हैं अफ्रीका में ही। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, हाँ भाई, कथन और कारण बहुत important, exam point of view से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। कथन और कारण की बात करें, हरे पौधे CO2 का प्रयोग करके अपना भोजन तैयार करते हैं, बिल्कुल सही बात है। अरे कार्बन डाइऑक्साइड, पेड़ पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, CO2 लेते हैं और अपना भोजन बनाते हैं सूर्य के प्रकाश में, जिस क्रिया को हम क्या बोलते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, है ना, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। CO2 की मात्रा जितनी अधिक होगी पृथ्वी पर उतना ही अधिक जंगल होगा। हाँ भाई, अगर CO2 की मात्रा ज्यादा हो जाए पृथ्वी पे तो क्या उतना ही अधिक जंगल होगा? नहीं यार, ये तो बेतुकी बात है, ये बात बिल्कुल गलत है। तो पहली बात सही है, दूसरी बात गलत है, तो इसका मतलब ए सत्य है और बी असत्य है। तो ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, ए सत्य और बी असत्य हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अगला प्रश्न, भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल पर मापी जाती है, यानी भूकंप की तीव्रता का माप, मापी किसके द्वारा जाती है? सिस्मोग्राफी के द्वारा। सिस्मोग्राफी ग्राफी के द्वारा भूकंप की तीव्रता नापी जाती है। और भूकंप का अध्ययन सिस्मोलॉजी कहलाता है, सिस्मोलॉजी कहलाता है। इसमें जो पैमाना यूज करते हैं भूकंप की तीव्रता मापने के लिए पैमाना, वो मेनली दो करते हैं, एक तो मार्कली स्केल है और एक है कौन सा, रिएक्टर स्केल। तो एक रिएक्टर है, रिएक्टर स्केल, ठीक है। तो इसमें मापी जाती है रिएक्टर पैमाने पर कौन सा मान उस या उससे अधिक वस्तुओं के गिरने से क्षति, ये यथी नहीं क्षति पहुंचाता है, क्षति पहुंचा सकता है, ये क्षति है, क्षति पहुंचा सकता है। मतलब भूकंप की तीव्रता कितनी हो कि कोई दिक्कत ना हो, ज्यादा प्रॉब्लम ना हो, लेकिन अगर उससे ज्यादा हो गई तो दिक्कत हो जाएगी। तो देखो, अगर रिएक्टर स्केल पर तीव्रता पांच है तो आपको कोई दिक्कत नहीं हो जाएगी, लेकिन अगर भैया पांच से छह हो गई ना, तो इसका मतलब पांच से छह होने पर दस गुना तेजी से भूकंप आ गया, और छह होने पर ना, समझ रहे हो ना, पांच होने पर तो हल्का फुल्का फील होता है, जब पांच का भूकंप आता है ना तो हल्का फुल्का फील हो जाता है कि हाँ भूकंप आ गया, लेकिन छह होने पर है ना भाई साहब, वो वाली बात है कि जब पांच होती है ना तो बस हिलने लगती है, छह होती है तो बस के साथ ड्राइवर भी हिलने लगते हैं, और सात होती है ना तो भाई साहब फिर अगले दिन न्यूज़पेपर में छप जाता है कि वहां भूकंप के भयंकर वाले झटके आए और इतने लोग मारे गए और इतनी बिल्डिंग और इतना नुकसान। समझ गए ना बात को? तो ये राइट आंसर यहां पे ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी बी हो जाएगा। अगला सवाल देखो, आप जिस तापमान का अनुभव करते हैं वह वायु में मौजूद ताप तथा शीतलता की ही होती है। किसी स्थान का तापमान निर्भर करता है किस पर? हाँ भाई, किसी स्थान का तापमान किस पर निर्भर करता है? कहीं भी गर्मी है या सर्दी है, यह बात किस पर निर्भर करती है? जल्दी से बताइए फटाफट से। कहीं की गर्मी या सर्दी किस बात पर निर्भर करती है, फटाफट बताइए। ऑप्शन एक, स्थान के अक्षांश पर। बिल्कुल भाई, तापमान अक्षांश से रिलेटेड है भाई। जैसे जैसे आप अक्षांश जीरो डिग्री है, एक डिग्री पर तापमान ज्यादा होगा, दो डिग्री पर थोड़ा कम, तीन पर जैसे जैसे आप ऊपर चलते चले जाओगे नब्बे पर जाकर तो तापमान जीरो हो जाता है। अरे ध्रुवों पर तो, तो तापमान अक्षांश पर निर्भर करता है। दूसरा, स्थान की ऊंचाई पर, बिल्कुल भाई, अरे ऊपर ऊंचे स्थानों पर जाओगे, पहाड़ों पर जाओगे तो तापमान कम होगा, बिल्कुल सही बात है। स्थान के देशांतर पर, भाई देशांतर पर तापमान निर्भर नहीं करता। गर्म व ठंडी महासागरीय जलधाराओं की उपस्थिति पर, बिल्कुल जहां गर्म गर्म जलधारा होती है वहां तापमान गर्म होता है, जहां ठंडी जलधारा होती है वहां तापमान कम होता है। तो राइट आंसर डी भी है। ए बी और डी, ए बी डी का मतलब कौन सा? ए बी डी का मतलब ऑप्शन नंबर दूसरा वाला सही है, ठीक है। ए बी डी का मतलब, ठीक है। चलिए आ गई बात समझ में, ठीक। चलिए जी भैया, तीन घटक होते हैं लेकिन समय नहीं होता, डायरेक्शन होती है वो दिशा होती है, ठीक है, समय नहीं होता। दूरी, दिशा और चिन्ह। देखो मानचित्र के तीन घटक होते हैं, दूरी, दिशा, चिन्ह, ठीक है, ये तीन घटक होते हैं मानचित्र के। लेकिन वहां पर हमें क्या दिया था, दिशा की जगह पे समय दे दिया था, तो इसलिए मैंने वहां समय को काट दिया था और बताया था कि ये दो घटक हैं। वास्तव में मानचित्र के तीन घटक होते हैं, दूरी, दिशा और चिन्ह, ठीक है भाई, कंफ्यूज मत हो, मैंने पढ़ाया है, तीनों घटक मैंने पढ़ाए तुम्हें क्लास में। दूरी, दिशा, चिन्ह मानचित्र के घटक होते हैं, समय नहीं होता है, इसलिए मैंने वहां समय को कटवा के मैंने बोला कि ये दो है, ऐसे मत लो बात को, ठीक है, अर्थ का अनर्थ मत किया करो तुम। लिख देता हूं, दूरी, दिशा, दूरी, दिशा और चिन्ह, ठीक है, दूरी, दिशा, चिन्ह लिखे देता हूं। आप इस सवाल का तब तक आप मुझे आंसर करो, मैं फटाफट तब तक एक सेकंड मुझे पानी पीने के लिए दे दो यार, ठीक है, जल्दी से इसका आंसर करके बताओ मुझे, जल्दी बताओ फटाफट से। हाँ भाई चलो, क्लियर है ना? इसका आंसर बताओ। पृथ्वी द्वारा, ध्यान से सुनो, निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। पृथ्वी द्वारा प्राप्त सौर विकिरण से पृथ्वी की सतह गर्म होती है, बिल्कुल सही बात है भाई, जो सूर्य की विकिरण आती है उसी से तो पृथ्वी की सतह गर्म होती है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, पृथ्वी स्वयं गर्म होने के बाद विकिरण पिंड बन जाती है, बिल्कुल सही है भाई साहब, पहले खुद गर्म होती है फिर खुद क्या करती है, उस ऊर्जा को बाहर निकालती है, तो खुद भी विकिरण पिंड बन गई। ऐसे समझो जैसे आप किसी लोहे की रॉड को गर्म कर दो, है ना, और गर्म करके उसे अपने पास रख लो, वो क्या करेगी, आपके आसपास गर्मी फेंकेगी। सही बात है ना? बिल्कुल सर। आगे देखिए, नाइट्रोजन पृथ्वी द्वारा विकिरणित ऊष्मा को रोक लेती है तथा पृथ्वी के तापमान को बनाए रखने में सहायता करती है। जी नहीं, ये वाली बात गलत है। तो ऑप्शन नंबर ए तथा बी दोनों सही है, ए और बी दोनों सही हो जाएंगे यहां राइट आंसर। ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ए और बी सही है, सी वाला तो गलत है रे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। आगे देखो, जब कपड़े सूखने में काफी टाइम लगता है, यानी कई बार ऐसा होता है कपड़ों कपड़ों के सूखने में समय अधिक लगता है, तो जब कपड़े सूखने में ज्यादा समय लगे तो और हमारे शरीर का पसीना आसानी से नहीं सूखता, हमारे पसी शरीर पे पसीना आता रहता है, तब निम्न में से किसकी सहायता से इसे बेहतर समझाया जा सकता है? हाँ भाई, क्या कारण है कि कपड़े सूखने में समय लगता है, हमारी बॉडी का पसीना सूखता नहीं है, तो इसका रीजन क्या है, क्या कारण है, जल्दी से कमेंट करके बताओ फटाफट से, क्या कारण है, ऐसा क्यों होता है? बिल्कुल ह्यूमिडिटी, रा, राठी का कमेंट आया, राठी है शायद नाम पता नहीं क्या है, ह्यूमिडिटी आर्द्रता के कारण ऐसा होता है। चलिए अगला सवाल देखिए, निम्न का मिलान कीजिए तथा सही विकल्प का चयन करिए। उष्णकटिबंधीय वर्षावन कहां पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय वर्षावन, तो भाई वर्षावन कहां पाए जाते हैं? पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढलान पर, एक का दूसरा। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन ये कहां पाए जाते हैं? पश्चिमी घाट के उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढलान पर, यानी ए का दूसरा बी का तीसरा। अब ए का दूसरा बी का तीसरा। अब देखो कटीली झाड़ियां ये तो राजस्थान में पाई जाती हैं, सी का चौथा। मैग्रोवन ये पाए जाते हैं भैया कटी, सॉरी ये नहीं होगा यार, ना ना ना। देखो कटीली झाड़ियां राजस्थान में, यानी सी का पहला है। अब सी का पहला यहां है और सी का पहला यहां है, इसे देखो जरा, सी का पहला यहां है और सी का पहला यहां है, है ना। या तो ये है आंसर या ये वाला है आंसर। दूसरा मैग्रोवन, मैग्रोवन पाए जाते हैं डेल्टा क्षेत्र में, सुंदरवन के डेल्टा में, यानी डी का चौथा। आप देखो डी का चौथा कहां है, डी का चौथा यहां भी है भैया और डी का चौथा यहां भी है। अब क्या लगाओगे, अब ध्यान से देखो, पहला क्या कह रहा है, पहला कह रहा है कि भैया उष्णकटिबंधीय वर्षावन, तो ये कहा जाते पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढलाव पर, ये सही है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पश्चिमी घाट के पूर्वी ढलान पर, यानी ऐसे समझो ये भारत, भारत में ये वाला घाट क्या है? पश्चिमी घाट। इसका ये वाला जो ढलान है यहां पाए जाते हैं पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढलान पर उष्णकटिबंधीय वर्षावन, क्योंकि यहां वर्षा अधिक होती है यहां। और इधर पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, ये पूर्वी ढलान, इधर पूर्वी ढलान, इधर पश्चिमी ढलान, ठीक है। कहां? उष्ण कट, पश्चिमी घाट पर। इसे बोलते हैं, ये पहाड़ है या पूरा, इसे बोलते हैं वेस्टर्न घाट या पश्चिमी घाट। इसे क्या बोला जाता है भाई? पश्चिमी घाट। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी वाला हो जाएगा, यानी तीसरा वाला सही होगा, option number C right answer. और हाँ ठीक है, तो यहां ऑप्शन नंबर कौन सा? सी इज करेक्ट आंसर यहां हो जाएगा। समझ में आ गई बात? चलिए आगे बढ़ते हैं, फटाफट से अगला प्रश्न देखते हैं। एक अध्यापिका अपनी कक्षा में जनसंख्या और उसके संगठन के संदर्भ में पढ़ा रही है। वह अपने छात्रों को जनसंख्या पिरामिड, याद आया? लास्ट चैप्टर करवाया था मैंने, एनसीईआरटी एट्थ क्लास का लास्ट चैप्टर करवाया था, जिसमें जनसंख्या के बारे में पढ़ाया था, जनसंख्या पिरामिड के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, याद आ रहा है ना कुछ, है ना? तो जनसंख्या पिरामिड के बारे में पढ़ाया था। तो जनसंख्या पिरामिड दिखाती है जो अपने आधार पर चौड़ा तथा ऊपर की ओर बढ़ते हुए सकरा हो रहा है, निम्नलिखित में से किस देश का जनसंख्या पिरामिड है वह? देखो ऐसा पिरामिड, आधार पर तो चौड़ा और ऊपर की तरफ गए तो पतला, ऐसा पिरामिड ये किस देश का पिरामिड होगा? यानी ये जनसंख्या किस देश में है होगी? मतलब इस जनसंख्या का क्या है? जन्म तो ज्यादा, जन्म दर ज्यादा, जन्म दर ज्यादा। इस पिरामिड का मतलब क्या है? जन्म दर ज्यादा, प्लस लगा रहा हूं मतलब ज्यादा, लेकिन मृत्यु दर भी क्या ज्यादा, यानी बच्चे पैदा भी ज्यादा हो रहे हैं और बच्चे मर भी ज्यादा रहे हैं। यहां मृत्यु दर भी कैसी? मृत्यु दर ज्यादा, मृत्यु दर भी ज्यादा। एक पिरामिड तो ये, इस पिरामिड का मतलब आधार चौड़ा और शीर्ष पतला, एक पिरामिड ऐसा होता है, आधार ठीक ठाक ऐसे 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 होता है, इस तरह से, मतलब आधार ज्यादा चौड़ा नहीं होता और शीर्ष एकदम से पतला नहीं होता, धीरे धीरे होता है। तो ये वाला जो पिरामिड है ना, ये वाला पिरामिड, ये ये है केनिया का, नाइजीरिया का, नाइजर का, यानी जो अफ्रीकन देश हैं जहां बच्चे पैदा भी ज्यादा होते हैं और मरते भी ज्यादा हैं। तो ये पिरामिड है कहां का? केनिया का। जापान के पिरामिड की बात करूं तो जापान का पिरामिड देखो ऐसा बनेगा, जिसका आधार तो चौड़ा नहीं होगा, पतला होगा, फिर चौड़ा हो जाएगा थोड़ा सा, फिर पतला, फिर चौड़ा, यानी सबसे ज्यादा जो इस तरह से जापान का पिरामिड बनेगा, ये जापान का पिरामिड बनेगा। यानी जापान में बच्चे बहुत ज्यादा जन्म नहीं लेते, है ना, फिर उसके बाद लगभग युवाओं की संख्या ज्यादा, फिर थोड़े कम यानी 50 साल के व्यक्ति कम, फिर थोड़ा 50 से ऊपर 60 से ऊपर के व्यक्तियों की संख्या अगर सबसे ज्यादा किसी देश में तो वो जापान है, यानी ओवर ओवरऑल परसेंटेज। ठीक है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रवास को प्रभा, प्रभावित करने वाला अपकर्षण अपकर्ष है, अपकर्ष कारक है? प्रवास को कौन प्रभावित करता है? यानी आप कहीं रह रहे हो, प्रवास मतलब which of the following degrade degrading factors affecting of migration, यानी प्रवास को कौन प्रभावित करता है? पहला एक, कार्य हेतु अच्छे अवसर, बिल्कुल सही बात है भाई। आप कहां जाना पसंद करोगे? जहां आपको काम मिले, जहां आपको रोजगार मिले, आप वहीं तो रहना पसंद करोगे, है ना भाई। जहां आपको रोजगार मिलेगा आप वहीं पर तो रहना पसंद करोगे, हाँ या ना? बिल्कुल सर, वहीं रहना पसंद करेंगे। पहला। दूसरा, बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं, जहां भैया आपको हॉस्पिटल, मेडिकल की सुविधा, ये सारी चीजें अच्छे से मिले, वहां रहना पसंद करोगे? बिल्कुल सर, रहना वहीं पसंद करेंगे। गरीबी, भाई साहब जहां गरीबी हो क्या आप वहां रहना पसंद करोगे? बोले नो सर, बिल्कुल ना रहे। तीसरा, उच्च आय, भाई बिल्कुल भाई जैसी आपकी आय होगी आप उसी हिसाब से तो रहोगे। मान के चलो आपकी आय दिल्ली की वेल सेटल सोसाइटी में घर लेने की है, आप वहां रहोगे। आप मुंबई के जुहू में रहना चाहते हो जहां से समुद्र साफ दिखता है, तो यार आप वहां रह लोगे, लेकिन क्या पैसा चाहिए ना वहां। आप उस कॉलोनी में घर बनाना चाहते हो जहां अंबानी का घर बना हुआ है, तो यार पैसा चाहिए ना। तो आपकी आय भी, हाई इनकम भी डिपेंड करती है कि आप कहां रहोगे। तो ए बी और डी, ए बी डी कहां है? A B D option number दूसरा वाला राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए डी आंसर करेक्ट होगा। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए और सही विकल्प का चुनाव करें। देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करने, हाँ भाई चलो जल्दी से आओ फटाफट से सभी साथी। प्राथमिक गतिविधियों में प्राकृतिक संसाधनों का निष्कर्षण और उत्पादन शामिल होता है। सही बात है भाई, यह बात तो सही है। आगे क्या कह रहा है? बैंकिंग, यातायात और विज्ञापन द्वितीय गतिविधियों के उदाहरण है। नहीं भाई, ये सेकेंडरी नहीं है। तृतीय गतिविधियां प्राकृतिक संसाधनों के प्रसंस्करण से संबंधित है। नहीं भाई, तृतीय गतिविधियां, तृतीय गतिविधियों में प्राकृतिक संसाधनों का कोई मतलब नहीं होता है। तो ए वाला सही है, बी भी गलत और सी भी गलत, यानी केवल और केवल ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, ए सही राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर बात? चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अगला प्रश्न देखिए, भारत के किस क्षेत्र में बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म तिब्बत पहुंचा? हाँ भाई, भारत के किस क्षेत्र से बौद्ध धर्म तिब्बत पहुंचा? जल्दी बताइए मुझे, फटाफट से बताओ। भारत के किस क्षेत्र से बौद्ध धर्म तिब्बत पहुंचा था? जल्दी बताओ भाई, भारत के किस क्षेत्र से बौद्ध धर्म तिब्बत पहुंचा?
हाँ भाई, भारत के किस क्षेत्र से बौद्ध धर्म तिब्बत पहुंचा? तो भैया हिमाचल प्रदेश से पहुंचा था बौद्ध धर्म तिब्बत में, भारत में था बौद्ध धर्म। देखो आज अगर बात करें तिब्बत या चाइना में बात करें तो बौद्ध धर्म का जो उद्गम हुआ कहां से हुआ? भारत से हुआ। और आज सबसे ज्यादा बौद्ध कहां है? चीन में, तिब्बत में, इनमें। भाई लद्दाख से नहीं, हिमाचल प्रदेश से हुआ। हिमाचल प्रदेश में भी आज भी दलाई लामा रहते हैं। जो देखो चीन की और भारत की लड़ाई पता है किस बात पे? लड़ाई ही इस बात पे, पहले तो हिंदी चीनी भाई भाई थे, लड़ाई ही इस बात पे है भारत और चीन की कि दलाई लामा, दलाई जब तिब्बत पर चीन ने अधिकार कर लिया तो चीन ये चाहता था कि बौद्ध मठ उसके हिसाब से चलें, चीन की सरकार चाहती थी, लेकिन दलाई लामा ने इसका विरोध किया और दलाई लामा को वहां सजाए मौत दे दी गई, तो वो भागकर भारत में आ गए। और भारत की तो पता है आपको कि अतिथि देवो भवो, भाई साहब कोई भी शरण में आया तो फिर चाहे वो दुश्मनी क्यों ना हो, शरण में आने वाले की हम रक्षा करते हैं। बस भारत ने कह दिया कि नहीं भाई साहब, चीन बोला हमें दलाई लामा दे दो, भारत बोला भाई साहब देखो हमारी शरण में आए, इनकी रक्षा करना हमारी जिम्मेदारी, हम तुम्हें दलाई लामा नहीं देंगे। बस तभी से भारत और चीन का 36 का आंकड़ा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते ना भाई, लद्दाख में सबसे ज्यादा बौद्ध धर्म वाले पाए जाते हैं, लेकिन गया था हिमाचल प्रदेश से, लद्दाख से नहीं गया था भाई, हिमाचल से गया था। ठीक है, हिमाचल प्रदेश से। हाँ जी, चलिए आगे देखो फटाफट से। दिए गए कथनों ए तथा बी के आधार पर महाद्वीप की पहचान करें, यानी ये कथन दिए गए हैं इनके आधार पर। भाई साहब देखो एक सेकंड दो मुझे, बस एक सेकंड में चेक कर लूं, एक सेकंड दो। हाँ भाई सॉरी, लद्दाख के माध्यम से तिब्बत में पहुंचा, ये हिमाचल नहीं लद्दाख कर लो भाई, धन्यवाद बताने के लिए। लद्दाख के माध्यम से तिब्बत पहुंचा, हिमाचल नहीं लद्दाख। हिमाचल में तो वर्तमान में दलाई लामा रहते हैं, जो दलाई लामा है ना, दलाई लामा, दलाई लामा मतलब होता है, दलाई लामा जैसे अपने यहाँ मंदिर के पादरी होते हैं, पुजारी होते हैं, इस तरह से जो होते हैं ऐसे ही बौद्ध में होते हैं दलाई लामा। तो हिमाचल में तो वर्तमान में दलाई लामा रहते हैं, बाकी जो धर्म पहुंचा था वो तिब्बत लद्दाख से पहुंचा था। हाँ लद्दाख से भाई, आपकी बात से एग्री हूं, सॉरी मैं इस बात में कंफ्यूज हो गया क्योंकि दलाई लामा यहां था, मैं इसमें कंफ्यूज हो गया दलाई लामा वाले को इसमें। ठीक है, तो ये लद्दाख है ना कि तिब्बत, सही है बिल्कुल, सॉरी लद्दाख है ना कि हिमाचल प्रदेश, यानी लद्दाख से हिमाचल में पहुंच गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से।
यह विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है जो पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। सबसे छोटा है, पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। तो कौन सा महाद्वीप होगा ये? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा भाई। कौन सा हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप हो जाएगा। अगला देखो फटाफट से, सौर मंडल में हम जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं, हाँ भाई सूर्य से दूर चले गए, मान के चलो ये हमारा सूर्य है और एक ग्रह यहां, एक ग्रह यहां, एक यहां, एक यहां, एक यहां, एक, एक यहां, एक यहां और एक यहां, ये आठ ग्रह। तो जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं वैसे वैसे क्या होता है समझिए। ग्रहों का आकार क्रम से घटता है? नहीं भाई, देखो आप छोटा बड़ा बड़ा सबसे बड़ा फिर छोटा, ग्रहों का आकार तो घटता नहीं है, मतलब ग्रह तो कभी छोटा कभी बड़ा ये होता रहता है, तो ये वाला तो गलत है। दूसरा, सूर्य के बहुत नजदीक के ग्रह गैस और तरल पदार्थों से बने होते हैं? नहीं भाई, सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह ये हैं, ये तो भाई साहब चट्टानों से बने हैं, इन्हें तो चट्टानी ग्रह कहते हैं, चट्टानी ग्रह कहते हैं इन्हें तो। और ये बाहर वाले गैसीय होते हैं, ये गैसीय ग्रह हैं। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा करने की अवधि बढ़ती है। बिल्कुल भाई, यानी जो ग्रह सबसे दूर होगा वो सबसे ज्यादा समय में सूर्य का चक्कर लगाएगा और जो सबसे पास होगा वो सबसे कम समय में सूर्य का चक्कर लगाएगा। तो right answer C correct answer हो जाएगा। ठीक है, आगे समझिए, ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने की अवधि घटती है? नहीं, अवधि क्या होती है? बढ़ती चली। सबसे जल्दी बुध लगाता है सूर्य का चक्कर, उससे ज्यादा समय में शुक्र, फिर पृथ्वी ज्यादा समय लेती है, उसके बाद मंगल, फिर बृहस्पति, और सबसे ज्यादा समय में ये लेता है जिसे आप कहते हो नेपच्यून कहते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अगला प्रश्न देखिए, कल्पना करें यदि आप, यदि पृथ्वी अपनी कक्षीय समतल की ओर नहीं झुकी होती तो, पृथ्वी जो कि साढ़े तेईस डिग्री झुकी है, यानी पृथ्वी सीधी ना होकर ऐसे है, सोचो अगर पृथ्वी ऐसे होती, सीधी ऐसे है पृथ्वी, अक्षीय झुकाव साढ़े तेईस डिग्री, ऐसे ना होके पृथ्वी ऐसे होती तो क्या होता? जल्दी बताओ। ऐसे ना होके ऐसे होती तो क्या होता? जल्दी बताओ फटाफट से। जितने भी क्वेश्चन है करते रहो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या होता भैया? होता ये सर, प्रदीप्ति वृत्त और देशांतर रेखाएं एक दूसरे से मिल जाती। हाँ भाई देखो, प्रदीप्त वृत्त कौन सा, ये वाला, और देशांतर रेखाएं ये वाली, बिल्कुल सही है सर, एक दूसरे से मिल जाते, सही बात है। प्रदीप्ति वृत्त और अक्षांश रेखाएं एक दूसरे से मिलते नहीं, ऐसा नहीं होता, देशांतर रेखाएं ही मिलते। किसी क्षेत्र विशेष में कोई मौसमी परिवर्तन नहीं होता, बिल्कुल भाई कोई भी मौसमी परिवर्तन नहीं होता। अगर पृथ्वी सीधी होती तो ये जो वर्षा होती है, गर्मी सर्दी वर्षा ऋतु, ये ऋतु परिवर्तन नहीं होता। चौथा, किसी क्षेत्र विशेष में ज्यादा मौसमी परिवर्तन होते नहीं। ए और सी सही है, तो ए और सी का मतलब कौन सा सही है भाई? आप जानते हो ए और सी का मतलब तो कौन सा वाला, ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
ए और सी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। ए और सी यानी option number C is correct answer हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखिए फटाफट से। भारत में शरद ऋतु के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। शरद ऋतु, शरद ऋतु के संबंध में कुछ कथन दिए गए हैं, उन पर विचार करना है, जल्दी से करो फटाफट से। पहला कथन क्या कह रहा है, जल्दी पढ़ो, फटाफट से पढ़ो। देखो पहला कथन कह रहा है इस मौसम को दक्षिणी पश्चिमी मानसून के नाम से जाना जाता है। दक्षिणी पश्चिमी मानसून शरद ऋतु में, देखो जरा, दक्षिण पश्चिम तो ये है और ये तो शरद में नहीं, ये तो ग्रीष्म ऋतु में आता, तो पहला वाला तो गलत है। इसे दक्षिणी पश्चिमी मानसून नहीं कहा जाता, इसे कहा जाता है ऐसे आता है ये ऐसे, और इसे कहा जाता है उत्तर पूर्वी मानसून या लौटता हुआ मानसून। उत्तर पूर्वी मानसून या लौटता हुआ मानसून, इसे क्या कहा जाता है भाई? लौटता हुआ मानसून। ठीक, आगे समझिए। इस मौसम में पवन बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर की ओर चलती है ना, बंगाल की खाड़ी अरब सागर की ओर नहीं चलती, बंगाल की खाड़ी से अरब सागर की ओर यानी ऐसे चलती है ना, बिल्कुल गलत बात है। यह यह मौसम मानसून के आने तथा आगे बढ़ने का मौसम है नहीं भाई, ये तो मानसून के खत्म होने का मौसम है, लौटता हुआ मानसून है। तो ये भी गलत, ये भी गलत और ये भी गलत, यानी इसमें तो ए बी सी सभी गलत हैं, ये तो सारे के सारे गलत हो गए। हाँ भाई, ए नहीं हुआ भाई, इकतालीस का तो बी हो गया, ए बी सी सभी गलत, सारे गलत हो गए यहाँ पे। ठीक है, यहाँ राइट आंसर क्या हुआ, सभी ए बी सी सारे के सारे गलत हैं। चलिए आगे देखिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ सुंदरवन डेल्टा बनाती हैं? हाँ भाई जल्दी बताओ कौन सी नदी, हाँ जी सुंदरवन डेल्टा बनाती है, जल्दी बनाओ कौन सी नदी बनाती है। तो आपको पता है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा जिसे आप कहते हो सुंदरवन का डेल्टा, कौन सी नदी बनाती है? गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियाँ मिलकर सुंदरवन का डेल्टा बनाती हैं। कहां बनाती हैं ये? बांग्लादेश और भारत में। कहां बना बना है भाई ये? इसका ज्यादा भाग तो बांग्लादेश में है, बांग्लादेश प्लस भारत के वेस्ट बंगाल प्लस भारत, बांग्लादेश और भारत के भी वेस्ट बंगाल में ये सुंदरवन का डेल्टा बनता है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। तो यहां राइट आंसर सी हो जाएगा। आगे देखिए, हाँ जी, दिए गए कथन ए और बी के आधार पर वायुमंडलीय परतों की पहचान करें, यानी इनमें कौन सी वायुमंडलीय परत है।
अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं, ठीक है। इस परत में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान घटता है, यानी यहां तापमान घट जाता है। कौन सी परत होगी? तो भैया सबको पता है कौन सी होगी, मध्य मंडल। अरे बताया था ना मैंने, तापमान उल्का पिंड जल के खत्म हो जाते हैं। अरे आपको जो टूटता हुआ तारा दिखता है ना, टूटा हुआ तारा ऐसे आता है, आप आंख बंद करके मन्नत मांगते हो, वो सारे काम कहां होते हैं? मध्य मंडल में होते हैं। कहां होते हैं? ठीक है, मध्य मंडल में होते हैं। क्लियर बात? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए फटाफट से। अगला प्रश्न कह रहा है आतपन का संबंध है आइसोलेशन, मैंने बताया था आतपन का संबंध है, जल्दी बताओ कमेंट करके, आतपन का संबंध किससे है, यानी आइसोलेशन का संबंध किससे है, फटाफट से बताइए कमेंट करके। आतपन का संबंध किससे है, जल्दी बताओ कमेंट करके। आतपन का संबंध है भाई सूर्य ऊर्जा के साथ। किसके साथ है? सूर्य ऊर्जा के साथ। अरे पृथ्वी जिस सूर्य की ऊर्जा को अवशोषित कर लेती है वही तो आतपन है। आगे देखो, हाँ भाई, ये कुछ वनस वनों के प्रकार हैं और ये कहां पाए जाते हैं। शंकुधारी वन कहां कहां पाए जाते हैं या कैसे होते हैं? तो शंकुधारी वन होते हैं, मैंने बताया है, नरम काष्ठ वाले वन। अरे जैसे चीड़ के, देवदार के, तो ये कैसे हुए शंकुधारी वन? सॉरी, नरम काष्ठ वाले, नरम काष्ठ वाले वन होते हैं। शंकुधारी होते हैं नरम काष्ठ वाले सदाबहार वन, शंकुधारी वन होते हैं। तो ये कहां पाए जाते? ए का तीसरा, अब ए का तीसरा देखो यहां भी है और यहां भी है। बी देखो, भूमध्य सागरीय वनस्पति ये कहां पाई जाती है भाई? भूमध्य सागरीय वनस्पति पाई जाती है कहां? महाद्वीपों के पश्चिमी एवं दक्षिणी किनारों पर। ये मैंने करवाया है आपको, बहुत अच्छे से करवाया है मैंने। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहां पाए जाएंगे? ये पाए जाएंगे भाई कहां? ये पाए जाएंगे, ये होते हैं उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, दृढ़ काष्ठ वाले वन, जैसे रबड़, अबोनी, महोगनी, ये सारे के सारे। सदाबहार, शीतोष्ण सदाबहार वन महाद्वीपों के पूर्वी किनारे पर ये पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी 45 का बिल्कुल डी। अगला सवाल देखो फटाफट से, दिए गए कथनों पर ध्यान दें और उचित विकल्प का चयन करें। सहारा रेगिस्तान का समय में पूर्णतः, सहारा रेगिस्तान किसी समय में, यह है सहारा रेगिस्तान किसी समय में, किसी समय में पूर्णतः हरा भरा था। हाँ भाई, क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। कभी सहारा रेगिस्तान पूरी तरह से हरा भरा था, सही बात है, ठीक है। क्यों, कारण क्या है इसका, कहां से पता चला सर पहले हरा भरा था? जहां आज सहारा रेगिस्तान है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे गर्म रेगिस्तान है, वो कभी हरा भरा था। सर कैसे? सहारा की गुफाओं में प्राप्त नदियां हैं, मगर है, हाथी है, शेर है, पशु तथा बकरियां दर्शाते हैं। जब इन गुफाओं में ये सारी चीजें दर्शाती हैं तो जाहिर सी बात है भाई नदियां कहां होंगी? अगर नदियां होंगी तो पानी होगा, और पानी होगा तो क्या होगा? हरा भरा होगा। तो ये सारी चीज, कभी सहारा का रेगिस्तान हरा भरा हुआ करता था, था। ए और बी दोनों सही हैं, तो ए और बी दोनों सही हैं। Option number A right answer हो जाएगा। ए तथा बी बोथ आर करेक्ट होगा, ठीक है। आगे देखिए फटाफट से, डॉल्फिन के बारे में दिए गए कथनों ए बी सी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन करिए। डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव। अब आपसे मेरा सवाल है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव जो डॉल्फिन है उसे क्या कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में बताइए, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सी डॉल्फिन है? फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सी डॉल्फिन है? अब आपके सामने ये रहा। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के अलवणीय जल में डॉल्फिन पाई जाती है, बिल्कुल। अलवणीय मतलब जो फ्रेश वाटर होता है, fresh water Ganga and Brahmaputra river जो फ्रेश वाटर है उसमें डॉल्फिन पाई जाती है, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार राज्य में बना है, बिल्कुल। भारत का पहला डॉल्फिन संरक्षण केंद्र बिहार की राजधानी पटना में बना है। कहां बना है? डॉल्फिन संरक्षण केंद्र पटना में बना है, ठीक है, बिल्कुल सही है। डॉल्फिन की उपस्थिति जल की शुद्धता का पता चलता है, बिल्कुल भाई। जब जहां तक गंगा नदी में या ब्रह्मपुत्र नदी में जल शुद्ध होता है वहां तक डॉल्फिन पाई जाती है, जहां जल अशुद्ध होता है वहां डॉल्फिन नहीं पाई जाती है। तो जल्दी से बताओ, बिल्कुल कुमारी चंचला, चंचला का सही है आ रहा है, तो यहां तो तीनों सही है, ए बी और सी। ए बी सी कहां है? तीनों सही है, ए बी सी तीनों सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, ए बी सी सही है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है अंधी डॉल्फिन, जिसे कहा जाता है सूसू। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है अंधी डॉल्फिन, इसके आंखें नहीं होती, अंधी डॉल्फिन, डॉल्फिन जिसे सूसू कहा जाता है, जिसे कहा जाता है सूसू, सूसू, जिसे सूसू कहा जाता है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है ये, ठीक है भाई। अंधी डॉल्फिन, ब्लू डॉल्फिन नहीं है, अंधी डॉल्फिन है, जो कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है, ठीक है। आगे देखिए फटाफट से, बायोगैस अनिवार्य रूप से निम्न में से किन का मिश्रण है? हाँ भाई, बायोगैस में कौन कौन सी गैस शामिल है, फटाफट बताओ। <clears throat> बायोगैस में कौन कौन सी गैसें शामिल है? मीथेन और हाइड्रोजन, मीथेन और हीलियम, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रोजन। जल्दी बताइए बायोगैस में कौन कौन सी गैसें शामिल हैं, फटाफट बताओ।
हाँ भाई, बायोगैस में कौन कौन सी गैसें शामिल हैं, फटाफट बताओ। बायोगैस तो समझे हो ना, देखे हो? हाँ जी सब मिलेगा, पहले क्वेश्चन पे ध्यान दो। बायोगैस तो सबने पता होगा ना, तो जल्दी से बताइए बायोगैस में कौन कौन सी गैसें शामिल हैं। तो बायोगैस में मीथेन जो सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड बायोगैस में सम्मिलित हैं, तो सी। अगला देखो, संसाधनों के बारे में कथन ए और बी पर विचार करें और सही उत्तर का चयन करें। संसाधन, सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, गलत बात है। अरे सारे संसाधनों का आर्थिक मूल्य थोड़ी ना होता है, मैंने बताया है सबका आर्थिक मूल्य नहीं होता। आगे, समय और प्रौद्योगिकी, प्रौद्योगिकी मतलब टेक्नोलॉजी, टाइम एंड टेक्नोलॉजी दो महत्वपूर्ण कारक हैं जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित करते हैं। जैसे देखो, ये पेन था, इसमें इंक विंक थोड़ी ना डलती, केवल प्लास्टिक है। ये जब ऐसे टेक्निकल बोर्ड नहीं थे तो क्या था, ये कोई संसाधन था? नहीं सर, वेस्ट था। लेकिन जब ये टेक्निकल बोर्ड आए यानी टेक्नोलॉजी आई तो ये क्या बन गया, संसाधन बन गया। तो राइट आंसर पहला गलत है, दूसरा सही है। तो ए गलत है, ए गलत है, परंतु बी सही है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। राइट आंसर सी होगा। बहुत सही। चलिए जल्दी आइए, अगला सवाल देखिए। <clears throat> निम्न में ऊर्जा के परंपरागत स्रोत समूह की पहचान करिए। ऊर्जा का परंपरागत स्रोत, जल विद्युत, परंपरागत का पहले मतलब समझो, आइडेंटिफाई और ट्रेडिशनल सोर्स। ट्रेडिशनल का मतलब समझो, ऐसा स्रोत जिसे आपके पीढ़ी दर पीढ़ी बहुत पुराने समय से 100-200 साल, 200-400 साल से आप यूज करते आ रहे हो। फॉर एग्जांपल, जैसे मान के चलिए आपका, मान के चलिए जैसे परंपरागत क्या होता है, जैसे मान के चलिए आपके दादाजी ने कोई घर बनाया, उसी घर को आपके पिताजी यूज कर रहे हैं, उसी घर को आप यूज कर रहे हैं, वो क्या है आपका परंपरागत। कहने का मतलब खानदानी बोल देते हैं ना, खानदानी। परंपरागत का मतलब खानदानी है भैया हमारा, है ना। तो परंपरागत। एक होता है गैर परंपरागत। गैर परंपरागत मतलब सिंपल ऐसे समझ लो कि आपका खानदानी नहीं है, मतलब आपके पिताजी यूज नहीं करते थे, आप यूज कर दो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मोबाइल फोन है, तो आपके क्या दादाजी यूज करते थे? नहीं, पिताजी यूज करते हैं, दादाजी नहीं करते, है ना। जैसे लैपटॉप पिताजी यूज करते थे, आप में से बहुत लोगों के पिताजी लैपटॉप यूज नहीं करते थे, आप करते हो। ऑनलाइन आपके पिताजी पढ़ते थे क्या? नहीं पढ़ते, आप पढ़ते हो। तो ये शिक्षा का क्या हुआ? अपरंपरागत स्रोत हुआ। स्कूल में जाके क्या है? स्कूल परंपरागत स्रोत है शिक्षा का। आ गई बात समझ में? ठीक है। तो यहां अगर बात करें तो ट्रेडिशनल क्या है? जल विद्युत है? नहीं।
भूतापीय भी नहीं है, ज्वारीय भी नहीं है, परमाणु ऊर्जा, सौर ऊर्जा, जल विद्युत नहीं है, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस और ईंधन, ये सारे के सारे क्या हैं? ये सारे, इसमें कोयला, ईंधन और बायोगैस नहीं है, तो ये सारे के सारे सी वाला आंसर राइट आंसर हो जाएगा। खनिज तेल, उससे प्राकृतिक गैस निकलती है और ईंधन, ये तीनों यूज करते हैं। किसमें? पारंपरिक यानी परंपरागत यानी खानदानी कह लो, ट्रेडिशनल कह लो। ठीक है भाई, चलिए आगे आ जाओ जल्दी से फटाफट से। निम्नलिखित में से कौन सा प्रायद्वीपीय पठार का लक्षण नहीं है? प्रायद्वीपीय पठार कौन सा है? ये पठार, ये अपना भारत, वो पठार जो इधर क्या है, ये सतपुड़ा विंध्याचल, ये वाला जो पठार है, ये वाला जिसे आप कहते हो दक्कन का पठार, ये ये दक्कन का पठार, इसका कौन सा लक्षण नहीं है? ये पूरा जो पठार है दक्कन का पठार कहलाता है, इसका कौन सा लक्षण नहीं है? पहला, इस पठार पर पश्चिम से यानी यहां से पूरब की ओर पश्चिम, इस पठार पर सॉरी इस पठार पर पश्चिम की ओर बहने वाली महानदी और कृष्णा नदियां मौजूद हैं। तो देखो भैया, महानदी और कृष्णा इधर नहीं बहती, पश्चिम की ओर नहीं बहती। महानदी तो कहां निकलती है? यहां से ऐसे बहती है और कृष्णा भी ऐसे बहती है। तो ये तो ऐसे बहती है, पश्चिम से पूरब की ओर बहती है, और वो कह रहा है पश्चिम की ओर बहने वाली। तो भैया ये पहला वाला ही गलत हो जाएगा, यही गलत है। और हमसे क्या पूछा है? लक्षण नहीं है, तो मतलब गलत ही पूछा है ना हमसे, तो पहला ही यहां गलत हो जाएगा। ठीक है, इक्यावन का पहला ही गलत हो जाएगा, बाकी सारे सही हैं, तो ये आंसर नहीं देने, बाकी सारी चीजें आपके सामने है। ठीक है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अफ्रीका के बारे में सही है? अफ्रीका के बारे में कौन सा कथन सही है? तो अफ्रीका की बात करें, इसके पश्चिम में यूराल पर्वत है, सही है, सही है पूछा नहीं, यूराल पर्वत तो यूरोप में है, अफ्रीका में कहां से आया? अफ्रीका बहुत बड़ा भाग दक्षिणी गोलार्ध में है, नहीं उत्तरी गोलार्ध में है। यह एक माद, हाँ, यह एक ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा तीनों गुजरती हैं। अफ्रीका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है, केवल अकेला महाद्वीप है जिसे भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा सारी गुजरती हैं। आगे देखो, भारत के दक्षिणी भागों विशेषकर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में शरद ऋतु में वर्षा होती है, क्यों? हाँ भाई क्यों? भारत में, दक्षिण भारत में देखो, यहां देखो, भारत का जो ये वाला भाग है, दक्षिणी भाग, ये यहां शरद ऋतु में वर्षा होती है। कहां? विशेषकर तमिलनाडु और आंध्रा में, ये तीन और ये आंध्रा। ऐसा क्यों होता है? इसलिए होता है, पवन स्थल भागों से लौटकर अरब सागर की ओर प्रवाहित होती है, नो।
पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर प्रवाहित होती है, यानी यहां से लौटती है और यहां इधर आती है, इसे हम बोलते हैं लौटता हुआ मानसून, है ना, जो शीत ऋतु में। तो ये मानसून क्या करता है, सबसे ज्यादा वर्षा कराता है कहां, तमिलनाडु में। और कब कराता है तमिलनाडु में ये वर्षा, दिसंबर के महीने में। तो अगर आपसे पूछा जाए सर्दियों में सर्वाधिक वर्षा कहां होती है, तो तमिलनाडु में सर्दियों में सर्वाधिक वर्षा होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर दूसरा वाला। आगे देखो, निम्नलिखित में कौन भ्रंशोत्स, ये भ्रंश है, भ्रंशोत्स पर्वत है। हाँ जी, भ्रंश पर्वत कौन सा है? वासजेस पर्वत, हिमालय पर्वत, अपलेशियन पर्वत और यूराल पर्वत। हाँ भाई जल्दी से बताओ, भ्रंश पर्वत याद है? भ्रंश पर्वत, अरे वो पर्वत जो क्या बने, दो प्लेटों के दूर हटने से बने। ऐसा पर्वत जो दो प्लेटों के दूर हटने से बने भ्रंश पर्वत कहलाता है। तो कौन सा पर्वत है भ्रंश पर्वत? वासजेस पर्वत जो कि यूरोप में है, एक भ्रंश पर्वत का उदाहरण है। बाकी ये सारे के सारे जो पर्वत हैं वो किसका उदाहरण है? वो उदाहरण है आपका मोड़दार पर्वत का। चलो भाई देखो फटाफट से अगला सवाल देखो। पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। पृथ्वी से जब हम देखते हैं तो चंद्रमा का केवल एक भाग दिखाई देता है। बिल्कुल सही बात है भाई, पृथ्वी से देखने पर चंद्रमा का एक ही भाग दिखाई देता है। आप हमेशा चंद्रमा को देखते हो तो जो चंद्रमा में जो दाग वाली इमेज आती है वही आती है, है ना। क्यों होता है ऐसा? इसलिए होता है क्योंकि चंद्रमा का रोटेशन और रिवॉल्यूशन, चंद्रमा का घूर्णन और परिक्रमण समान है। यानी लगभग 27 दिनों में चंद्रमा अपना भी एक चक्कर पूरा करता है और पृथ्वी के चारों ओर भी 27 दिनों में घूम जाता है। तो कथन और कारण दोनों सही है और व्याख्या भी सही है, तो राइट आंसर क्या होगा? ए तथा बी दोनों गलत है, दोनों सही है और बी ए की सही व्याख्या की है, तो ऑप्शन नंबर बी वाला सही हो जाएगा। ठीक है, यहां बी सही हो जाएगा भाई। अगला देखो फटाफट से आगे देखो, सेल के बारे में मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद हो, सेल बताया था, सेल के बारे में मैंने आपको बताया था। कायांतरित सेल के बारे में दिए गए कथनों पर विचार करिए। कायांतरित सेल, मेटामॉर्फिक सेल रॉक कैसे बनती है? पहला, आग्नेय और अवसादी सेल उच्च ताप और दाब के प्रभाव में कायांतरित सेलों में परिवर्तित होती है, बिल्कुल जैसे संगमरमर, सही बात है। अगला, कायांतरित सेल उच्च ताप और दाब के प्रभाव में पिघलकर मैग्मा बनती है, बिल्कुल सही है। अरे कायांतरित ही तो मैग्मा बन जाती है, बिल्कुल सही है। संगमरमर एक कायांतरित सेल है, बिल्कुल सही है। तो ए तथा बी तथा सी तीनों सही हैं, सारे के सारे सही हो जाएंगे। ठीक है, आगे देखिए, अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड वायुमंडल की किस सतह पर आकर जलने, जल जाते हैं? हाँ भाई, आने पर जल जाते हैं। कहां आकर जलते हैं? मैंने बताया सबसे ठंडा मंडल कौन सा? मध्य मंडल। देखो मध्य मंडल में जलकर समाप्त होते हैं, लेकिन जलना शुरू बाह्य वायुमंडल में ही, यहां जलना शुरू हो जाते हैं और मध्य मंडल में आकर पूरी तरह से, जो कि सबसे ठंडा मंडल है, कैसा है ये? सबसे ठंडा मंडल, ठीक है, इसमें आके जल जाते हैं पूर्ण रूप से। आगे देखिए, ऋतु प्रवास जुड़ा है, याद करो सीजनल माइग्रेंट, जैसे गर्मियों में राजस्थान से लोग आ जाते हैं अपनी भेड़ बकरियां लेके, क्या है ये? लोगों के आवागमन से। अरे बताया था ना मैंने, अपने जानवरों को लेके भोजन और पानी की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान को लोग आते हैं, जैसे लद्दाख के लोग हिमाचल और जम्मू कश्मीर में आ जाते हैं, है ना। आगे देखिए फटाफट से, ब्राजील के कंपोज और वेनेजुएला के लानोज उदाहरण है। याद करो, ब्राजील के कंपोज घास के मैदान, वेनेजुएला के लानोज घास के मैदान किसका उदाहरण है? तो भाई ये आप कहोगे सर उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है, ये उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। कौन कौन से? ब्राजील के कंपोज और वेनेजुएला के लानोज घास के मैदान। ठीक, आगे देखिए, हाँ भाई ये सवाल आपको बहुत शानदार तरीके से इसका आंसर दीजिए। जलवायु के संबंध में ए तथा बी पर विचार कीजिए। जलवायु वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाली, दिन प्रतिदिन होने वाली, होने वाला परिवर्तन है? नहीं सर, वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाला परिवर्तन तो मौसम है। मौसम क्या है? वायुमंडल में होने वाला क्षणिक परिवर्तन, कि अभी गर्मी थी बारिश हो गई, थोड़ी देर बाद फिर से गर्मी हो गई, थोड़ी देर बाद सर्दी हो गई, थोड़ी देर बाद धूप निकली, फिर कोहरा हो गया, ये क्या है? ये तो मौसम है, है ना। तो ये वायु जलवायु नहीं होगी, वायुमंडल में जलवायु नहीं है, ये मौसम है। तो पहला वाला गलत है। दूसरा, किसी स्थान की जलवायु सिर्फ उसकी ऊंचाई पर निर्भर करती है। देखो किसी भी स्थान की जलवायु ऊंचाई पर निर्भर, उच्चावच पर निर्भर करती है, लेकिन सिर्फ शब्द आ गया इसलिए ये गलत हो गया। सिर्फ ऊंचाई पर नहीं भाई, अक्षांश पर भी निर्भर करती है और भी महासागरीय जलधाराओं की स्थिति पर भी निर्भर करती है कि वहां से महासागरीय ठंडी जलधारा या गर्म जलधारा है, तो यह भी गलत हो जाएगा। यानी ए और बी यहां दोनों गलत है, ए और बी दोनों सही है, ए और बी दोनों गलत हैं। ठीक है, चलिए अब एक सवाल आपके लिए होमवर्क है, यह सवाल आपको होमवर्क में दे दिया है। दिए गए लक्षणों ए तथा बी के आधार पर ऊर्जा के स्रोतों की पहचान करें। यह एक परंपरागत स्रोत है। यह ऊर्जा स्रोत तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत मतलब क्रूड ऑयल यानी कच्चा तेल को धरातल पर लाया जाता है, नहीं जब कच्चे तेल को जमीन से निकाला जाता है तो यह स्रोत मिलता है, यह ऊर्जा का स्रोत मिलता है। तो कौन सा ये स्रोत है? मोम, बायोगैस, प्राकृतिक गैस या भूतापीय ऊर्जा। ये आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका सर कमेंट करना है। अब आपकी क्लास लेकर आ रहे हैं वीरेंद्र सर, पॉलिटी और हिस्ट्री की क्लास होगी। जाइएगा कहीं नहीं, यहीं रुके रहिए और अपने सभी साथियों को क्लास में बुला लीजिए। ठीक है, जय हिंद, नमस्कार सभी को।
ओके। जी नमस्कार, good evening to all of you. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार sachin academy में। तो ज्योग्राफी के क्वेश्चन के बाद अब हम अपने हिस्ट्री और पॉलिटी के क्वेश्चन सीरीज आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। एक बार आप चेक कर लीजिए मेरी ऑडियो वीडियो सब ठीक है क्या? एक बार मुझे बताइए जरा, ऑडियो वीडियो ठीक चल रही है क्या?
ऊर्जा स्रोत तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत मतलब क्रूड ऑयल यानी कच्चा स्रोत है, मोम, बायोगैस, प्राकृतिक गैस या भूतापीय।
चेक कीजिए जरा, ऑडियो वीडियो ठीक है? ठीक है, स्टार्ट करते हैं। एक बार आप चेक कर लीजिए। चलो सब ठीक है क्या? चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बच्चों। और जैसे कि आपको सचिन सर ने भी बताया होगा, देखो एसएसटी का जो सिलेबस है वो बहुत ब्रॉड सिलेबस होता है। एक मैराथन में जो है कवर करना ये पॉसिबल नहीं होता। ऐप के माध्यम से हम अपना सारा सिलेबस जो है कंप्लीट करा चुके हैं, वहाँ क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ जो है कंटेंट के साथ जो है सारा कंप्लीट करा चुके हैं। अब जो है जो हमारे समय बच रहा है उसके लिए जो है यूट्यूब वाले बच्चों के लिए जो है जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यानी कि इन अगले दो से ढाई घंटे जब तक भी आप मेरे साथ जुड़ना चाहें आपकी मर्जी होगी, जब तक भी जो है हम क्वेश्चन करेंगे। तो ये एक तरह से मैंने हर चैप्टर से क्वेश्चन उठाने की कोशिश की है, चाहे वो हिस्ट्री के क्वेश्चन हो चाहे पॉलिटी के क्वेश्चन हो। तो हर चैप्टर से हम क्वेश्चन करते हुए निकलेंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं जो सीटेट अक्सर पूछता है या एनसीईआरटी में जो सबसे इम्पोर्टेंट पोर्शन माना जाता है वहां से क्वेश्चन हमने रखे हैं। तो क्वेश्चन स्टार्ट करें, तैयार है आप? चलो बच्चों, तो जो बच्चे जो है इस समय जो है लाइव हैं वो सेशन को शेयर जरूर कर दें एक बार, ताकि और बच्चों को भी हेल्प मिले इससे। चलो अब पहला क्वेश्चन देखते हैं हम अपनी क्लास का आज। तो पहला क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो ये कह रहा है कि मिस्र में एक स्थान पड़ता है जिसका नाम है रोसेट्टा। क्या नाम है? तो मिस्र में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है रोसेट्टा, और नाम का एक कस्बे में एक उत्कीर्ण, उत्कीर्ण का मतलब है उस पर लिखा हुआ यानी कि खुदा हुआ पत्थर मिला है। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा उस पर उत्कीर्ण मिली है? तो कौन सी भाषा है? तो मिस्र में अगर मैं बात करूं तो रोसेट्टा नाम के कस्बे में एक पत्थर मिला है। तो ये जो स्टोन मिला है ना, ये पत्थर मिला है, इस पर अगर मैं बात करूं तो तीन भाषाएं मिलती हैं, यानी कि तीन लिपि मिलती हैं, तीन भाषाएं मिलती हैं।
अगर मैं बात करूं तो एक लिपि जो मिलती है जिसे हीरोग्लिफ लिपि बोलते हैं, क्या बोलते हैं? हीरोग्लिफ लिपि बोलते हैं, हीरोग्लिफ लिपि। ये हीरोग्लिफ लिपि जो मानी जाती है वो मानी जाती है कि ये मिस्र की थी, यानी कि मिस्र की लिपि थी कोई, उसमें जो है लिखा हुआ है मिस्र की। दूसरी अगर मैं बात करूं तो देवनागरी, जो हमारी हिंदी की लिपि है देवनागरी, देवनागरी लिपि से ही मिलती जुलती एक देववाणी लिपि थी, देववाणी लिपि, उसमें भी लिखा मिला है। यानी कि तीन लैंग्वेज लिखी हुई मिली है इस पर। और तीसरे अगर मैं बात करूं तो आप कहोगे कि ग्रीक, अगर मैं बात करूं तो ग्रीक लिपि भी लिखी मिली है जिसे हम हिंदी में बोलते हैं यूनानी। तो यहां आपसे आपसे क्वेश्चन पूछा है कि रोसेटा शहर में जो एक उत्कीर्ण पत्थर मिला है उस पर कौन सी भाषा जो है उत्कीर्ण है? तो आपने कहा यहाँ हीरोग्लिफ लिपि तो है नहीं, देवनागरी लिपि या देववाणी लिपि भी नहीं है, तो यहाँ ऑप्शन में क्या है? तो आपने कहा बी आंसर सही होगा, यानी कि यूनानी लिपि, यानी कि ग्रीक लिपि बच्चों। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन का आंसर जब कितने बच्चे सही कर रहे हैं? वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चों। इसी तरह से जो है कमेंट करते रहे और जो है आंसर जरूर करते रहे बच्चों। जो एक दो बच्चे बता रहे हैं कि वीडियो रुक गया है तो एक बार हटके जो है दोबारा से जो है चला ले, उनकी वीडियो दोबारा से अपने आप चल जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिखा है कि ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की अगर सभी तिथियों की मैं गणना करूं तो वो किस रूप में की जाती है? तो all dates before the birth of Jesus Christ. तो मैंने आपसे बताया था कि एक रोम के पादरी थे जिनका नाम था जॉन ग्रेगरी, उन्होंने कैलेंडर बनाया जिसे ग्रेगोरियन कैलेंडर बोलते हैं। उससे पहले बहुत सारे कैलेंडर बने लेकिन वो फेल हो गए। फेल होने का रीजन क्या था? एक तो उन्होंने असमान विभाजन किया था कैलेंडरों में, दूसरा जो लीप ईयर का कंसेप्ट है वो उस कंसेप्ट को जो है उसमें सही तरीके से विभाजित नहीं कर पाए। तो उन्होंने अपना कैलेंडर जो शुरुआत की वो एक एडी यानी कि एक ईस्वी से शुरुआत की, और यहां माना जाता है कि ये ईसा मसीह का जन्म था। क्या था ये? ईसा मसीह का जो है जन्म था, यानी कि बर्थ था। अगर हम इससे आगे को चल रहे हैं तो ये जो डेट कहलाती है ये जो है एडी कहलाती है। अगर मैं इससे पीछे की जाऊं तो ये बीसी है। मान लो जैसे आप पढ़ते हो कि महात्मा जो बुद्ध थे उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ बीसी पहले हुआ, तो इसका मतलब है कि ईसा मसीह के जन्म से भी पाँच सौ तिरसठ साल पहले हुआ। तो अगर हम यहां बात करें, ये कह रहे हैं कि ईसा मसीह के जन्म के पहले की जो तिथियां हैं उनकी गणना की जाती है, तो आप कहां जाते हो? तो पीछे की तरफ जाते हो, बैकवर्ड में जाते हो, बिफोर कॉमन एरा बोलते हैं इसे, या एनो डोमिनी बोलते हैं। तो आप किस तरफ जाते हो? तो आपने कहा बैकवर्ड, यानी कि पश्चगामी की तरफ चलते हो। तो सही आंसर क्या होगा? पश्चगामी की तरफ चलते हो, यानी कि पीछे की तरफ चलते हो। जैसे ही आप जाओगे तो ये इधर से आप देखोगे तो ये डिक्रीज ऑर्डर में होता है, ये इंक्रीज ऑर्डर में होता है, यानी कि जैसे जैसे हम बीसी की तरफ पीछे हटते जा रहे हैं वो ऑर्डर कैसा होगा? तो आपने कहा डिक्रीज ऑर्डर होगा, घटता हुआ क्रम होगा। तारीख आपको लगेगी कि 10 लाख साल पहले, लेकिन आज से अगर मैं देखूं तो ये बढ़ता क्रम होता है एडी का बच्चों। ठीक है, सारे बच्चे सही आंसर कर रहे हैं?
चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चे। एक दो बच्चे का अभी भी कमेंट आ रहा है कि क्लास बंद, तो मैं कह रहा हूं एक बार दोबारा से जो है बंद करके एक बार यूट्यूब में दोबारा से क्लास चला लीजिए, वो आपकी चल जाएगी। तो आंसर क्या हुआ इसका? बैकवर्ड चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। यहां लिखा है महापाषाण। महापाषाण आप समझते ही होंगे, पढ़ा है आपने, मेगालिथ मैंने पढ़ाया था, वैदिक काल और हड़प्पा सभ्यता के दौरान जो है पढ़ाया था। तो मेगालिथ काल किसे बोलते हैं? मेगा मतलब बहुत बड़े और लिथ्स माने स्टोन, यानी कि बड़े बड़े पत्थरों को। तो जब हम मृत शरीरों को बड़े बड़े पत्थरों से ढक देते थे तो उसी काल को जो है मेगालिथ बोलते हैं। मेगालिथ स्पेशली दक्षिण भारत में यह परंपरा बड़ी प्रमुख थी। तो उसी से क्वेश्चन पूछा गया है कि महापाषाण के विषय में निम्न में से कौन सा कथन जो है सही है, कौन सा स्टेटमेंट सही है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो बताओ जरा कौन सा स्टेटमेंट सही है, बताइए। ये कह रहे हैं कि इनका जो उपयोग है, यानी कि महापाषाण बड़े बड़े पत्थरों का, इनका उपयोग दफन करने की जगहों को चिन्हित करने के लिए किया जाता था। बिल्कुल बात सही है, ये बात बिल्कुल सही है कि इन्हें अगर मैं बात करूं तो दफन करने की जगहों को एक पहचान देने के लिए जो है बड़े बड़े पत्थर रख दिए जाते थे डेड बॉडी से। और भी रीजन था कि जंगली जानवर ना खाएं, उसका रीजन और भी होता था। तो आपने कहा ये वाला तो सही है, तो कौन सा कथन सही है? तो पहला तो सही है। और अगर हम देखें ये सभी भूमिगत और दृष्टि से ओझल रूप में पाए गए हैं। जी नहीं, ये भूमिगत नहीं पाए गए हैं सारे, कुछ जो है सतह के ऊपर भी दिखाए गए हैं जो दिखाई देते हैं, तो ये तो गलत हो गया। ये पत्थर के औजार बनाने के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराते थे, ऐसा भी नहीं है। ये भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम में संकेंद्रित थे, उत्तर पश्चिम में संकेंद्रित नहीं थे। मेनली अगर मैं देखूं, मुख्य रूप से देखूं तो दक्षिण भारत में दिखाई देते हैं, यानी कि जो इसका आंसर होगा वो ए होगा। तो महापाषाण किसे बोलते हैं? जब डेड बॉडीज को दफन करने के लिए बड़े बड़े पत्थरों से उन्हें ढक दिया जाता था, और स्पेशली दक्षिण भारत में अगर आप देखें तो ये परंपरा ज्यादा बड़े रूप में दिखाई देती है दक्षिण भारत में बच्चों। तो सही आंसर क्या होगा कि दफन करने की जगह को जो है एक चिन्हित करने के लिए, एक पहचान देने के लिए इन पत्थरों का यूज करते थे। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। फिर महापाषाण से है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है महापाषाण युगीन स्थल है, इनमें से कौन सी साइट ऐसी है जो महापाषाण से रिलेटेड है? बताओ जरा, कितने बच्चे सही आंसर कर रहे हैं? <clears throat> चलो वेरी गुड, चलो बहुत बढ़िया। <clears throat> चलो मैं आपके कमेंट जो है देखता हूं। <clears throat> चलो करते रहो, वेरी गुड। तो निम्नलिखित में से कौन सा जो है महापाषाण युगीन स्थल माना जाता है, ये आपको बताना है। बताओ, क्या ब्रह्मगिरी माना जाता है, क्या दाओजली हेडिंग माना जाता है, भीमबेटका माना जाता है, मेहरगढ़ माना जाता है?
मेहरगढ़ ये वही स्थान है जहां से सबसे पहली बार अगर आप देखें तो कृषि का साक्ष्य मिलता है। सबसे पहली बार मेहरगढ़ पाकिस्तान के बलूचिस्तान वाले प्रांत में पड़ता है। लेकिन अगर इसके साथ साथ अब लहुरा देव भी हो, अगर लहुरा देव की मैं बात करूं उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में, तो अब कृषि के जो इनिशियल जो एविडेंस है वो वहां से मिलते हैं, वहां माना जाता है। भीमबेटका की अगर मैं बात करूं तो ये मध्य प्रदेश में बनता है, यहां से चित्रकारी का बड़ा साक्ष्य मिलता है। दाउजली हेडिंग अगर ये देखें तो पूर्वोत्तर भारत में पड़ता है। अगर महापाषाण की, तो अगर मैं जैसे बता रहा हूं कि भाई महापाषाण दक्षिण भारत की मुख्य विशेषता थी, तो इसने क्वेश्चन को बड़ा आसान कर दिया कि ब्रह्मगिरी दक्षिण भारत का एक स्थल दिया जो कर्नाटक में आपको दिखाई देता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो आपने कहा ब्रह्मगिरी होगा। बहुत सारे बच्चे इसमें सी आंसर कर रहे हैं जो कि गलत है, गलत है बिल्कुल। भीमबेटका आपको महापाषाण से रिलेटेड नहीं है। भीमबेटका तो अगर आप करेंगे तो भीमबेटका से चित्रकारी के साक्ष्य मिलते हैं, वो तो स्टोन एज में पूरा पाषाण काल में भी मिलते हैं। तो वो पाषाण कालिक स्थल है, स्टोन एज वाला स्थल है जिसे आप पेलियोलिथिक बोलते हो, वहां जो है स्थल मिलते हैं पूरा पाषाण काल में। तो इसे याद रखना है जरूर, महापाषाण काल से रिलेटेड है तो आपका आंसर होगा ब्रह्मगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ऋग्वेद के विषय में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनमें से आपको यह बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा गलत है। बताइए जरा कौन सा, मैं साइड में होता हूं, आप शिकायत करते हो कि सर देखने नहीं देते। बताओ जरा, तो ऋग्वेद के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही है, ये आपको बताना। <clears throat> बताओ बताओ जरा क्वेश्चन नंबर पांच, पांच की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर नहीं आया अभी। तो आपसे लिखा गया है कि ये 3500 वर्ष पूर्व लिखा गया है। देखो पहली बात तो ये है कि ऋग्वेद की रचना की जो तिथि है वो निश्चित नहीं है, वो निश्चित नहीं है, अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा अलग अलग तारीख बताई जाती है। तो 3500 वर्ष जो है वो निश्चित नहीं मानी जाती। तो आप कहोगे कि ये सर्टेन नहीं है, यानी कि डेफिनेट नहीं है, तो आप कहोगे निश्चित तिथि नहीं है कि ऋग्वेद की रचना कब हुई या कब लिखा गया, तो निश्चित तिथि नहीं है अगर आप यहां करो। दूसरा आप कह रहे हो कि इसकी रचना जो है प्राकृत में की गई, प्राकृत में नहीं की गई इसकी रचना, इसकी रचना जो है वैदिक संस्कृत में की गई। किसमें की गई? तो आपने कहा वैदिक संस्कृत में इसकी रचना की गई। आप कह रहे हो इसमें एक हजार से अधिक, ये बात सही है, एक हजार से अधिक है, एक हजार अट्ठाईस है इसमें। तो आपने कहा कि इसमें तो केवल तीन सही हुआ, तो आंसर कौन सा हो गया? तो आपने कहा ए आंसर हो गया, यानी कि three is correct but first and second are wrong. तो पहला और दूसरा जो है रॉन्ग है, बाकी तीसरा सही है। ठीक है, चलो सही कर रहे हो ना आंसर। चलो <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बी में भी बहुत सारे बच्चे जो है गलत कर रहे हैं, पांचवें में भी बी कर रहे हैं इसका आंसर। तो बी का मतलब आप इसकी रचना प्राकृत भाषा में की गई है क्या? प्राकृत में की गई है। उत्तर वैदिक काल में जब आपको बौद्ध धर्म और जैन धर्म आते हैं तब प्राकृत में जो है रचनाएं होनी शुरू होती है, नहीं तो उससे पहले सारी वैदिक संस्कृत में रचनाएं होती हैं। इसलिए तो उन्हें ब्राह्मणवादी ग्रंथ बोलते हैं कि देवताओं की वाणी को स्वीकार किया गया है कि देवता केवल एक ही भाषा समझते हैं जो संस्कृत है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <clears throat> ये क्वेश्चन हर चैप्टर में एक तरह से आपका रिवीजन होगा सारे बच्चों का, सारे बच्चों का। जो बच्चे जो है हमसे ऐप पर पढ़ रहे हैं उनका भी जी रिवीजन है, क्योंकि उनका कोर्स लगभग कंप्लीट हो चुका है सारा कोर्स। और जो बच्चे यूट्यूब से हैं वो जिस तरह से भी पढ़ रहे हैं एनसीईआरटी से यहाँ से, उनका भी जो है कोर्स कंप्लीट होगा। तो बताओ जरा, इंडस शब्द की मैं बात करूं, इंडस शब्द को संस्कृत में क्या कहा जाता है? तो इंडस शब्द की बात करें जरा, उसे संस्कृत में क्या कहा जाता है, आंसर बताइए जरा। तो इंडस नदी भी है, आप देखें इंडस के नाम पर ही जो है इंडिया बात करते हैं। <clears throat> यहां मैंने ये भी बताया था कि यूनानी क्या कहते हैं, रोमन क्या कहते हैं, ये भी बात हुई थी आपकी क्लास में। तो इंडस शब्द को संस्कृत में क्या बोलते हैं, क्या हिंदोस बोलते हैं, क्या इंडोस बोलते हैं? तो इंडस को अगर मैं बात करूं तो संस्कृत में जो है सिंधु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिंधु कहा जाता है। तो इंडस की अगर मैं बात करूं तो संस्कृत में क्या कहा जाता है? तो आपने कहा कि सिंधु कहा जाता है, ठीक है, सिंधु कहा जाता है। चलो, तो अगर मैं बात करूं यूनानियों ने जो सिंधु नदी थी उसके लिए यूनानियों ने जो है इंडस शब्द यूज किया था, यूनानियों ने, ग्रीक ने यूज किया था। क्लियर है? हाँ चलो, अब की बार सही आंसर आया ना, ऐसे सही आंसर करो, टीचर को भी अच्छा लगे कि हाँ भाई जो पढ़ा रहे हैं वो बच्चे कर पा रहे हैं। यहां बात करें, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं आपको ए और बी, उन्हें पढ़ना है और सही विकल्प छांटना है आपको। बताओ जरा। और असर्शन और कथन <coughs> यानी कि स्टेटमेंट और इस, इसके कथन है, ये याद रखना। दो स्टेटमेंट दिए गए हैं आपको, असर्शन और स्टेटमेंट कह लीजिए, और दोनों के बारे में बताना। बताओ जरा क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर क्या होगा? <coughs> बताओ जरा। <coughs> क्वेश्चन नंबर सात, तो हम बात करते हैं ब्राह्मणों को अगर मैं बात करूं सामिष भोजन करने की अनुमति नहीं थी, क्या ये बात सही है? उन्हें सामिष करने की अनुमति नहीं थी क्योंकि वो क्या थे, एक तरह से जो है धार्मिक लोग माने जाते थे, वो अपनी शुद्ध प्रवृत्ति के लिए जाने जाते थे, तो उन्हें सामिष भोजन की अनुमति नहीं थी, ये बिल्कुल बात सही है। जो वृहद धर्म पुराण जो बंगाल में रचित तेरहवीं शताब्दी का संस्कृत ग्रंथ है, ने जो स्थानीय ब्राह्मणों को कुछ खास किस्म के मछली खाने की अनुमति दी थी। पढ़ा है नहीं पढ़ा है? सारा कंसेप्ट पढ़ा था। तो ये बात सही है कि एक जो बंगाल का एक संस्कृत ग्रंथ था वहां लिखा है कि स्थानीय ब्राह्मणों को कुछ खास किस्म की मछली खाने की अनुमति दी जाती थी, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो आपने कहा पहला स्टेटमेंट भी सही है और दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो आपने कहा ए और बी दोनों सही है, तो आंसर होगा डी, आंसर होगा सही। ठीक है, तो सही आंसर होगा डी। कितने बच्चे सही कर रहे हैं? चलो <clears throat> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए जरा।
यहां लिखा है कि कौन से बौद्ध साहित्य में बौद्ध संघ के लिए बनाए गए नियम यानी कि वर्णन मिलता है। तो अगर मैं ये बात करूं तो ये तीन क्या कहलाती है, थ्री बास्केट कहलाती है त्रिपिटक। और त्रिपिटक का मतलब क्या था? तो आपने कहा त्रिपिटक का मतलब है तीन टोकरियां यानी कि थ्री बास्केट। अब उन थ्री बास्केट में जो आपको दिख रहे हैं तीन ग्रंथ, ये बौद्ध धर्म से रिलेटेड हैं, तो आपको ये बताना कौन से में जो है नियम दिए गए हैं। बताओ जरा सही आंसर कितने कर रहे हैं, कौन से में जो है नियम दिए गए हैं, ये आपको बताना। बताओ जरा, तो किसमें नियम दिए गए हैं? एक तो यहां सबसे ज्यादा ये भी पूछते हैं, अभिधम्म पिटक तो जो है दर्शन से रिलेटेड है, दर्शन से रिलेटेड है अगर आप बात करें तो कौन से में दिए गए हैं? तो आपने कहा नियम से क्या बनते हैं, हम विनयशील बनते हैं। विनय यानी कि हमारा आचरण सही बनता है अगर हम नियम नियम फॉलो करते हैं। तो आपने कहा विनय पिटक जो है, विनय पिटक इसमें जो है बौद्ध संघ के लिए बनाए गए नियम दिए हैं। तो क्या दिए गए हैं? नियम दिए गए हैं बच्चों, ठीक है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो बुद्ध के जो है उपदेश दिए गए हैं, उपदेश। तो सुत्त पिटक में जो है उपदेश दिए गए हैं, विनय पिटक में जो है बौद्ध संघ से रिलेटेड नियम दिए गए हैं कि बौद्ध संघ में शामिल होने के क्या नियम हैं, किस तरह से जो है वहां काम करते हैं। अभिधम्म पिटक में जो है दर्शन से रिलेटेड है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? विनय पिटक, ठीक है। तो ये याद रखना है, सुत्त पिटक में जो है उपदेश दिए गए हैं, विनय पिटक में जो है नियम दिए गए हैं, और अभिधम्म पिटक जो है दर्शन से रिलेटेड है, दर्शन से। कितने बच्चे सही कर रहे हैं? चलो इसमें भी अच्छी खासी संख्या है जो सही कर रहे हैं। विनय पिटक एक ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है। फिर से वही क्वेश्चन है, बस दूसरे फॉर्म में दिया गया है क्वेश्चन। बताओ जरा क्या सही आंसर होगा। तो विनय पिटक में क्या है? तो आपने कहा कि जैन धर्म की शिक्षाएं हैं क्या? यहां तो क्वेश्चन बड़ा आसान कर दिया। आपको पता है जो पिटक है त्रिपिटक, ये बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। क्या वैदिक कर्मकांड है क्या? क्या शिक्षकों के मध्य बातचीत है क्या? तो आपने कहा बौद्धों के नियम दिए गए हैं इसमें, रूल ऑफ बुद्धिस्ट है, तो बुद्धों के नियम दिए गए हैं। तो सही आंसर क्या होगा? बुद्धों के नियम बच्चे। क्लियर है? चलो फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> यहां बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये करा कंधार और अफगानिस्तान से प्राप्त जो अशोक के अभिलेख हैं वो दो लिपियों में लिखे मिले हैं। बताओ जरा, मैंने उस अभिलेख का नाम भी बताया था अगर आपको याद हो तो, सर ए कूना। मैंने कंधार में एक जगह बताई थी सर ए कूना, तो ये अभिलेख था वो, ये दो लिपियों में लिखा मिलता है। कौन कौन सी लिपि है ये आपको बताना है। कंधार यानी कि अफगानिस्तान में तो अशोक के जो अभिलेख मिले हैं, एक ही अभिलेख दो लिपियों में लिखा मिलता है, एक ही अभिलेख। तो कौन सा अभिलेख है वो? तो सरे कूना अभिलेख है जो कंधार में मिलता है। कौन कौन सी भाषाओं में लिखा मिलता है? तो आपने कहा यूनानी और अरेमाइक में लिखा मिलता है, या यूनानी और पाली में लिखा मिलता है, अरेमाइक और पाली में मिलता है, या अरेमाइक और लैटिन में लिखा मिलता है। तो कौन सी दो लिपि हैं? तो आपने कहा कि ग्रीक और अरेमाइक की अगर मैं बात करूं तो बच्चों का सही आंसर आ रहा है यूनानी और अरेमाइक, ठीक है।
इसका मतलब आप बिल्कुल अपनी तैयारी के सही चरण में हो, अधिकतर बच्चे जो है सही आंसर कर रहे हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। <clears throat> इसी जोश को बनाए रखना है बिल्कुल लास्ट तक। नेक्स्ट करते हैं कि निम्नलिखित में जो स्टेटमेंट दिए गए हैं, ए और बी स्टेटमेंट है, और सही विकल्प का जो है चयन करना है आपको। बताओ जरा, read the following statements A and B and choose the appropriate option. तो सही विकल्प का चयन करना है आपको, सही आंसर क्या होगा बच्चे। ठीक है, चलो <clears throat> बताओ जरा, क्या अशोक का जो धम्म था, धम्म, क्या उसमें देवताओं की पूजा की बात की गई थी? जब मैंने पढ़ाया था आपको तो मैंने बताया था कि धम्म कोई नया धर्म नहीं था, उसमें किसी की पूजा नहीं हो रही, वो तो शांति की बात कर रहा, भाईचारे की बात कर रहा, अहिंसा की बात कर रहा है, वो धम्म है, उसमें कोई पूजा पाठ नहीं हो रही। तो आपने कहा ये तो गलत हो गया। अब या तो हम ऐसे कर दें कि ए जिसमें देखो ए इसमें भी सही बताया गया है, गलत हो गया, इसमें दोनों, चलो ए इसमें सही बताया तो दो तो हट गए। आगे देखते हैं कि अगर मैं बात करूं कि अशोक ने जो है धम्म महामात्र नाम के अधिकारी की नियुक्ति की, जो जगह जगह जाकर धम्म की शिक्षा देता है, बिल्कुल बात सही है। अगर अशोक के अभिलेख भी आप पढ़ते हो तो उसमें भी लिखा है कि उन्होंने धम्म महामात्र नामक एक अधिकारी की नियुक्ति की जो जगह जगह जाकर धम्म की शिक्षा दिया करता था कि शांति को फॉलो करना चाहिए, भाईचारे को अपनाना चाहिए, अहिंसा का पालन करना चाहिए। तो आपने कहा इसका ये वाला सही है, तो आपने कहा ए तो गलत है, फर्स्ट गलत है, लेकिन ये सही है, तो इसका सही आंसर क्या हुआ? डी सही आंसर हुआ बच्चों। ठीक है, डी सही आंसर। कितने बच्चे कर रहे हैं? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चों। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और अभी तक जो बच्चे लाइव हैं वो सेशन को शेयर नहीं किया, सेशन को शेयर करो एक बार जरा। यहां बात करते हैं कि ए और बी की मैं बात करूं, कथनों को पढ़िए और सही उत्तर का जो है चयन कीजिए। सही उत्तर का चयन करना, पढ़ो, दो स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं, कौन सा सही है और कौन सा गलत है ये आपको बताना। <clears throat> ठीक, तो सही बताना है आपको, करेक्ट बताना। <clears throat> कीजिए जरा सही आंसर। <clears throat> तो यहां लिखा अशोक पहला शासक था क्या जिसने अपने अभिलेखों से संदेशों को लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की? बिल्कुल सही है। ईरान के शासक से प्रेरित था ये, ईरान के शासक ऐसा किया करते थे, तो ईरान के शासक से जो है प्रेरणा लेकर अशोक ने भी जो है अपने अभिलेखों के माध्यम से जनता को जो है की। तो अशोक पहला शासक था भारत का, ये बात सही है, ये सही है। अशोक के जो ज्यादातर अभिलेख है वो प्राकृत भाषा में लिखे हैं, ये भी बात सही है, और ब्राह्मी लिपि में लिखे हैं, ये भी बात सही है। और ब्राह्मी लिपि की जगह कई कई जो है देवनागरी लिपि बोल देते हैं, क्योंकि ब्राह्मी लिपि का जो है आगे परिष्कृत रूप जो है वो देवनागरी लिपि था।
कहीं कहीं कह देते हैं। तो अगर ब्राह्मी और देवनागरी दोनों ऑप्शन में हो तो फिर आपको ब्राह्मी मानना है। तो सबसे ज्यादा जो अभिलेख मिलते हैं वो प्राकृत लैंग्वेज में लिखते हैं और ब्राह्मी लिपि में मिलते हैं, तो ये भी बात सही है। ये भी बात सही है कि वो भारत का पहला शासक था जिसने अभिलेखों के माध्यम से जनता को जो है एड्रेस किया। और ये भी बात सही है कि उसके मैक्सिमम जो अभिलेख हैं वो प्राकृत भाषा में मिलते हैं और लिपि जो है ब्राह्मी लिपि है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आपने कहा ये सही है, दोनों सही है, यानी कि both A and B. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, <clears throat> यहां बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा मुगल जो है चार बाग का एक स्थल नहीं है। चार बाग, चार बाग आपने देखे हैं? बताओ जरा। बाबर की भी बड़ी जो है ख्वाहिश थी, बाबर भी जो है करना चाहता था चार बागों के, बिल्कुल बीचों बीच जो है चारों तरफ बाग हो और बीचों बीच अगर मैं बात करूं तो बने हो, तो चार बाग का जो है कौन सा जो है स्थल नहीं है, ये आपको बताना जरा, बताओ जरा <clears throat> बताओ। तो एक तो ये याद रखना, ये जो चार बाग है ना, एक तो सबसे पहले ये याद रखना है कि ये मुगल काल से रिलेटेड है, ये मुगल काल के बादशाहों का प्रयास था। तो अगर मैं यह बात करूं जो ये कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद है, तो ये तो भारत में तुर्कों के द्वारा बनाई गई पहली मस्जिद है। ये तो जो है किसने बनवाई थी? तो कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद तो ऐबक ने बनवाई थी ना, और ऐबक तो दिल्ली सल्तनत से रिलेटेड है ना, दिल्ली में बनवाई थी कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद। तो चार बाग का एक कंसेप्ट जरूर याद रखना है कि मुगल शासकों के प्रयास थे, मुगल शासकों के द्वारा बनवाए गए, इसमें जो है दिल्ली सल्तनत के शासकों का कोई रोल नहीं था। तो ये जो कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद है जो तुर्कों के द्वारा भारत में बनवाई गई पहली मस्जिद थी, जो दिल्ली में है, कुतुब मीनार के आसपास आप जाओगे तो वहां ये आपको मस्जिद मिलेगी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी आंसर होगा। कितने बच्चे कर रहे हैं आंसर? चलो वेरी गुड बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, तेजी से बढ़ते हैं। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि जो ऐप के बच्चे हैं उन्होंने सारा पढ़ रखा है और जो और भी बच्चे हैं वो अपने माध्यम से तैयारी कर रहे होंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने ये सारी चीजें पढ़ी हैं। हमारा आज का जो है उद्देश्य यह है कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन डिस्कस हो जाए, ठीक है। तो आंसर बताइए जरा। आपके स्टेटमेंट दिया गया है और आर रीजन दिया गया है और सही विकल्प को चुनना है आपको, सही विकल्प को चुनना है। क्वेश्चन नंबर 14 की बात करते हैं बच्चों, बताओ जरा। तो अगर मैं यहां बात करूं कि मुक्तियों द्वारा जो है एकत्रित जो टैक्स था, टैक्स, उसकी रकम का हिसाब लेने के लिए राज्य द्वारा लेखा अधिकारी नियुक्त किए गए थे। बिल्कुल बात सही है कि मुक्तियों के द्वारा जो भी वसूला जाएगा रेवेन्यू, उसका लेखा जोखा रखने के लिए एक राजस्व अधिकारी होता था, ये बात सही है। और क्यों किया जाता था ऐसा? ये इसलिए किया जाता था ताकि मुक्ति राज्य द्वारा निर्धारित कर ही वसूले और तय संख्या के अनुसार सैनिक रखे। बिल्कुल बात सही था।
इसीलिए लेखा जोखा अधिकारी रखा था कि वो जितना तय किया गया है उससे ज्यादा तो वसूल नहीं कर रहा, या जितनी संख्या जो है तय की गई है सैनिकों की क्या उतनी संख्या है या उससे जो है कम है। तो ये बात सही है, तो आपने कहा दोनों सही है, तो पहला स्टेटमेंट भी सही है और आर उसकी सही एक्सप्लेनेशन कर रहा है। भाई क्यों लेखा अधिकारी नियुक्त किया जा रहा है? ताकि वो मुक्तियों पर नजर रख पाए कि वो सही टैक्स वसूल रहे हैं नहीं और सैनिकों की संख्या उतनी है या नहीं जितनी तय की गई है। तो आपने कहा इसका सही आंसर क्या होगा? ए सही आंसर होगा। तो A and R both correct and R is right explanation of A. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शत्रु राज्य द्वारा आक्रमण के मुख्य जो लक्ष्य मंदिर हुआ करते थे। क्यों भाई, ऐसा रीजन क्या था? आखिर शत्रु जो है मंदिरों को टारगेट क्यों करते थे? रीजन क्या था बताओ जरा, क्या रीजन था बताओ। एक तो मंदिर है ना, सख्ता मतलब शक्ति का जो है केंद्र हुआ करता था। कोई भी राजा जो है अगर वो शक्तिशाली अपने आप को बना रहा तो वो मंदिर की स्थापना करता था। तो कई बार अगर किसी राजा के मंदिर पर जो है कब्जा हो गया, आक्रमण हो गया, तो मतलब उस राजा पर ही अधिकार हो गया। और दूसरा जो मंदिर थे वो संपत्ति का बड़ा केंद्र माने जाते थे। तो दोनों ही रीजन था। मंदिरों को जीतना एक तरह से जिस राज्य के क्षेत्र में पड़ता था उस राजा की शक्ति को जीतना था, उस राजा की शक्ति को तोड़ना था, और दूसरा संपत्ति का केंद्र हुआ करते थे। तो आपने कहा कि मंदिर बहुत समर्थ है, बात सही है, समर्थ है, लेकिन मंदिर जो है शक्ति और संपत्ति को निरूपित करते थे, तो सही आंसर होना चाहिए सी। ठीक है, तो सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ो जरा, पंद्रह का कितने आंसर सही कर रहे हैं बच्चे? चलो कुछ बच्चे जो है बी कर रहे हैं जो गलत था, सी आंसर है ना इसमें। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चे, यहां देखो कोई एक स्टेटमेंट है जो रजिया सुल्ताना, रजिया सुल्ताना आपको पता है कि अगर मैं बात करूं पहली जो है मध्यकालीन मुस्लिम शासिका थी रजिया सुल्ताना, इल्तुतमिश की पुत्री थी। इल्तुतमिश चाहते थे कि उसकी पुत्री जो है शासिका बने, लेकिन इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई और उसके बाद अमीर वर्ग जो होता है, जो अधिकारी वर्ग होता है, उन्होंने उसके भाई को जो है शासक बनाया। लेकिन उसका भाई अयोग्य शासक था, उसकी माँ ही चलाती थी सारा शासन। तो एक दिन रजिया सुल्ताना जो है लाल वस्त्र पहनकर जो है जामा मस्जिद में प्रवेश करी और वहां लोगों को अपने सुल्तान की इच्छा से बताया। और पहली बार, पहली बार ऐसा हुआ कि लोगों ने जो है राजा बनाने के प्रश्न पर या सुल्तान बनाने के प्रश्न पर जो है फैसला लिया और महल में घुसकर उसके भाई की और उसकी मां की हत्या कर दी। तो एक इतिहासकार है मिन्हाज उस सिराज, ये मिन्हाज उस सिराज माने जाते हैं। तो मिन्हाज उस सिराज जो है उस समय के इतिहासकार हैं जो बड़ी ही रजिया सुल्तानों को बड़ी योग्य मानते हैं, लेकिन ये कहते हैं कि केवल दो ही कमी थी, एक तो तुर्क अमीरों को से ईर्ष्या बहुत थी और दूसरा उसका स्त्री होना उसकी सबसे बड़ी कमजोरी थी। क्योंकि आज आधुनिक भारत में स्त्री की सत्ता को स्वीकार नहीं करते, मध्यकाल में कैसे स्वीकार करेंगे।
तो उसने स्वीकार किया कि रजिया अपने सभी भाइयों से अधिक योग्य और सक्षम थी, बिल्कुल सही है, और वो एक रानी को शासक के रूप में मान्यता नहीं दे पा रहा था। तो क्या ये बात सही है कि वह एक रानी को शासक के रूप में जो है मान्यता नहीं दे पा रहा था? तो आपने कहा बिल्कुल बात सही है। मध्यकाल में महिला होना, उसका महिला होना उसकी सबसे बड़ी कमजोरी मानी गई, सबसे बड़ी कमजोरी मानी गई। तो इसका आंसर होंगे कि दोनों सही हैं। क्या सही है? दोनों सही है बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन चले। चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। मैं सोच रहा था इसमें तुम गलत करोगे, लेकिन सही कर रहे हो अच्छे बच्चे, वेरी गुड। यहां देखो तवारीख की बात करें, तवारीख क्या होता है? तारीख का जो है बहुवचन होता है, तारीख का तवारीख। बताओ जरा, तवारीख जो लेख लिखे गए अपने राजाओं की प्रशंसा में, उनसे रिलेटेड आपको जो है स्टेटमेंट बताना कि सही उत्तर का चयन कीजिए, कौन सा सही उत्तर है ये आपको बताना बच्चों, ठीक है। बताओ जरा, बताओ तवारीख के बारे में, क्या ये बात सही है the writers of Tawarikh lived in village, गांव में रहते थे क्या? अरे राजाओं की प्रशंसा में लिखा करते थे, राजाओं से हमेशा कुछ ना कुछ पुरस्कार पाने के लिए जो है लालायित रहते थे, तो क्या वो गांव में रहेंगे? वो तो शहरों में रहेंगे, शहरों में रहेंगे। तो ये बात तो गलत है कि तवारीख के लेखक जो है गांवों में रहते थे, ये बात गलत है, वो शहरों में रहते थे, सिटी में रहते थे। उन्होंने सुल्तान से पुरस्कार पाने के लिए इतिहास लिखा, ये बी वाला सही है। इन लेखकों ने शासकों की जो है सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने की सलाह दी, बिल्कुल बात सही सलाह दी इन्होंने, इन्होंने सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने की सलाह दी। ये महिलाओं के बारे में भी जो है सही सोच नहीं रखते थे, महिलाओं के बारे में भी सही सोच नहीं रखते थे। तो इन्होंने कहा सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने की सलाह दी, तो ए तो गलत हो गया और बी और सी सही है, तो कौन सा ऑप्शन बनता है? तो आपने कहा डी सही ऑप्शन बनता है कि बी और सी सही है और जबकि जो है ए गलत है, यानी कि सही नहीं है। तो सही आंसर क्या हुआ इसका? तो आपने कहा डी आंसर सही हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्पीड बढ़ा दूं ना, बताओ जरा स्पीड बढ़ाएं। चलो नेक्स्ट बात करते हैं कि निम्नलिखित वक्तव्यों ए और बी पर विचार करके जो है सही उत्तर का चयन करना, आपको सही उत्तर का चयन करना। बताओ जरा क्वेश्चन नंबर 18 क्या होगा? <clears throat> बताओ, क्या ये बात सही है कि हिंदुस्तान शब्द का जो अर्थ है वो समय के साथ साथ विकसित होता गया? बिल्कुल बात सही है। हिंदुस्तान शब्द का जो अर्थ है वो समय समय पर जो है विकसित होता गया। पहले तो आप देखो कि इंडस नदी के आसपास रहने वाले क्षेत्रों के लोगों को जो है जो क्षेत्र में रह रहे थे उन्हें हिंदुस्तान कह रहे, तो समय के साथ साथ इसका अर्थ विकसित होता गया। अगर मैं थर्टीन सेंचुरी में बात करूं तो इसका मतलब पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच में स्थित इलाकों से था। और सोलहवीं शताब्दी में इस शब्द का प्रयोग इस उपमहाद्वीप में भूगोल और संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया गया। तो क्या ये बात सही नहीं है?
ये बात सही है कि हिंदुस्तान शब्द का समय के साथ साथ विकसित होता गया, क्योंकि तेरहवीं शताब्दी में अगर आप देखें तो पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना दोआब के बीच में इलाकों से हर हिंदुस्तान था। बाद में वो धीरे धीरे सोलहवीं शताब्दी में आते आते इस महाद्वीप में भूगोल और संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया जाने लगा। तो बात कही सर सही कह रहा कि ए और दोनों सही है और आर जो है एक ही सही व्याख्या करता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए फॉर एप्पल होगा। कितने बच्चे सही आंसर कर रहे हैं? चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो 18 का सही आंसर होगा ए। यहां बात करते हैं गढ़ कटंगा। गढ़ कटंगा बच्चे जिन्होंने आज की क्लास की होगी ऐप में, तो उन्होंने तो ये आज ही क्वेश्चन पढ़ा गढ़ कटंगा वाला। तो, तो गढ़ कटंगा के अगर मैं गोंड राज्य के संबंध में बात करूं तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है, बताओ जरा कौन सा सही है। मैंने ये भी बताया कि अकबर की जो वो है अकबर नामा, उसमें जो है लगभग सत्तर हजार गांवों का जिक्र मिलता है, लगभग सत्तर हजार गांवों का जिक्र मिलता है। तो उन्नीस का आंसर बताइए जरा, क्या सही आंसर होगा। तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा कौन सा सही है। यह राज्य जो है केवल केवल नगरों से बना था, तो ये तो गलत हो गया। सत्तर हजार गांवों की चर्चा तो उसमें की गई है अकबरनामा में। यहां बात करें तो दूसरी अगर मैं बात करूं कि ये कमजोर बुंदेलों और मराठाओं के खिलाफ जो है अधिक शक्तिशाली बना, ये भी बात गलत है। ये एक समृद्ध राज्य था और इसने जंगली हाथियों को पकड़कर, वेरी गुड, और उनको दूसरे राज्यों में निर्यात करके जो है धन कमाया, तो सही आंसर होगा सी। सी बिल्कुल सही आंसर होगा बच्चा, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? सी आंसर सही होगा। इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कौन सा जो है सही है, कौन सा सही है, ठीक है। <clears throat> चलो आगे बढ़ जाए। चलो चलो, और ये देखो जल्दबाजी में हम कर देते हैं। पंद्रह सौ पैंसठ में मैंने आज ही बताया था कि आसफ खां, आसफ खां ने जो है हमला किया था मुगल सेनाओं ने आसफ खां के नेतृत्व में, और रानी दुर्गावती द्वारा उन्हें हार का मुंह नहीं देखना पड़ा था। रानी दुर्गावती हार गई थी उसमें, लेकिन उसने आत्मसमर्पण करने की बजाय मरना पसंद किया, मरना पसंद किया। तो रानी दुर्गावती की जो है हार हुई थी इसमें और मुगल सेनाओं की जो है जीत हुई थी। यहां देखो मैच करो जरा, करो जरा मैच, है जी <clears throat> मैच करो। ये जो चौसा का युद्ध है, चौसा का युद्ध, ये गंगा और कर्मनाशा नदियों के मध्य पड़ता है। और इसी युद्ध के बाद जो है शेरशाह की उपाधि ली थी फरीद ने, शेर खान ने शेरशाह की उपाधि ली थी। जो कन्नौज का युद्ध है, कन्नौज का युद्ध, इसमें हुमायूं जो है फाइनली पराजित हुआ था और वो जो है भारत से भाग गया था। जो खानवा का युद्ध है, खानवा का युद्ध आपको पता है कि जो राणा सांगा था वो ये सोच रहा था कि बाबर लूटपाट करेगा और वापस लौट जाएगा, लेकिन बाबर ने यहीं रहने का निश्चय कर लिया और 1527 में दोनों के बीच में युद्ध हुआ, राणा सांगा और बाबर के बीच में। चंदेरी का युद्ध जो है मेदिनी राय के साथ होता है। जो आप कहते हैं ना कि उसने पानी पिया, फिर पानी पीने के बाद में खाना खाया, फिर खाना खाने के बाद में जो है चाय पी और फिर घर चला गया।
तो जो चौसा का युद्ध होता है वो पंद्रह में होता है, यानी कि ए में तीन। अब ए में तीन अगर मैं बात करूं तो केवल ए में ही है, आप मिलाओ या मत मिलाओ। वैसे मैं बता देता हूं, कन्नौज का युद्ध 1540 में हुआ, चौसा और कन्नौज दोनों के युद्ध शेरशाह और हुमायूं के बीच में हुए हैं। खानवा का युद्ध जो है 1527 में हुआ, बाबर और राणा सांगा के बीच में। चंदेरी का युद्ध जो है वो 1528 में हुआ है और किस किस के बीच में हुआ है? मेदिनी राय और बाबर के बीच में हुआ है। ठीक है, चलो सही कर रहे हैं ना, वेरी गुड, बीस का डी, बहुत बढ़िया। देखो अब ये आपको पता है बच्चों कि कल जो है आपकी सीडीपी की महामैराथन होने वाली है सचिन सर के नेतृत्व में, तो रात आठ बजे जो है ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ आपके जो रिलेटिव सीटेट का एग्जाम देने वाले हो इक्कीस जनवरी, तो सबके साथ जो है शेयर करें, क्योंकि ये जो है पिछले कई सालों से जो है ये आप देख रहे हो कि सचिन सर की जो यूट्यूब पे जो है महामैराथन चलती है सीडीपी की, उससे बाहर जो है मुश्किल से ही कोई क्वेश्चन जाता है, मैक्सिमम क्वेश्चन उससे मिल जाते हैं। तो केवल एक क्लास करके जो है एक एक क्लास करके बच्चों ने 30-30 नंबर सीडीपी में प्राप्त किए हैं। तो आप भी जो है इस मौके को चूकना नहीं, तो कल रात आठ बजे जो है सीडीपी की क्लास लाइव देखना ना भूलें और शेयर कर जरूर करें। किसी भी माध्यम से आपका जो है अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा सकते हैं, अपने टेलीग्राम पर जो है शेयर कर सकते हैं। तो एंजॉय कीजिए कल रात आठ बजे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप 18वीं सदी में जो है दिल्ली से मुगल कलाकारों के पलायन के बाद चित्रकला की एक नई विद्या के उत्थान पर परियोजना कार्य की योजना बना रहे हैं, तो आप छात्रों को किस चित्रकला की जानकारी प्राप्त करने के लिए कहेंगे? बताओ जरा, इक्कीस का क्या आंसर होना चाहिए? <clears throat> तो कौन सी विद्या जो है खोजी गई, बताओ जरा। तो 18वीं सदी में दिल्ली से मुगल कलाकारों का पलायन, उसके बाद चित्रकला की एक नई विद्या का उत्थान हुआ और उस पर एक काम कर रहे हैं, तो आप बालकों से कौन सी को कहेंगे कि कौन सी की यहां बात कर रही है, बताओ जरा बात। <clears throat> मौला राम का आपने नाम सुना होगा, एक पहाड़ी कलाकार थे मौला राम, और कौन सी शैली मानी जाती है? क्या बसोहली चित्रकला मानी जाती है? नहीं जी, वो कांगड़ा चित्रकला मानी जाती है। कौन सी मानी जाती है? कांगड़ा चित्रकला मानी जाती है बच्चों। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहां देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा है, कौन से कथन जो है सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान सिखों के बारे में सत्य नहीं है। तो बताओ जरा, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो सिखों के बारे में जो है सही नहीं है, ये आपको बताना। सिखों के बारे में कौन सा सही नहीं है, बताओ। <clears throat> बताओ जरा बाईस का आंसर क्या होगा? <clears throat> तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्रहवीं सदी और अठारहवीं सदी के दौरान सिखों के बारे में सत्य नहीं है? तो आपने कहा कि सिखों ने अपने आप को पहले जत्थों में और बाद में मिसलों में, ये तो कल जो है पढ़ाया गया था, अगर मैं बात करूं तो ये तो कल ही पढ़ाया गया। तो आपने कहा कि सिखों ने अपने आप को पहले जत्थों में और बाद में जो है मिसलों में संगठित किया, क्या ये बात सही है? बताओ जरा। तो अगर हम यहाँ बात करें कि उसकी संयुक्त सेनाएं जो है दल खालसा कहलाती हैं और राखी व्यवस्था के तहत उन्होंने मुसलमानों से उनकी उपज का जो है 20% जो है कर के रूप में लेकर उन्हें संरक्षण प्रदान किया। तो आप कह रहे हो क्या ये बात सही है कि राखी व्यवस्था के तहत उन्हें मुसलमानों से उनकी उपज का 20% कर के रूप में लेकर उन्हें जो है संरक्षण प्रदान किया? तो ये एक मतलब प्रणाली थी, सुरक्षा के बदले थी, लेकिन ऐसा नहीं था कि मुसलमानों से 20% टैक्स लिया गया। तो आपने कहा ये तो सही है, ये भी सही है, लेकिन ये वाला जो है सही नहीं है, ये वाला सही है। और गुरु गोविंद सिंह ने खालसा को इस विश्वास के साथ प्रेरित किया कि उनके भाग्य में शासन करना था। तो ये भी बात अगर मैं सही करूं तो इसमें तो मतलब थोड़ी सी जो है गलती हो रही है। अगर मैं बात कहूं तो यहां से क्वेश्चन पूछा के बारे में सत्य नहीं है, तो सत्य नहीं है इसमें ओनली सी आंसर होना चाहिए, लेकिन जो है गलत हो रहा है, इसमें ऑप्शन जो है गलत हो रहा है। या तो ये ऐसा होना चाहिए था ए बी और डी सही है और सी गलत है, सी गलत है, ऐसा होना चाहिए था इसमें। बाकी तो जो है सही है इसमें कि सिखों ने अपने आप को पहले जत्थों और बाद में मिसलों में संगठित किया, ये भी सही है। और उसकी संयुक्त सेनाएं जो है दल खालसा कहलाती थी, ये भी सही है। लेकिन राखी व्यवस्था के तहत उन्हें मुसलमानों से उपज का 20% लिया, ये बात सही नहीं है। और गुरु गोविंद सिंह ने, तो इसमें याद रखना, इसमें जो है ए बी और डी सही है, बाकी जो है सी गलत है। ठीक है, तो आपने कहा इसमें सी गलत है, तो इसमें होना चाहिए था केवल ए बी डी सही है, सी गलत है, ये आंसर होना चाहिए था। ठीक है, तो सही आंसर होना चाहिए था ये। चलो ओनली सी जो बच्चे कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। वीर शैव आंदोलन की स्थापना किसने की? बताओ जरा, वीर शैव आंदोलन की स्थापना किसने की? क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करते हैं। बताओ वीर शैव आंदोलन कल या परसों में ही पढ़ा है आपने ये हिस्ट्री में, जो ऐप वाले बच्चे होंगे। तो वीर शैव आंदोलन की स्थापना किसने की? ज्ञानेश्वर ने की क्या, शंकर ने की क्या, रामानुज ने की, बसवन्ना के द्वारा जो है वीर शैव आंदोलन की शुरुआत की गई। तो वीर शैव आंदोलन की शुरुआत किसके द्वारा की गई? बसवन्ना के द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसकी कविताओं और विचारों को जो है पंचवाणी और बीजक में जो है संरक्षित किया गया है? बताओ जरा, किसकी कविताओं को पंचवाणी और बीजक में जो है संकलित किया गया है? सही आंसर क्या होगा आपका? तो आपने कहा ये तो कबीर है, कबीर की रचनाओं को अगर मैं देखूं तो पंचवाणी और बीजक में संरक्षित किया गया है, तो सही आंसर क्या होगा? तो आपका सही आंसर होगा कबीर। ठीक है, जल्दी जल्दी से करते हैं फटाफट क्वेश्चन पढ़ाते हैं।
नेक्स्ट देखो, कुछ भक्ति संत हैं, मुख्य भक्ति संतों के संदर्भ में निम्नलिखित का मिलान कीजिए और उपयुक्त विकल्प का जो है चुनाव कीजिए। कौन सा जो है कहां से आ, मतलब डिनोट करता है ये आपको बताना। जोन सा भी आपको पता हो उसे पकड़ लो, जोन सा भी अगर मैं बात करूं तो उसी को पकड़ लो, आपको जो भी पता हो। जैसे नरसिंह मेहता आप पढ़ते होगे, मान लो नरसिंह मेहता आप पढ़ते हो कि नरसिंह मेहता कहाँ से रिलेटेड है, तो आपको पता है नरसिंह मेहता की अगर मैं बात करूं तो गुजरात वाले क्षेत्र से रिलेटेड है, गुजरात वाले क्षेत्र से। अब गुजरात की अगर मैं बात करूं, क्योंकि नरसिंह मेहता गुजरात वाले क्षेत्र से हैं, ये वही हैं वैष्णव तंजे जानिए जो उनका प्रिय भजन था एक, तो ये गुजरात से रिलेटेड है। और गुजरात भारत के किस हिस्से में आता है, तो आपने कहा गुजरात तो यार पश्चिम भारत में आता है, तो डी में फर्स्ट, अब डी में फर्स्ट जो है दो में हो गया, डी में फर्स्ट, तो इसका मतलब पहला तो खत्म हो गया, दूसरा ये भी खत्म हो गया। अब आप जो भी आपको पता हो, तो सूरदास आपको पता है कि उत्तर भारत से रिलेटेड थे, तो सूरदास कहां से थे, तो आपने कहा उत्तर भारत से रिलेटेड थे, उत्तर भारत से यानी कि नॉर्थ इंडिया से। तो आपने कहा सी में तीन है, तो सी में तीन ये हो गया, तो बिल्कुल सही आंसर हो गया, सी सही आंसर है, ठीक है। और ये जो अलवार में सुना ही होगा आपने, अलवार में तो नमलवर अगर बात करूं तो दक्षिण भारत से रिलेटेड हो जाएगा, तो ए में जो है दो हो जाएगा, ठीक, तो सी सही आंसर होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां बात करो अठारह सौ छप्पन की बात है, 1856 में कोई गवर्नर जनरल था और किसने निर्णय किया कि बहादुर शाह जफर जो है आखिरी मुगल बादशाह होंगे और उनकी मृत्यु के बाद उनके लिए वंशज को बादशाह नहीं माना जाएगा। बताओ जरा किसने कहा था अठारह सौ छप्पन में, ये बात किसने कही <clears throat> बताओ। अठारह सौ छप्पन में अगर बात करूं तो डलहौजी भी है और अठारह सौ छप्पन के लास्ट में लॉर्ड कैनिंग भी आ गए हैं। अब दोनों ही ऑप्शन में है, कैनिंग भी है और डलहौजी भी है। भाई अठारह सौ छप्पन का दौर वो है जब लास्ट होते होते जो है लॉर्ड कैनिंग गवर्नर जनरल बनकर आ गए थे और डलहौजी जा चुके थे। तो ये कह रहे हैं कि बहादुर शाह जफर जो है आखिरी मुगल बादशाह होंगे और उनकी मृत्यु के बाद उनके लिए वंशज को बादशाह नहीं माना जाएगा। तो ये किसने कहा था? ये कहा था लॉर्ड कैनिंग ने। ये बात जो है कैनिंग ने कही थी, जिसके समय में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। तो किसने कही है? कैनिंग ने ये बात कही बच्चों, ठीक है, कैनिंग ने ये बात कही। वेरी गुड, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां बात करो, निम्नलिखित मदों में से कौन सी मद जो है कैलिको के नाम से जानी गई, जिससे पुर्तगाली भारत से जो है यूरोप ले गए थे? तो कैलिको किसे कहा जाता है बताओ जरा। कैलिको, अगर मैं कैलिको की बात करूं, और कैलिको क्यों कहा जाता था उसे? क्योंकि कालीकट से प्राप्त होती थी। तो कालीकट से प्राप्त होने के कारण उसे क्या कहा जाता था? कैलिको कहा जाता था। तो इसका सही आंसर क्या होगा? क्या मसलिन या मलमल था, क्या फुटकर माल था, क्या मसाले थे? तो कालीकट से जो है सूती कपड़ों की हम बात करें तो उसे कैलिको कहा जाता था। तो यूरोपीय कहाँ ले गए थे? पुर्तगाली यूरोप लेके गए थे। कितने बच्चे सही आंसर कर रहे हैं? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो बच्चों <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं कि निम्नलिखित में से अगर मैं बात करूं तो कौन सा जो है मध्ययुगीन भारतीय काल को समझने का प्राथमिक सोर्स है, बताओ। अगर मध्यकाल को यानी कि मिडाइवल हिस्ट्री को समझना आपको, मिडाइवल इंडियन हिस्ट्री को आपको समझना है, तो इसमें से कौन सा अगर मैं बात करूं तो प्राइमरी सोर्स माना जाता है। 28 में बताओ जरा, बताओ क्या अशोक के अभिलेख माने जाते हैं? ये तो प्राचीन काल से रिलेटेड है, ये तो प्राचीन काल से रिलेटेड है अशोक के अभिलेख। तो क्या कालिदास की मैं बात करूं, कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम प्राचीन भारत से रिलेटेड है गुप्त काल में, प्राचीन की अगर मैं बात करूं गुप्त काल में। और रवि कीर्ति की प्रशस्ति, रवि कीर्ति जो ऐहोल अभिलेख लिखा है जिन्होंने पुलकेशिन द्वितीय के बारे में, ये भी किससे रिलेटेड है? प्राचीन काल से रिलेटेड है। तो अगर मैं बात करूं सूरदास की जो साहित्य लहरी है, जो सूरदास की रचना है, वो मध्यकाल से मानी जाती है। तो सही आंसर क्या होगा? सूरदास। ठीक है, अशोक के अभिलेख प्राचीन काल से रिलेटेड है, कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम प्राचीन काल से रिलेटेड है, रवि कीर्ति की जो प्रशस्ति है जिसे ऐहोल अभिलेख बोलते हैं, जो पुलकेशिन द्वितीय के बारे में, वो भी वहीं से। तो सूरदास सही आंसर होगा। औपनिवेशिक शासक की मैं बात करूं के दौरान जो औपनिवेशिक शासन यानी कि जब ब्रिटेन ने अपनी कॉलोनी के रूप में जो है स्थापित कर दिया भारत को, तो जो कॉन्ट्रैक्ट मजदूर थे को बागानों में काम करने के लिए भारत से किस देश में ले जाया गया था? बताओ जरा, कौन से देश में ले जाया गया? 29 की बात करते हैं, बताओ <clears throat> बताओ। कैरेबियाई द्वीप में ले जाया गया था। अब आपको बताना है कैरेबियाई, कैरेबियाई क्षेत्र का कौन सा देश पड़ता है ये आपको बताना, बताओ जरा सही आंसर क्या होगा। तो to which country were indentured labourers taken from India to work in plantation during colonial rule. तो औपनिवेशिक शासन के दौरान जो कॉन्ट्रैक्ट मजदूरों को जो है बागानों में काम करने के लिए भारत से किस देश में ले जाया गया, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो अगर मैं बात करूं कि कैरेबियाई क्षेत्र में अगर मैं बात करूं तो कैरेबियाई द्वीप समूह में ले गया, तो कैरेबियाई द्वीप समूह की अगर मैं बात करूं तो इनमें से कौन सा आंसर दिख रहा आपको कैरेबियाई द्वीप समूह का? तो कैरेबियाई द्वीप समूह का आपको दिख रहा है, ज्योग्राफी में पढ़ा हुआ आपने कैरेबियाई द्वीप समूह, तो ऑस्ट्रेलिया तो है नहीं। अगर मैं बात करूं तो यहां त्रिनिदाद और टोबैगो वाला जो देश था यहां लेके गया था उन्हें, ठीक है, तो त्रिनिदाद में लेके गया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बंगाल 18वीं शताब्दी में धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया? कौन है बताओ जरा। अगर मैं बात करूं औरंगजेब के द्वारा यानी कि मुगल बादशाह के द्वारा नियुक्त अंतिम सूबेदार था, वो अंतिम सूबेदार था। उसने मुगल बादशाह को टैक्स देना तो जारी रखा, लेकिन धीरे धीरे जो है स्वतंत्र व्यवहार करना शुरू कर दिया। तो कौन है बताओ जरा इसमें कि धीरे धीरे जो है मुगल नियंत्रण से अलग हो गया, तो आंसर क्या होगा? तो आपने कहा मुर्शीद कुली खां, ये मुर्शीद कुली खां है।
क्योंकि ये उस बात से भी नाराज है, क्योंकि मुगल बादशाहों ने जो है अंग्रेजों को यानी कि यूरोपियों को जो है शुल्क मुक्त यानी कि बिना टैक्स के जो है व्यापार करने की अनुमति दे दी। बंगाल में कुछ टैक्स नहीं प्राप्त हो रहा, कमी हो गई टैक्स में, तो ये इस बात से भी नाराज है। तो इसका आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ उसके तत्काल बाद ब्रिटिश सरकार की जो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी थी उसमें कुछ चेंजेज है। निम्नलिखित में से दो कथनों पर विचार कीजिए। आज ही पढ़ाया मैंने, आज ही पढ़ा होगा आपने। तो आपने कहा ब्रिटिश संसद ने अठारह सौ अट्ठावन में एक नया कानून बनाया जिसे अठारह सौ अट्ठावन का भारत सरकार अधिनियम बोलते हैं, और ईस्ट इंडिया कंपनी से सभी अधिकार जो है ब्रिटिश साम्राज्य के हाथों में सौंप दिए गए। ये बात सही है, पहला सही है। ये तय किया गया कि सेना में भारतीय सिपाहियों का अनुपात बढ़ाया जाए, गलत है ये। भारतीय सिपाहियों का अनुपात घटाने की बात हुई थी और यूरोपीय सिपाहियों की संख्या को जो है कम करने की बात नहीं, बढ़ाए गए थे। एक पील कमीशन बनाया गया था अठारह सौ सत्तावन की कमीशन जो समिति है, मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद एक पील कमीशन बनाया जिसने सिफारिश दी थी कि यूरोपियों की संख्या को बढ़ा दो और भारतीयों की संख्या को कम कर दो, और उन क्षेत्रों से जो है ज्यादा भारतीय सैनिकों को चुनो जहां जो है अठारह सत्तावन की क्रांति में जो शामिल नहीं हुए। तो आपने कहा ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया, तो इसमें केवल एक सही है। तो आपने कहा ए सही है लेकिन दो गलत है, तो इसका आंसर होगा सी। ठीक है, सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दक्षिण भारत में जो है नमक सत्याग्रह, एक वयोवृद्ध राष्ट्रवादी नेता निम्नलिखित में से कौन थे बताओ जरा, जिन्होंने दक्षिण भारत में जो है नमक सत्याग्रह किया, बताओ जरा। वेदारण्यम यात्रा बोलते हैं, कौन सी यात्रा बोलते हैं उसे? वेदारण्यम यात्रा बोलते हैं। यात्रा, जैसे इन्होंने दांडी यात्रा की थी ना, उन्होंने वेदारण्यम यात्रा की थी। तो कौन है? तो सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी उनका सही नाम है, तो इसका आंसर होगा बी। ठीक है, तो सी राजगोपालाचारी ने दक्षिण भारत में जो है दांडी की तर्ज पर जो है एक यात्रा की थी जिसे नमक सत्याग्रह यात्रा बोलते हैं और इसे वेदारण्य यात्रा भी बोलते हैं। ठीक है, यात्री बोल दिया मैंने, यात्रा है ये यात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, यहां बताओ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों ने भारत पर पुनः नियंत्रण पाने के लिए निम्नलिखित में से क्या बदलाव किए, ये आपको बताना। बताओ तैंतीस में क्या सही आंसर होगा कि क्या बदलाव किया। तो आपने कहा कि ईस्ट इंडिया कंपनी के सारे अधिकार ब्रिटिश साम्राज्य को हस्तांतरित कर दिए गए, तो पहला तो हो गया सही। भारतीय सिपाहियों को संतुष्ट करने के लिए उनके अनुपात को बढ़ाया गया, गलत है, कम किया गया, डिक्रीज हुए। खेतीहरों को भूस्वामियों से सुरक्षित रखने के लिए नीतियां बनाई गई, ये भी गलत है। भूस्वामियों को तो और ज्यादा अधिकार दिए गए, तो भूस्वामियों को अधिकार दिए गए।
अंग्रेजों ने भारत के लोगों के धार्मिक और सामाजिक रीति रिवाजों का सम्मान करने का निर्णय लिया, ये बात सही है। तो पहला और चौथा सही है, उनके धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप करने से वो बचे। तो इसका जो आंसर होगा पहला और चौथा सही है। तो पहला और चौथा सही है कौन से में आता है? तो आपने कहा सी वाले में, फर्स्ट एंड फोर, ये वाले सही है। तो इसका आंसर होगा सी बच्चों, ठीक है। तो राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां देखो, आपने कहा कि 1720 में जो ब्रिटिश सरकार ने इंग्लैंड में भारत के छापेदारी सूती कपड़े, जिन्हें हम छींट बोलते हैं, छींट बोलते हैं ना कि छींट की शर्ट पहन रखी है भाई, के इस्तेमाल पर जो है पाबंदी लगाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कानून पारित किया, बताओ जरा। तो ब्रिटिश सरकार ने इंग्लैंड में जो भारत के छापेदार सूती कपड़े होते थे उनके इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी, तो उस कानून बनाया। इसीलिए भारत में के उन कपड़ों की जो है यूरोप में डिमांड कम होगी, डिमांड कम होगी तो प्रोडक्शन कम होता चला जाएगा, और प्रोडक्शन कम होता चला जाएगा तो फिर आपको पता सारी चीजें बंद होती चली जाएंगी। तो क्या आंसर होता है बताओ जरा, कौन सा अधिनियम माना जाता है? तो आपने कहा उसे हम बोलते हैं कैलिको अधिनियम। तो कैलिको अधिनियम जो है सही आंसर होगा, यानी कि बी जो है सही आंसर होगा कैलिको अधिनियम। तो कैलिको अधिनियम के तहत जो है इंग्लैंड में जो भारत के छींट के जो है वस्त्र होते थे पाबंदी लगा दी उनके यूज करने पर, ठीक है। और ऐसा किसके दबाव में आकर किया उन्होंने? यूरोपीय व्यापारियों के दबाव में आकर उन्होंने फैसला लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करो और सही विकल्प का जो है चयन करो। यहां कह रहा है कि बिरसा मुंडा ने अंग्रेजी सरकार, हिंदू भूस्वामियों, महाजनों और मिशनरियों का जो है सहयोग किया। क्या ये बात सही है उन्होंने सहयोग किया? बताओ जरा, क्या ये बात सही है कि उन्होंने सहयोग किया? है जी। तो बिरसा मुंडा ने अंग्रेजी सरकारों का सहयोग किया क्या, मिशनरियों का सहयोग किया? ये बात गलत है, ये गलत है। ये आपने कहा कि अंग्रेजों की भूनीतियां जो है मुंडाओं के परंपरागत भूमि व्यवस्था को नष्ट कर रही थी, ये बात सही है। और हिंदू भूस्वामी और महाजन उनकी जमीन छीनते जा रहे थे और मिशनरी उनकी परंपरागत संस्कृति की आलोचना करते थे, ये बात बिल्कुल सही है। तो आपने कहा कि ए वाला तो है गलत, तो जहां भी ए गलत है वहां देखो ए गलत है, तो आपने कहा डी वाले में सही है, बी सही है लेकिन ए गलत है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आपने कहा बी सही है किंतु जो है ए गलत है, तो 35 का आंसर होगा डी, ठीक है। <clears throat> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां बात करें कि भारत में औपनिवेशिक प्रशासन के विषय में निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। बताओ जरा सही विकल्प का चयन करें। नींद तो नहीं आ रही है ना? ये क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके जो है काम आएगी ये। और आप देखोगे कि हर चैप्टर में से जो है क्वेश्चन आ रहे हैं, धीरे धीरे आपके हर चैप्टर का जो है रिवीजन होता जा रहा। अब हम धीरे धीरे जो है हिस्ट्री की तरफ सारे चैप्टर में से निकल रहे हैं और फिर पॉलिटी के हर चैप्टर में जो है एंट्री करेंगे।
तो क्लास को देखते रहो बिल्कुल लास्ट तक, क्वेश्चन करते रहो जरा। तो भारत में औपनिवेशिक प्रशासन, औपनिवेशिक प्रशासन को हम बोलते हैं कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि जब हमारे देश में अंग्रेज जो है प्रशासन संभाल रहे हैं, तो सही विकल्प का चयन करना कि औपनिवेशिक प्रशासन के लिए जनजातियों को नियंत्रण में रखना और शासन करना जो है सरल था। क्या ये बात सही है कि अगर मैं बात करूं कि औपनिवेशिक प्रशासन के लिए जनजातियों को नियंत्रण में रखना और शासन करना सरल था, यद्यपि वे उधर उधर घूमते थे, तो ऐसी तो कोई बात नहीं थी, ऐसा तो कहीं कुछ नहीं था। तो आपने कहा राज्य के लिए निरंतर राजस्व प्राप्ति के अंग्रेजी प्रशासन ने भूमि नियम लागू किए कि निरंतर जो है राजस्व प्राप्ति के लिए। और दूसरा अगर मैं बात करूं तो झूम खेतीहरों को बसाने के प्रयास में ब्रिटिश बहुत ज्यादा सफल रहे, ये बात सही है। <clears throat> ये बात सही है। आपने देखा होगा कि उन्हें जो है जमीन दे दी, उन्हें जो है टैक्स वसूलने का काम दे दिया और अंग्रेजों से मतलब किसानों से जो है वो टैक्स वसूल रहे हैं, भूस्वामी बना दिए। तो आपने कहा ये वाला तो सही है, यानी कि अगर मैं बात करूं कि झूम खेतीहरों को बसाने के प्रयास में ब्रिटिश बहुत सफल रहे, लेकिन सवाल यह है कि क्या बहुत सफल रहे, क्या बहुत सफल रहे? तो ये बात सही है कि झूम खेतीहरों को बसाने के प्रयास में प्रयास किए, लेकिन वो ज्यादा सफल नहीं रहे। यहां अगर बात करें राज्य के लिए निरंतर रेवेन्यू की प्राप्ति हो, इसके लिए अंग्रेजी प्रशासन ने भूमि से रिलेटेड नियम लागू कर दिए, तो ये बात बिल्कुल सही है। निरंतर हो तो नए नियम उन्होंने तैयार कर दिए, तो इसमें आप कहोगे कि केवल जो है बी सही है, ठीक है। यहां उन्होंने खेत बसाने का प्रयास किया लेकिन वो पूरी तरह से इसमें सफल नहीं रहे, उसके खिलाफ जो है विद्रोह भी हुआ। यहां बात करते हैं राजा राममोहन राय के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है, सही नहीं है ये आपको बताना जरा। 37 की बात करते हैं, बताओ जरा, क्या उन्होंने ब्रह्म सभा नाम से एक सुधारवादी संगठन बनाया 1828 में? क्या बनाया उन्होंने ब्रह्म सभा? पश्चिमी शिक्षा के प्रसार के विरुद्ध नहीं थे भाई, पक्ष में थे, ये गलत हो गया, वो तो समर्थन करते थे बिल्कुल पाश्चात्य शिक्षा का। सती प्रथा के खिलाफ मुहिम छेड़ी, बिल्कुल बात सही है, कानून बना अठारह सौ उनतीस में। महिलाओं के लिए और अधिक स्वतंत्रता और सम्मान के पक्षधर थे, तो ये वाला गलत है, बी वाला गलत है। वो पाश्चात्य शिक्षा के खिलाफ नहीं थे, समर्थक थे, वो समर्थक थे, वो चाहते थे कि पाश्चात्य शिक्षा से जो है वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा मिलेगा, चिंतनशील को बढ़ावा मिलेगा, तर्क को बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, 38 की बात करते हैं, <clears throat> बताओ 38 क्वेश्चन देखो जरा। <clears throat> बताओ जरा, थर्टी एट का आंसर हुआ? कितने बच्चे सही आंसर कर रहे हैं? अभी थर्टी सेवन ही बता रहे हो। थर्टी एट की बात करते हैं। <clears throat> चलो देखते हैं, यहां देखते हैं कि जाति व्यवस्था के विरोध में उठे आंदोलन की प्रतिक्रिया में रूढ़िवादी हिंदू समाज ने सनातन धर्म सभा और ब्राह्मण सभा जैसे संगठन स्थापित किए। बात सही है, बिल्कुल बात सही है। इन संगठनों का मकसद यही था कि हिंदू धर्म में जो है जातीय ऊंच नीच को जो महत्व दिया जाता है उस पर कोई आंच ना आए, और वे साबित करना चाहते थे कि इस बात को जो है धार्मिक ग्रंथों में भी मान्यता मिली हुई है। जी नहीं, धार्मिक ग्रंथों में मान्यता मिली हुई है ये बात सही नहीं है, ये बात गलत है। तो आप कहोगे कि तर्क गलत है कि धार्मिक ग्रंथों में जो है मान्यता मिली हुई है, ये बात जो है सही नहीं है। बल्कि जो निम्न जाति वाले जो है आंदोलन कर रहे थे वो कहते थे, उनमें बहुत सारे ऐसे आंदोलन थे जो कहते हैं कि ये जो हिंदू धार्मिक ग्रंथ है ये कहीं ना कहीं शोषण का आधार बने हुए हैं। तो उच्च जातियों के लोगों ने इस बात को नहीं कहा कि धार्मिक ग्रंथों में भी मान्यता मिली हुई है। तो आप कहोगे कि ए सही है लेकिन आर गलत है, तो उसका सही आंसर क्या होगा? ए सही है लेकिन आर गलत है। <clears throat> ठीक है, तो ए सही है लेकिन आर गलत है, ये बात सही होगी बच्चे। ठीक, <clears throat> चलो नेक्स्ट बात करते हैं। यहां बात करते हैं जो समाज सुधारक थे हरिदास ठाकुर और ईवी रामास्वामी नायकर के विषय में जो है कौन से कथन सत्य हैं? बताओ जरा कौन सा कथन सत्य है दोनों के बारे में अगर मैं बात करूं, बताओ। <clears throat> क्या दोनों ने समाज में जो है भेदभाव का सामना कर रहे जाति समूहों के लिए कार्य किया? ये तो बात सही है, कार्य तो किया। दोनों ब्राह्मणों के उन ग्रंथों के विरुद्ध थे जो जाति प्रथा के समर्थक थे। बताओ जरा क्या ये बात सही है? क्या दोनों जो है उनके खिलाफ थे? बताओ। <clears throat> तो दोनों ब्राह्मणों के उन ग्रंथों के विरुद्ध थे जो जाति प्रथा के जो है समर्थक थे, तो क्या ये बात सही है? बताओ जरा। तो अगर मैं बात करूं वो ईवी रामास्वामी नायकर हो चाहे हरिदास ठाकुर हो, तो दोनों ब्राह्मणों के ग्रंथों के विरुद्ध नहीं थे जो जाति प्रथा के समर्थक थे। तो सबने जो है, इन दोनों ने जो है ब्राह्मणों के उन ग्रंथों के विरुद्ध बात नहीं की। तो आपने कहा कि ए तो सही है लेकिन बी जो है गलत है, तो इसमें जो है सी सही आंसर होगा। चालीस की बात करते हैं, यहां देखो रमाबाई, पंडिता रमाबाई जो संस्कृत की विद्वान मानी जाती है, महिला शिक्षा की योद्धा थी, कभी स्कूल नहीं गई, फिर भी उन्हें जो है पंडित की उपाधि दी गई। बताओ जरा क्यों? कभी स्कूल नहीं गए लेकिन फिर भी उन्हें पंडित की उपाधि दी गई, ऐसा क्या रीजन है? बताओ जरा सही आंसर क्या होगा? <clears throat> बताओ। तो अगर मैं बात करूं, उन्होंने महिला, सबसे बड़ी बात है जो संस्कृत पढ़ना लिखना जानती थी और एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी क्योंकि उनके समय में महिलाओं को इस प्रकार का ज्ञान अर्जित करने की अनुमति नहीं थी। तो सही आंसर क्या होगा? डी सही आंसर होगा, राइट आंसर होगा डी। <clears throat> अगले क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ज्योतिबा राव फूले ने अपनी पुस्तक जो गुलामगिरी है वो निम्नलिखित में से किन्हें समर्पित की है? बताओ जरा। मैंने <clears throat> बताया था कि अमेरिका में जब गृह युद्ध चल रहा था, गृह युद्ध चल रहा था तो उन्हीं को जो है समर्पित की थी उन्होंने। तो देखो जरा कहाँ है अमेरिकन। तो आपने कहा कि उन अमेरिकियों को जिन्होंने गुलामों को मुक्ति दिलाने के लिए अमेरिकी गृह युद्ध में भाग लिया, ज्योतिबा राव फूले ने अपनी जो गुलामगिरी पुस्तक थी वो उन्हीं को जो है समर्पित की थी। तो सही आंसर क्या होगा? तो आपने कहा डी सही आंसर होगा। ठीक है, डी सही आंसर होगा। <clears throat> बताओ जरा। <clears throat> अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ए और बी कथनों पर अठारह सौ चौवन का चार्ल्स वुड का डिस्पैच नियम है, उसके बारे में विचार करना है और सही उत्तर का चयन करना है। देखो, जो वुड का नीति पत्र है वो तर्क देता है कि यूरोपीय शिक्षा से भारतीयों के नैतिक चरित्र का उत्थान होगा। क्या ये बात सही है? क्या उन्होंने ये बात कही थी कि उससे जो है उत्थान होगा? तो इन्होंने कहा ये बात तो बिल्कुल सही कही थी। क्या जो पूरब का साहित्य है वो त्रुटि रहित है? तो त्रुटि रहित नहीं है, ये बात गलत है, वो त्रुटि रहित है। तो आपने कहा कि पूरब का साहित्य जो है त्रुटि रहित था, तो ये बात गलत है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आपने कहा कि सी सही आंसर होगा, यानी कि ए सही है लेकिन दो गलत है। तो ए सही है लेकिन दूसरा जो है गलत है, ये सही। यहां बात करते हैं गुलामगिरी पुस्तक किसने लिखी है, ये आपको पता है किसने लिखी है, तो ज्योतिबा राव फूले ने लिखी है। तो ज्योतिबा राव फूले के द्वारा जो है गुलामगिरी पुस्तक लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बताओ जरा मानव जाति के लिए किसने ये कहा था कि एक जाति एक धर्म और एक ईश्वर का जो है प्रसिद्ध नारा दिया या नाम किसने दिया? बताओ जरा कौन है जिन्होंने ये बात कही, बताइए। <clears throat> बताओ जरा सही आंसर क्या होगा। तो who gave the famous name one race one religion one God, बताओ। तो मानव जाति के लिए एक जाति एक धर्म एक ईश्वर का प्रसिद्ध नारा या नाम किसने दिया था? तो ज्योतिबा राव फूले ने दिया था क्या, बी आर अंबेडकर ने दिया था क्या, ये नारायण गुरु ने दिया था। तो इसका सही आंसर क्या होगा? नारायण गुरु जो है सही आंसर होगा इसका। ठीक है, नारायण गुरु सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अलीगढ़ आंदोलन के प्रारंभ की बात कर रहे हैं। अलीगढ़ आंदोलन का जो प्रारंभ है वो किस वर्ष में हुआ? ये तो 2023 में जो है सीटेट ने क्वेश्चन पूछा है, बताओ जरा। तो अलीगढ़ आंदोलन का प्रारंभ जो है किसने हुआ? अगर मैं अलीगढ़ आंदोलन की बात करूं तो किसके द्वारा शुरुआत की गई थी? सर सैयद अहमद खान के द्वारा शुरुआत की गई थी, सर सैयद अहमद खान।
सर सैयद अहमद खान। ये ये मानते थे कि अगर जो है मुस्लिमों का दोबारा से उत्थान करना है तो केवल और केवल अंग्रेज़ ही कर सकते हैं, तो अंग्रेज़ों के प्रति जो है वफादार बनने की बात कही इन्होंने। और कब किया था? तो 1875 में किया था। ये वही हैं जिन्होंने मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी, जो बाद में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के नाम से जाना गया, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के नाम से। ठीक है, तो 45 का आंसर ए कर रहे हैं कुछ बच्चे जो गलत है, वैसे मैक्सिमम बच्चे सही कर रहे हैं। आर्य समाज की स्थापना, आर्य समाज की अगर मैं बात करूँ तो 1875 में इसकी स्थापना हुई बॉम्बे में, <clears throat> बॉम्बे में। और फिर बाद में 1877 में जो है लाहौर में मुख्यालय बनाया गया, लाहौर में। तो आर्य समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने, ईश्वरचंद विद्यासागर ये वही हैं विडो रीमैरिज एक्ट वाले, स्वामी विवेकानंद इन्होंने रामकृष्ण परमहंस रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। तो इसका आंसर, सही आंसर क्या होगा? तो आपने कहा स्वामी दयानंद सरस्वती, इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। तो आर्य समाज के संस्थापक कौन माने जाते हैं? स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्थापना की थी और 1875 में जो है बॉम्बे में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, मिलाओ मिलाओ, जो भी आपको पता है उससे मिला दो जरा, बताओ। <clears throat> यंग बंगाल, यंग बंगाल आंदोलन भी बोलते हैं इसे, यंग बंग आंदोलन। बताओ जरा, कोई घड़ी साज थे, घड़ी के विक्रेता थे, बाद में वो जो है हिस्ट्री के प्रोफेसर बन गए, हिस्ट्री के टीचर बन गए, तो कौन है जरा वो बताओ। तो आपने कहा यंग बंगाल मूवमेंट, जो भी आपको याद हो सबसे पहले उसे पकड़ लो, जो भी आपको याद हो। मान लो रामकृष्ण मिशन पता है या जो भी आपको पता। तो अगर मैं यहाँ बात करूँ, आपने कहा कि यंग बंगाल आंदोलन है, तो यंग बंगाल आंदोलन में हेनरी विवियन डेरोजियो आते हैं। तो हेनरी विवियन डेरोजियो यानी कि पहले में चौथा, ये मिल गया, लो कुछ करना ही नहीं है, पहले में चौथा। रामकृष्ण मिशन स्वामी दयानंद सॉरी स्वामी विवेकानंद है, अलीगढ़ आंदोलन सर सैयद अहमद खान है, रामकृष्ण स्वामी विवेकानंद है, और स्वाभिमान आंदोलन रामास्वामी नायकर पेरियार हैं। तो पेरियार इसका सही आंसर होगा। तो क्या हो गया? तो जिसे ये पता था कि यंग बंगाल आंदोलन हेनरी विवियन डेरोजियो हैं, ये बंगाल के वही हैं जो घड़ी साज थे, घड़ी के विक्रेता थे और बाद में हिस्ट्री के प्रोफेसर बने। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? तो आपने कहा 47 का डी। बेगम रुकैया सखावत हुसैन, कौन सी लिखी थी इन्होंने? सुल्ताना का स्वप्न। तो सुल्ताना का स्वप्न पुस्तक लिखी थी इन्होंने, याद है ना? लेडी लैंड की बात की थी इन्होंने, सुल्ताना का स्वप्न, ड्रीम ऑफ सुल्ताना। और किस भाषा में लिखी थी? इंग्लिश में लिखी थी या इंग्लिश में? और इसमें किस की बात की थी? लेडी लैंड की बात की थी, लेडी लैंड की। और उनकी शिक्षा की बात ये करते हैं। तो कहाँ स्थापना की थी उन्होंने, बताओ जरा। मुस्लिम लड़कियों के लिए जो है विद्यालय शुरू कराए इन्होंने। तो आपने कहा कि बंगाल और बिहार में करवाए थे, तो बंगाल और बिहार का मतलब कहाँ है? पटना और कलकत्ता में करवाए। तो 48 का सही आंसर क्या हुआ? तो पटना और कलकत्ता में कराए इन्होंने। ठीक है, तो रुकैया सखावत बेगम हुसैन याद है ना आपको? सुल्ताना का स्वप्न इन्होंने पुस्तक लिखी थी इंग्लिश में और उसमें लेडी लैंड की बात की थी इन्होंने। और पटना और कलकत्ता में जो है मुस्लिम लड़कियों के लिए स्कूल बनवाए।
निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक द्वारा निम्न जाति की दमनात्मक स्थिति को पहली बार अमेरिका में काले दासों की स्थिति के समरूप जो है देखा? बताओ जरा, कौन है इनमें से जिसने जो निम्न जाति के व्यक्ति थे भारत में कहा कि उनका ऐसे ही दमन होता है जैसे अमेरिका में जो है काले दासों का होता है? तो कौन व्यक्ति है बताओ जरा। तो राजा राममोहन राय ने किया था क्या? ज्योतिबा फूले राव ने, हेनरी विवियन डेरोजियो ने, भीमराव अंबेडकर जी की बात है। तो भीमराव अंबेडकर ने जो है किया था। तो भीमराव अंबेडकर ने यह कहा कि जैसे अमेरिका में काले दासों की स्थिति है वैसे ही भारत में निम्न जाति के लोगों की स्थिति है, उसी तरह से उनका शोषण और दमन होता है। बताओ अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं जरा। इंडियन नेशनल कांग्रेस की एस्टेब्लिशमेंट के संदर्भ में स्टेटमेंट ए है और रीजन जो है आर पढ़ें और सही उत्तर का चयन करें। बताओ जरा सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना। बताओ। <clears throat> अठारह में देश भर के रिप्रेजेंटेटिव ने बंबई में एक सभा करके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की। क्या ये बात सही है? सही है, ये तो बात सही है। बस संस्थापक जो है एओ ह्यूम माने जाते हैं, वो बात सही है। जो सेवानिवृत्त ब्रिटिश अफसर एओ ह्यूम ने विभिन्न क्षेत्रों के भारतीयों को साथ लाकर कांग्रेस बनाने में अहम भूमिका, सही तो दोनों हैं, दोनों सही हैं, और दोनों के बारे में एक ही स्टेटमेंट के बारे में दो जानकारी दी जा रही है कि अठारह में बंबई में सभा करके राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई, और दूसरी जानकारी है कि एओ ह्यूम ने विभिन्न क्षेत्रों के भारतीयों को साथ लाकर कांग्रेस में अहम भूमिका निभाई। तो सही ये भी है और सही ये भी है, लेकिन ये इसकी एक्सप्लेनेशन नहीं करते कि भाई बंबई में ही सभा करके क्यों किया, ऐसा कुछ नहीं बताते ये। तो इसका मतलब दोनों सही है लेकिन व्याख्या नहीं करता। तो आपने कहा व्याख्या नहीं करता, ये बात सही है, तो इसका सही आंसर होगा ए। ठीक है, ये असर्शन और रीजनिंग के बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आजकल सीटेट बड़े क्वेश्चन पूछती है इस तरह से। आपको पता है कि एसएसटी का सबसे डाउन रिजल्ट जाता है, सबसे कम रिजल्ट आता है, क्योंकि बच्चे एक तो उस लेवल का पढ़ते नहीं है जिस लेवल से कंटेंट पढ़ना चाहिए, और कई बार एनसीईआरटी पढ़ाने में भी हम मेन मेन पॉइंट जो है याद कर लेते हैं, उससे कुछ नहीं होता। एनसीईआरटी पता नहीं कौन सी लाइन उठा के स्टेटमेंट बना देते हैं सीटेट वाले, तो बहुत ही गंदा पेपर बनाते हैं एसएसटी का। बताओ जरा, निम्नलिखित में से किसने गांधी महाराज की जय का नारा दिया? बताओ जरा, गांधी महाराज की जय का नारा दिया कौन व्यक्ति थे वो बताओ। <clears throat> बताओ। तो गांधी महाराज की जय का नारा दिया तो मिल मालिकों ने दिया, मिल मजदूरों ने दिया, चाय बागान मजदूरों ने दिया, नील की खेती करने वाले मजदूरों ने दिया या किसानों ने दिया? बताओ जरा। <clears throat> तो अगर यहां अगर मैं इसमें बात करूं तो गांधी महाराज की जय का जो नारा दिया वो मिल मजदूरों ने दिया, शायद 1928 के आसपास दिया, शायद 1928 के आसपास दिया, ठीक है, 1928 में शायद दिया। <clears throat> यहां देखो, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे? पहले भारतीय गवर्नर जनरल और अंतिम गवर्नर जनरल भी थे अंग्रेजों के। तो अगर मैं बात करूं, जवाहरलाल नेहरू थे? नहीं थे। क्या सरदार वल्लभ भाई पटेल थे? नहीं थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे? नहीं थे। सी राजगोपालाचारी थे। तो सी राजगोपालाचारी को लॉर्ड माउंटबेटन के बाद जो पहला भारतीय गवर्नर जनरल बनाया गया वो सी राजगोपालाचारी को बनाया गया और एक तरह से ये अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए अंतिम गवर्नर जनरल भी थे। इसके बाद ये पद खत्म हो गया था, राष्ट्रपति का पद बन गया था। जो औपनिवेशिक शिक्षा पर गांधी जी के विचारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? बताओ जरा। जो कॉलोनियल एजुकेशन थी, जो अंग्रेजों के द्वारा शिक्षा लागू की जा रही थी, उसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट जो है गलत है, ये आपको बताना है। बताओ, गलत छांटना है। देखो, अंग्रेजी शिक्षा के पढ़ने और लिखने की अपेक्षा जो है मौखिक ज्ञान पर अधिक बल दिया। क्या ये बात सही है? क्या गांधी जी ने मौखिक ज्ञान पर बल दिया, ये बात सही है क्या? बताओ जरा। आगे बढ़ते हैं, पहले आगे बढ़ लेते हैं। अंग्रेजी में दी जा रही शिक्षा ने भारतीयों और अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया, ये बात तो सही है, ये तो सही है। ये गांधी जी कहते थे कि अंग्रेजों के द्वारा जो शिक्षा दी जा रही है वो अपने परिवेश से काट रही है। जो कॉलोनियल एजुकेशन है ने भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता की भावना पैदा कर दी, ये भी बात सही है, ये भी बात सही है। जो वेस्टर्न एजुकेशन है उसमें जीवन के अनुभव और व्यवहारिक ज्ञान की अपेक्षा पाठ्य पुस्तकों पर अधिक बल दिया गया, ये भी सही है। तो जो गलत है वो यही है कि मौखिक ज्ञान पर उन्होंने अधिक बल दिया, ये बात गलत है। वो स्वदेशी शिक्षा की बात करते हैं, वो स्वदेशी भाषा में शिक्षा दिए जाने की बात करते हैं, तो पहले वाला गलत है, पहला आंसर जो है गलत है। तो 53 का कितने ऑप्शन सही कर रहे हैं? चलो <clears throat> बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां देखो, 1905 में आपको पता है कि बंगाल में स्वदेशी आंदोलन सबसे सशक्त था। किस क्षेत्र में इस आंदोलन को वंदे मातरम आंदोलन के रूप में जाना गया? 1905 में जो बंगाल में स्वदेशी आंदोलन चला वो बंगाल विभाजन के कारण चला। बंगाल विभाजन की बात करें तो वहां चला बच्चों, ठीक। तो 1905 में अगर मैं बात करूं तो बंगाल का विभाजन कर दिया, और बंगाल का विभाजन करने वाले के जो है कौन थे? तो आपने कहा बंगाल विभाजन जो हुआ वो कर्जन के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? कर्जन के द्वारा किया गया। और बंगाल विभाजन के कारण ही एक कलकत्ता के टाउन हॉल में एक बैठक हुई थी और उसमें पहली बार जो है स्वदेशी आंदोलन की बात की गई। हालांकि कृष्ण कुमार मित्र की एक संजीवनी पत्रिका थी, उसमें पहली बार जो है स्वदेशी का और बहिष्कार के जो है प्रस्ताव सुझाए गए। तो ये जो वंदे मातरम आंदोलन के रूप में चला ना, ये आंध्र प्रदेश में चला। ये जो टीचिंग एग्जाम होता है ना बिहार का बीपीएससी, उसने ये क्वेश्चन पूछा है आंध्र प्रदेश। तो सही आंसर क्या होगा? स्वदेशी आंदोलन वंदे मातरम आंदोलन के रूप में आंध्र प्रदेश में जाना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ जरा, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
निम्नलिखित में एक स्टेटमेंट है और एक रीजन है, सही विकल्प बताना, बताओ जरा सही आंसर क्या होगा पचपन का अगर मैं बात करूं तो। उन्होंने कहा कि नमक के प्रोडक्शन और जो बिक्री पर जो है राज्य का एकाधिकार था, बिल्कुल बात सही है। जब उनकी मोनोपोली थी राज्य की, तभी तो गांधी जी ये कह रहे थे कि भाई नमक तो हर व्यक्ति की जरूरत है यार, हर व्यक्ति को अपनी जरूरत के अनुसार नमक बनाने का अधिकार दिया जाए। मोनोपोली किसमें है इसमें अंग्रेजों की, तो मोनोपोली थी, ये बात सही है, एक अधिकार था। अब महात्मा गांधी ने इस नियम को तोड़ा क्योंकि नमक पर टैक्स वसूलना पाप है और ये भोजन का बुनियादी हिस्सा है, बिल्कुल बात सही है। तो अब आप पढ़ो, नमक के उत्पादन और बिक्री पर राज्य का एकाधिकार था, इसीलिए गांधी जी ने इस नियम को तोड़ा क्योंकि नमक पर टैक्स वसूलना पाप है। तो अब ने कहा कि सही व्याख्या करता है, ए आर दोनों सही है और उसकी सही व्याख्या करता है, तो सही आंसर होगा ए फॉर एप्पल। ठीक है, ए फॉर एप्पल जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां देखो, निम्न कथनों को पढ़ना है और उपरोक्त कथन जो है किसका उदाहरण है, मतलब यहां बता रहे हैं। 56 का आंसर बताना, बताओ जरा। <clears throat> देखो, समय समय पर भारतीय जो है स्वतंत्रता सेनानियों ने निरंकुश ब्रिटिश कानून, निरंकुश ब्रिटिश कानूनों का मतलब जिन पर कोई रोक टोक नहीं थी, कोई अंकुश नहीं था, के विरुद्ध प्रदर्शन किया। चलो बात सही है। मणिपुर में जो है विवादास्पद कानून के विरोध में इरोम शर्मिला आमरण अनशन पर चली गई, ये भी बात सही है, इरोम शर्मिला जो है आमरण अनशन पर चली गई। तो ये जो उपरोक्त कथन है ये किस चीज का उदाहरण है, ये हमसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। कानून बनाने में लोगों की भूमिका, अगर विरोध कर रहे हैं तो भूमिका कहीं की, अभी शासन में लोगों की भूमिका, कहीं में शासन की भूमिका, जब उन्हें विरोध करना पड़ रहा, कानून उनके अनुसार नहीं बनाए जा रहे। दमनकारी कानूनों के विरुद्ध लोगों के प्रदर्शन की, मतलब दमनकारी कानूनों के खिलाफ लोग प्रदर्शन कर सके, उसका उदाहरण है ये। चलो ये भी सही है अब तक, आगे देख लेते हैं। मीडिया का ध्यान आकर्षित करने के लिए लोगों के प्रदर्शन, तो इसमें सही आंसर होगा सी, कि दमनकारी कानून है, उनके जो है सुविधाओं के अनुसार नहीं है, उनके प्रॉफिट का नहीं है, उनकी समानता और अधिकार की बात नहीं है, इसलिए वो उसके विरुद्ध प्रदर्शन कर रहे हैं। तो सी सही आंसर बन रहा है। कितने बच्चे कर रहे हैं सही आंसर? चलो तो सी सही आंसर बनता है, वेरी गुड। आगे बढ़ो, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और उपयुक्त विकल्प को जो है चुनें। बताओ जरा, उपयुक्त विकल्प को चुनना है आपको। 57 की हम बात करते हैं, ठीक। चलो यहां देखो, पाकिस्तान की अपनी मांग मंगवाने के लिए मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था, डायरेक्ट एक्शन डे मनाया था, डीएडी, डायरेक्ट एक्शन डे। ये बात सही है कि 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाने की घोषणा कर दी कि भाई अब लड़कर लेंगे पाकिस्तान, अब नहीं मानेंगे।
जो कैबिनेट मिशन आया था, कैबिनेट मिशन कब आया था? 1946 में आया था, 1946 में। स्वतंत्र भारत के लिए एक उपयुक्त राजनीतिक बंदोबस्त करने में जो कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों को स्वीकार्य हो सुझाने में सफल रहा। गलत है, ये सफल नहीं रहा, मुस्लिम लीग ने मना कर दिया क्योंकि कैबिनेट मिशन ने जो है पाकिस्तान की बात नहीं मानी, उसने विभाजन की बात नहीं की थी। तो कैबिनेट मिशन ने तो केवल संविधान बनाने की बात की गई थी भारत के लिए, तो मुस्लिम लीग ने इसे अस्वीकार कर दिया था, कहा कि हमने तो पाकिस्तान चाहिए, हमें पाकिस्तान से कम कुछ भी चाहिए ही नहीं। तो ये बात गलत है, वो सफल नहीं रहा मुस्लिम लीग को मनाने में। तो आपने कहा ए सही है लेकिन बी गलत है, ए सही है लेकिन बी गलत है, तो सही आंसर क्या होगा? सी सही आंसर होगा बच्चों। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां देखो, पढ़ो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन 58 की बात करते हैं। तो 58 की अगर मैं बात करूं कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महिलाओं की सहभागिता के संदर्भ में कथन ए और कथन बी पर जो है विचार करना है। अच्छा, मतलब जो हमारा फ्रीडम मूवमेंट है, देश की आज़ादी के लिए जो वुमेन पार्टिसिपेशन है, वुमेन पार्टिसिपेशन है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में, तो उससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, वो आपको स्टेटमेंट बताने हैं कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। देखते हैं भाई। बड़ी संख्या में महिलाओं ने महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए सविनय अवज्ञा आंदोलन में हिस्सा लिया, बिल्कुल बात सही है, सविनय अवज्ञा आंदोलन में हिस्सा लिया, बात सही है। आप देखो जब वो दांडी मार्च कर रहे थे तो सरोजनी नायडू के नेतृत्व में बहुत सारी महिलाएं उनसे आकर मिली थी। फिर वो धरसना नामक गोदाम पर जो है हुआ था जो धरना प्रदर्शन, वहां देखो कितनी सारी महिलाएं थी। तो ये तो सही है, पहले वाला सही है। दोनों अंग्रेजी अधिकारियों और राष्ट्रवादी भारतीयों ने यह महसूस किया कि आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी ने राष्ट्रीय आंदोलन को बहुत ताकत दी है। बात बिल्कुल सही है, अगर महिलाओं की भी भागीदारी बढ़ेगी तो राष्ट्रीय आंदोलन तो मजबूत होंगे, तो ये बात सही है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, आपने कहा इसका आंसर होगा सी, सी सही आंसर होगा बच्चों। ठीक है, तो दोनों स्टेटमेंट सही है, सी सही आंसर है। चलो वेरी गुड बालको। 12 मार्च 1930 की कौन सी डेट बता रहे हैं एक बच्चे, ये कौन सी डेट बता रहे हैं 1930? यहां बात करते हैं शक्ति के पुराने केंद्रों जैसे 19वीं शताब्दी में सूरत धीरे धीरे खत्म होती जा रही है क्योंकि इसके कंपटीशन में बंबई बढ़ता जा रहा, बंबई बढ़ता जा रहा, और प्रशासन के नए केंद्र के पैदा होने को डैश के रूप में व्याख्यात किया जाता है। बताओ जरा किस रूप में कहा जाता है, बताओ। <clears throat> तो अगर शक्ति का जो पुराना केंद्र था जो सूरत हुआ करता था वो अब धीरे धीरे जो है डिक्लाइन की तरफ जा रहा है और प्रशासन के नए केंद्र जो है पैदा हो रहे हैं, तो किस रूप में जो है व्याख्यात किया जा रहा है? क्या यहाँ विऔद्योगिकरण हो रहा, क्या यहाँ विशहरीकरण हो रहा, विकेंद्रीयकरण हो रहा, या वी आइडेंटिफिकेशन हो रहा, डिस आइडेंटिफिकेशन हो रहा? तो अगर मैं बात करूं तो क्या हो रहा, तो आप कह रहे हो कि ये जो है शक्ति का पुराना केंद्र जो है ये हटता जा रहा, तो इसका मतलब ये विशहरीकरण हो रहा। तो इसका सही जो आंसर माना जाता है वो विशहरीकरण माना जाता है बच्चों, ठीक है। तो अगर किसी क्षेत्र में नगरों के विस्तार में जो है कमी दिखाई दे, नगरों के क्षेत्र में विस्तार में कमी दिखाई दे, तो उसे बोलते हैं विशहरीकरण। विऔद्योगिकरण का मतलब है उसकी इंडस्ट्री जो है खत्म होना धीरे धीरे। सेंट्रलाइजेशन एक अलग चीज होती है, उसमें शक्तियों का बंटवारा होता है, शक्तियों का विभाजन होता है, तो इसका सही आंसर होगा विशहरीकरण। यहां बात करते हैं, यहां देखो, मध्यम मार्गी भारतीय नेता 19वीं सदी में किन किन तरीकों से अपना राष्ट्रीय सरोकार प्रकट करते थे। मध्यम मार्गी की हम बात कर रहे हैं, ये नरम दल वाले हैं, नरम दल वाले, ठीक है, ये नरम दल वाले हैं। In what way did centrist Indian leader express their national concern in the nineteen century? बताओ जरा, तो मध्यम मार्गीय जो नेता थे वो किस रूप में आपको दिखाई देते हैं, बताओ क्या चाहते हैं वो? तो आपने कहा कि सरकार और स्वराज के लिए संघर्ष करना चाहते हैं, वो प्रदर्शन करना चाहते हैं, है जी। तो अगर मैं बात करूं प्रदर्शन और स्वराज के लिए संघर्ष करना चाहते हैं, भाई संघर्ष तो गरम दल वालों का काम था। सरकार में अधिक भागीदारी की मांग कर रहे हैं, ये सही है। प्रशासन को भारतीयकरण करना चाह रहे हैं, ये सही है। तो संघर्ष तो कौन चाह रहे हैं, संघर्ष तो गरम दल वाले चाहते हैं, गरम दल वाले, ठीक। तो इसे छोड़ दो, बाकी दोनों सही है। तो बी और सी दोनों सही है, यानी कि इसका आंसर होगा ये आंसर, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा, तो आपने कहा बी वाला जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहां देखो <clears throat> क्वेश्चन नंबर 61 की बात करते हैं। तो ये कह रहा है कि किन तरीकों से जो अमूर्त परिवर्तनवादी नेताओं ने 19वीं सदी में किन किन तरीकों से राष्ट्रीय सरोकार जो है प्रकट किए, बताओ जरा। 19वीं सदी में किन किन तरीकों से जो है राष्ट्रीय सरोकार प्रकट किए, अगर हम बात करें तो इसका आंसर पूछ रहा। <clears throat> तो इन्होंने क्या कहा, बड़ी बड़ी सभाएं की, प्रदर्शनों का आयोजन किया, स्वराज के लिए संघर्ष किया, सही है। अंग्रेजों को भारतीयों की स्वतंत्रता की भावना से अवगत कराना और आदर देने के लिए उन पर दबाव बनाना, आदर देने के लिए विधानमंडलों में अधिक प्रतिनिधित्व मांग करना, तो इसका सही आंसर जो है वो होगा ए बच्चे। तो 19वीं सदी की अगर मैं बात करूं, 19वीं सदी में जो है तो आपने कहा ये सही है कि सभा करते थे, प्रदर्शन करते थे, <clears throat> स्वराज के लिए जो है संघर्ष करते थे, तो इसका सही आंसर बनना चाहिए ए वाला, ए सही आंसर होना चाहिए, ठीक है, क्लियर। तो इसका सही आंसर बनना चाहिए ए।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा। विविधता, डाइवर्सिटी का क्वेश्चन आ गया पॉलिटी का। तो अधिगमकर्ताओं के बीच जो सामाजिक सांस्कृतिक विविधता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। बताओ जरा, सही विकल्प का चयन करना आपको, बताओ जरा <clears throat> क्या सही आंसर होगा। तो ये कह रहे हैं कि अधिगमकर्ताओं के बीच जो विविधता है, डाइवर्सिटी है, वो केवल उनकी सामाजिक स्थितियां या सांस्कृतिक पृष्ठभूमियों में नहीं है, परंतु उनकी अधिगम शैलियों, आकांक्षाओं और मनोवृत्ति में भी है। यानी कि विविधता का जो क्षेत्र है वो बड़ा है, वो केवल सामाजिक स्थिति या सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को शामिल नहीं करता, बल्कि जितनी भी उनकी अधिगम शैलियां हैं, आकांक्षाएं हैं, मनोवृत्ति, सबको शामिल करता है। ये बात सही है। एक समुदाय में व्याप्त जो विविधता को संदेह भरी नजरों से देखना चाहिए, गलत बात है। संदेह भरी नजरों से क्यों देखना चाहिए डाइवर्सिटी को? नकारात्मक रूप से प्रभावित नहीं करता ये, तो ये बात गलत है। तो आपने कहा ए सही है लेकिन आर गलत है, तो सी आंसर होगा। ए सही है लेकिन आर गलत है। तो डाइवर्सिटी को जो है संदेह की नजर से नहीं देखा जाता, वो नकारात्मक रूप से प्रभावित नहीं करता अधिगम को। ठीक है, तो आपने कहा सी सही आंसर होगा, तो सही आंसर क्या होगा? सी होगा। बताओ जरा, निम्नलिखित में से क्या जो है डाइवर्सिटी का एक उदाहरण जो है नहीं माना जा सकता? बताओ जरा, कौन सा जो है डाइवर्सिटी का उदाहरण नहीं माना जा सकता, ये आपको बताना है। बताओ, क्या बहुभाषी समाज, अगर बहुत सारी भाषाएं हैं तो वो डाइवर्सिटी का उदाहरण है? बिल्कुल सही है। अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं, आपने कहा डाइवर्सिटी है। अलग अलग संस्कृतियां हैं, धर्म, तो आप कहोगे डाइवर्सिटी है, लेकिन जो जाति व्यवस्था है वो डाइवर्सिटी नहीं माना जाता। तो बी आंसर होगा, ये डाइवर्सिटी का एग्जाम्पल नहीं माना जा सकता जाति व्यवस्था को। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं कि निम्नलिखित में से क्या विविधता का एक उदाहरण जो है नहीं है। तो ये तो हमारा हो गया ना क्वेश्चन, अभी ये रिपीट हो गया क्वेश्चन शायद, है ना, ये रिपीट हो गया ना, हाँ रिपीट हो गया ये क्वेश्चन। तो आपने कहा बहुभाषी समाज भी है, धार्मिक बहुलवाद भी है, तो जाति व्यवस्था, ये रिपीट हो गया हमारा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बताओ 65 की बात करते हैं जरा। <clears throat> बताओ, तो ये कह रहा है कि भारत का वर्णन करने के लिए किसी व्यक्ति ने कहा था विविधता में एकता, तो विविधता में एकता किसने कही थी? बताओ जरा, यूनिटी इन डाइवर्सिटी तो किसने कहा था? देश के जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने ये बात कही थी, महात्मा गांधी ने कही थी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने कही थी, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो है विविधता में एकता की बात कही थी। तो विविधता में एकता की बात किसने की थी? तो आपने कहा पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कही गई थी बच्चों। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, किसी क्षेत्र की जो डाइवर्सिटी है को ऐतिहासिक और भौगोलिक कारक जो है प्रभावित करते हैं, सही बात है। इस कथन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा युग्म जो है असंगत है, कौन सा युग्म असंगत है? देखो अगर मैं बात करूं जोधपुर और जैसलमेर आसपास के ही क्षेत्र हैं, ग्वालियर और झांसी आसपास के ही क्षेत्र हैं, दार्जिलिंग और कालिम्पोंग, तो लाहौर और लखनऊ जो है इसका सही आंसर होगा, क्योंकि वो कह रहा है कि विविधता को ऐतिहासिक और भौगोलिक कारक प्रभावित करते हैं, तो लाहौर कहाँ और लखनऊ कहाँ, तो कौन सा युग्म जो है असंगत है? तो आपने कहा सी वाला सही आंसर है। तो जोधपुर और जैसलमेर भी आसपास ही आपको दिखाई देंगे, ग्वालियर और झांसी भी आसपास दिखाई देंगे, दार्जिलिंग और कालिम्पोंग भी आपको आसपास दिखाई देंगे, लेकिन लाहौर और लखनऊ जो है इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो 66 का आंसर सारे बच्चे सही कर रहे हैं ना। यहां बात करो जरा, अगर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, लोकतांत्रिक सरकार का जो आधारभूत सूचक है उसका होना या लागू करना क्या शो करता है, बताओ जरा। आधारभूत सरकार की हम बात करें तो अगर हम कह रहे हैं कि एक लोकतांत्रिक सरकार का आधारभूत सूचक है का होना या लागू होना, तो किस चीज का होना जो है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है, डेमोक्रेटिक सरकार की बात करता है। बताओ जरा क्या आंसर होगा सही, <clears throat> बताओ। तो एक लोकतांत्रिक सरकार का आधारभूत सूचक क्या है? क्या प्रतिनिधित्व की आनुपातिक व्यवस्था है? ऐसा तो है नहीं, हमारे लोकसभा का चुनाव तो डायरेक्ट होता है। ये जो ये है ना सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, जिसे आप आर्टिकल 326 कहते हो, 326, ये आप कहोगे कि बेसिक जो है इंडिकेटर है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का, और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का बेसिक इंडक्टर जो माना जाता है इंडिकेटर, वो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार माना जाता है कि यानी कि जो 18 प्लस के हैं और जिनकी वोट बनी हुई है उन सभी को, किसी भी जाति का, किसी भी धर्म का, किसी भी वर्ग का, किसी भी क्षेत्र का हो, सभी को मतदान का जो है अधिकार मिला हुआ है। तो आंसर जो है बी सही आंसर होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोकतंत्र में चुनावों के संबंध में निम्नलिखित दो कथनों पर विचार कीजिए और आपको यह बताना है कि उनमें सही विकल्प कौन सा है। तो सही विकल्प कौन सा है ये आपको बताना है। ठीक है, बताओ जरा। अगर मैं बात करूं प्रतिनिधित्व लोकतंत्र में, देखो हमारे यहां ऐसे ही होता है, हमारे यहां जो है प्रतिनिधियों के माध्यम से जनता जो है लोकतंत्र में शामिल होती है। हम तो डायरेक्ट संसद में नहीं जाते ना कानून बनाने, हम अपने प्रतिनिधि चुनकर भेजते हैं। हर क्षेत्र से जो है हम सांसद जिताकर भेजते हैं, देश में, राज्य में विधायक जिताकर भेजते हैं, वो विधानमंडल में बैठकर काम करते हैं, देश के लिए कानून जो है संसद बनाती है। तो उन्होंने कहा कि प्रतिनिधित्व लोकतंत्र में लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनकर अप्रत्यक्ष रूप से जो है भाग लेते हैं और प्रतिनिधि पूरे देश के लिए कानून और नियम बनाते हैं। तो पहले वाला तो सही है भाई।
सरकारें जो है नियमित चुनाव द्वारा बदली जा सकती हैं, बिल्कुल बात सही है। तो आपने कहा दोनों सही है, तो दोनों सही का मतलब ए वाला सही है, तो इसका आंसर क्या होगा? ए सही है। ये भी बात सही है कि अप्रत्यक्ष रूप से हम जो है शासन में भागीदारी करते हैं अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से, और ये भी बात सही है कि सरकारें जो है रेगुलर चुनाव के द्वारा बदली जा सकती हैं। बिल्कुल, हर पाँच साल पे जो है चुनाव होते हैं, अगर सरकार अच्छा काम नहीं कर रही हो, आपके जो है हित को नहीं साध रही हो, तो आप उसे बदल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, 69 बात करते हैं, विपक्ष की बात करते हैं जरा। तो आपने कहा कि विपक्ष जो है किस प्रकार सरकार को जवाबदेही को सुनिश्चित करता है। भाई विपक्ष का मजबूत होना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है विपक्ष को मजबूत होना, क्योंकि विपक्ष जो है एक तरह से सरकार को कंट्रोल करने का काम करता है, उसे रेस्पॉन्सिबल बनाता है, उसे जो है जवाबदेही बनाता है। तो उन्होंने कहा कि सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों को रचनात्मक आलोचना द्वारा, बिल्कुल बात सही है, बिल्कुल सही है। जनमानस को जो है राय को व्यक्त करके, ये भी बात सही है, जनमानस की राय को व्यक्त करके। सत्ताधारी दल को निरंकुशताओं पर रोक लगाकर, ये भी सही है। संसद में बाधाएं डालकर, ये गलत है, संसद में बाधाएं नहीं डालते हैं। तो इसका आंसर जो है होना चाहिए वो ए वाला होना चाहिए। क्या आंसर होना चाहिए? ए होना चाहिए कि सरकार की नीतियों की जो है आलोचना भी करे, उसे भी जो है सरकार को जवाबदेही बनाएगा। जनमानस की जो है राय को शो करे, ये भी सही है। सत्ताधारी जो दल है उसकी निरंकुशताओं पर रोक लगाने में मदद करे, ये भी सही है, लेकिन संसद में बाधा डालकर नहीं, तो ए वाला जो है सही आंसर होगा। ठीक है, सही कर रहे हो ना 69 का ए वाला, बिल्कुल बहुत बढ़िया, वेरी गुड। यहां चलो, लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताओं की जो है पहचान कीजिए कि लोकतंत्र की प्रमुख जो है विशेषताएं क्या हैं। तो आपने कहा कि संघर्ष का शांतिपूर्ण समाधान प्रमुख विशेषता कह रहा, लोकतंत्र में सबसे बड़ी जरूरी क्या है। ये तो बात सही है कि लोकतंत्र में संघर्ष का शांतिपूर्ण समाधान होता है, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन यहां वो कह रहा कि सबसे प्रमुख विशेषता क्या है। तो मैंने बताया था न्याय भी होना चाहिए, ये भी बात सही है, आरक्षण भी सही है, लोकतंत्र में सभी को आगे बढ़ने का मौका मिले, लेकिन ये जो इक्वेलिटी है ना, समानता, ये अगर इक्वेलिटी आ गई तो सारी चीज आ गई, समानता आ गई ना लोकतंत्र में तो सब कुछ आ गई। तो लोकतंत्र की मुख्य विशेषता जो है इक्वेलिटी मानी जाती है, यानी कि समानता मानी जाती है। तो सही आंसर क्या होगा? समानता सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन से कारण जो है ग्रामीण जीविकोपार्जन को असुरक्षित, याद रखना असुरक्षित बनाते हैं, इनसिक्योर बनाते हैं। तो कौन सा जो है ऐसा है इनमें जो इनसिक्योर बनाता है, बताओ जरा।
सिंचाई के लिए मानसून पर निर्भर होना, क्या ये इनसिक्योर नहीं बनाते? अगर हम सिंचाई के लिए, अपनी खेती की सिंचाई के लिए मानसून पर निर्भर हैं तो क्या ये जीविका को इनसिक्योर नहीं करता, असुरक्षित नहीं करता? तो आपने कहा बिल्कुल सही है। उत्पादन को ग्रामीण जो है सहकारिताओं में बेचना, सहकारिताओं में बेचना, ये भी जो है इनसिक्योर करता है सहकारिताओं में। कीट हमले में फसलों का जो है नष्ट हो जाना, ये भी बात सही है। साहूकारों से जो है कर्ज उठाना, क्या साहूकारों से कर्ज उठाना ये जो है असुरक्षित करता है? तो ये नहीं करता। तो अगर मैं बात करूं जो ग्रामीण जीविकोपार्जन को असुरक्षित बनाते हैं, वो पहले वाले तीन अगर मैं बात करूं तो वो सही आंसर होने चाहिए। तो आपने कहा ए बी और सी, सही आंसर होगा ए बी और सी, ठीक है, ये सही आंसर होगा। <clears throat> क्या नहीं, थोड़ा सा, हाँ इसमें जो है एक चीज में थोड़ा सा गलत डिस्कस कर गया, हाँ सहकारिताओं में बेचना, ये जो है सिक्योर नहीं करता, मैं थोड़ा सा इसमें गलत बता गया। ये जो बी वाला है ना, बी वाला इसका अच्छा जो आंसर, ये उत्पादन को जो है ग्रामीण सहकारिताओं में जो बेचने की बात कर रहा है, उत्पादों को ग्रामीण सहकारिताओं में बेचना, ये सुरक मतलब असुरक्षित नहीं बनाता, ये सुरक्षित बनाता है, ये सुरक्षित बनाता है, ये बात सही है। और साहूकारों से कर्ज उठाना जो है ये इनसिक्योर बनाता है। तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए ना, तो आपने कहा ये जो है गलत है, ये इनसिक्योर नहीं बनाता, सिक्योर बनाता है। और बाकी तीन जो, तो इसका सही आंसर जो होना चाहिए वो ये होना चाहिए बी सी और डी, ये सही आंसर होना चाहिए। मैं इसमें थोड़ा सा जो है कंफ्यूज हो गया, सहकारिता में नहीं होना, सहकारिताओं में जो है उत्पादन को बेचना अगर वो सुरक्षित करता है ना कि इनसिक्योर करता है। तो इसका सही आंसर क्या है, बी सही आंसर होगा इसका, ठीक है, बी सही आंसर होगा। इकहत्तर का जो ए बच्चे कर रहे हैं वो मेरी गलती से जो है शायद कर रहे हैं तो वो गलत होगा। इसका सही आंसर ये होगा, सिंचाई के लिए मानसून पर निर्भर है, इससे भी असुरक्षा का माहौल है। कीट हमले में फसल नष्ट हो जाती है, असुरक्षा का माहौल है। साहूकार से कर्ज उठा रहे हैं वो भी इनसिक्योर करता है। लेकिन अगर सहकारिताओं में जो है हम अपने उत्पादों को बेच रहे हैं तो वो हमें सुरक्षित बनाता है ना कि असुरक्षित। तो बी सी डी सही है इसका। अब चलते हैं, बताओ जरा कौन सा क्षेत्र भारत में सबसे ज्यादा रोजगार प्रदान करता है, बताना जरा। प्राथमिक क्षेत्र है, द्वितीयक क्षेत्र है, तृतीयक क्षेत्र है। अगर मैं प्राथमिक की बात करूं तो इसे हम क्या बोलते हैं, कृषि क्षेत्र बोलते हैं, एग्रीकल्चर। तृतीयक की बात मैं करूं तो इसे सर्विस सेक्टर बोलते हैं, सेवा क्षेत्र बोलते हैं। और द्वितीयक की मैं बात करूं तो इसे उद्योग बोलते हैं। तो बताओ जरा सबसे ज्यादा जो है रोजगार कौन सा क्षेत्र प्रदान करता है, बताओ। <clears throat> बताओ। तो सबसे ज्यादा अगर रोजगार की मैं बात करूं, सबसे ज्यादा रोजगार तो कौन सा क्षेत्र प्रदान करता है? तृतीयक क्षेत्र, सेवा क्षेत्र। देखो आज भी कहते हैं कि लगभग जो है, लगभग जो है पचपन से साठ परसेंट अगर आप जनसंख्या जाओ, पचपन से साठ परसेंट तो आज भी जो है कृषि कार्यों में लगी हुई है। तो कृषि कार्यों में अगर आज भी जो है पचपन से साठ परसेंट जनसंख्या लगी हुई है तो आप क्या होगे कि सबसे ज्यादा जो रोज लगे हुए हैं रोजगार में वो प्राथमिक क्षेत्र में लगे हुए हैं, प्राथमिक क्षेत्र में लगे हुए हैं। तो सबसे ज्यादा जो काम कर रहे हैं वो प्राथमिक क्षेत्र में लगे हुए हैं, ठीक है। अगर ये इकोनॉमिक्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कंपटीशन में तो फिर इसका आंसर होता है सेवा क्षेत्र, लेकिन एनसीईआरटी के अनुसार इसका आंसर माना जाएगा कृषि क्षेत्र, ठीक है। तो लगभग कहीं कहीं तो सत्तर परसेंट भी आ जाता है, हालाँकि अब सत्तर परसेंट जनसंख्या रह नहीं रही है कृषि में, लेकिन पचपन से साठ परसेंट आज भी जो है कृषि कार्यों में लगी हुई है। तो इसका सही आंसर होगा ए वाला, ठीक है। यहां बात करते हैं, जब आदिवासी समूहों का विकासात्मक गतिविधियों के कारण जो है उनकी भूमि से विस्थापित किया जाता है, विस्थापित किया जाता है। <clears throat> पढ़ो जरा आंसर, क्या क्वेश्चन है बताओ जरा। <clears throat> क्वेश्चन करते हैं कि जब आदिवासी समूहों का जो है विकासात्मक गतिविधियों के कारण उनकी भूमि से विस्थापित किया जाता है, यानी कि मान लो आदिवासी समूह होती हैं, वहां कोई विकास परियोजनाएं चल रही हैं, बांध परियोजनाएं चल रही हैं, जैसे आपने टिहरी बांध परियोजना पढ़ी होगी तो वहां से लोगों को दूसरी जगह जो है विस्थापित करना पड़ा था। तो यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो फलस्वरूप वे अपने खोने लगते हैं, क्या खोने लगते हैं? तो जब आदिवासी समूह को विकासात्मक गतिविधियों के कारण उनकी भूमि से विस्थापित किया जाता है तो फलस्वरूप वे अपने डैश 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 खोने लगते हैं। क्या खोने लगते हैं ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। क्या वो अपने रीति रिवाज और परंपराएं खोने लगते हैं? सही है। क्या वो अपने आय के स्रोत और आजीविकाएं खोने लगते हैं? बिल्कुल बात सही है। क्या जो अभावग्रस्त समुदायों की तरह जो है मान्यता खोने लगते हैं? हाँ जी। तो इसमें चार आ रहे हैं यहाँ जो है, अच्छा यहाँ चार तो है भी नहीं, कहाँ से ऑप्शन में दे दिए इस तरह से।
जी, एक दो चार, इसमें जो है तीन ही दे गए हैं, क्वेश्चन में शायद कुछ छूट गया है ना। तो जब आदिवासी समूहों का विकासात्मक गतिविधियों के कारण उनकी भूमि से विस्थापित किया जाता है तो फलस्वरूप अपने खोने लगते हैं, तो क्या क्या खोने लगते हैं, यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो। ठीक, तो ये तो तीनों सही है। अगर मैं इसमें बात करूं तो शायद जो है, अगर मैं बात करूं तो एक दो तीन सही है, इसमें अब चार है नहीं, कहाँ है चार? ठीक है, तो या तो ये क्वेश्चन जो है अधूरा है, ये क्वेश्चन अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन अधूरा है। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ तो जो है आय के स्रोत भी, आजीविकाएं भी खोते हैं, रीति रिवाज और परंपराएं भी खोते जाते हैं। तो आप ये मान लेना एक दो और तीन, एक स्टेटमेंट छूट गया, सही है, ठीक है, सही है। तो अगर मैं बात करूं तो इसे मान लेते हैं, वैसे छूट गया इसमें, इंग्लिश वाले में भी नहीं है कुछ। यहाँ बात करते हैं ग्रामीण क्षेत्र में खेती के अलावा होने वाली जो गतिविधियां हैं के सही समूहकरण की पहचान कीजिए। बताओ जरा, ग्रामीण क्षेत्र में बताना जो खेती के अलावा होती हैं, जो खेती के अलावा होती हैं उनकी बात बताने। तो बताओ जरा कौन सा सही है। है जी, टोकरी बुनना, फसलों की कटाई करना, फसलों की कटाई तो पहली बात तो खेती में आ गई, हटा दो। साइकिल ठीक करना, निराई या घड़े करना, निराई करना ये भी जो है खेती में आ गई। धान की रोपाई करना ये भी खेती में, फिर तो यही सही है। घड़े बनाना, टोकरी बनाना और ईंट बनाना, यही सही है। 74 का ए सही है। तो यहाँ बात करो, कपास उगाने से सूती कमीज बनने तक के सभी चरणों को सही क्रम में बताओ जरा। कपास उगाने से लेकर और शर्ट बनानी है तो सारे स्टेप बताना है, क्या होगा बताओ, बताओ जरा। <clears throat> तो सबसे पहले क्या होगी भाई, कपास उगा दिया तो सबसे पहले तो उसकी कटाई होगी, कटाई होगी भाई सबसे बात, और सबसे लास्ट में जो है बुनाई होगी, ये भी बात सही है। तो भाई ये सही है, पहले वाला सही है, कटाई होगी, ओटन होगी, कताई होगी और फिर जो है ये होगी। <clears throat> ठीक है, यहां बात करते हैं, दो विषय हैं एक और दो पर विचार कीजिए और जेंडर इक्वेलिटी के बारे में चर्चा करने के लिए सही विषयों को चुनिए। तो जेंडर इक्वेलिटी की बात कर रहे हैं तो आप बताओ जरा सही आंसर क्या होगा। तो आपने कहा श्रम की महत्ता, तो श्रम की महत्ता जो है जेंडर इक्वेलिटी की बात कर रहा है। यार महिलाओं जो श्रम करती हैं वो भी समान है, जो पुरुष करते हैं वो भी समान है, तो सही है। गृह व्यवस्था के जो उत्तरदायित्व हैं तो ये भी बात सही है, ये भी जेंडर इक्वलिटी की बात कर रहे हैं। कोई बाहर काम कर रहा है तो उससे घर का काम जो है कम थोड़ी माना जाएगा। हम मानते हैं, ये समाज मानता है कि घर के जो काम होते हैं वो गैर उत्पादक होते हैं, उनका कोई रोल ही नहीं होता। तो जेंडर लिंग समानता के लिए अगर मैं बात करूं तो दोनों सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। तो इसका आंसर होगा दोनों प्रासंगिक हैं। तो 76 का जो आंसर होगा दोनों प्रासंगिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहां देखो संयुक्त राज्य अमेरिका में 1964 में जो नागरिक अधिकार अधिनियम ने नस्ल के आधार पर भेदभाव का निषेध किया था, ये आपने पढ़ चुके हैं, नस्ल के आधार पर। दूसरा जो है, अगर मैं बात करूं तो धर्म के आधार पर भी और जेंडर के आधार पर तो नहीं किया था ये, हाँ जेंडर के आधार पर भी किया था, लिंग के आधार पर। तो नस्ल, धर्म और जेंडर, तो इसका सही आंसर जो है एबीसी होना चाहिए। तो सही आंसर क्या होना चाहिए? एबीसी जो है सही आंसर होना चाहिए इसका। तो नस्ल, धर्म और जेंडर के आधार पर भेदभाव की बात की गई थी, ये नागरिक आंदोलन का हिस्सा था। तो सही जो आंसर होगा वो ये होगा, यानी कि तीन। तो इसका आंसर बनता है एबीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, यहां देखो, ओम प्रकाश वाल्मीकि की एक प्रसिद्ध आत्मकथा है झूठन, वो किसे जो है उजागर करती है? बताओ जरा, झूठन किसे उजागर करती है? तो झूठन तो अपने आप ही लिखा है, वो जातीय भेदभाव को उजागर करती है। अगर मैं बात करूं तो जातीय भेदभाव को जो है उजागर करती है उनकी आत्मकथा झूठन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, यहां देखो, मान लो कि एक पुस्तक में निम्न कथन दिए गए हैं कि रजिया की कमजोरी जो है एक रानी होने के नाते ये थी कि वो एक महिला के तौर पर पैदा हुई, और दूसरा अहिंसा का उपदेश देकर अशोक ने भारत को एक कमजोर देश बनाया। क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है कि अशोक ने जो है अहिंसा का अगर पाठ दिया तो वो कमजोर बना रहे हैं? क्या ये बात सही है? तो आपने कहा कि रजिया की कमजोरी, रजिया की कमजोरी और अहिंसा का उपदेश देकर अशोक ने भारत को एक कमजोर बनाया, तो उपरोक्त कथन जो है क्या दर्शाते हैं? ये बहुत रहा। क्या ये जेंडर जो है लैंगिक रूढ़िबद्ध धारणाएं दिखाते हैं? बिल्कुल बात सही दिखाते हैं कि अगर महिला के तौर पर कोई पैदा हुई है तो वो कमजोर कैसे है भाई, तो इसे भी दिखा रहे हैं। अगर अहिंसा का उपदेश देकर अशोक ने भारत को कमजोर बनाया तो इसका मतलब ये ये बताना चाह रहे हैं भाई हिंसा करो, हिंसा को बढ़ावा दो, तो ये तो दोनों की बात कर रहे हैं भाई। पहले वाले में जेंडर रूढ़िवादिता की बात कर रहे हैं, दूसरे वाले में हिंसा की बात कर रहे हैं, तो इसका आंसर होगा ए वाला, केवल ए और बी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो ए और बी सही आंसर होगा इसका बस, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? तो आपने कहा सही आंसर होगा कि जेंडर रूढ़िवादिता की भी बात कर रहे हैं ये, और दूसरा जो है हिंसा को बढ़ावा देने की भी बात कर रहे हैं। अगला बात करें, कौन सा आंदोलन संयुक्त राज्य अमेरिका में अफ्रीकी अमेरिकन लोगों के लिए समान अधिकारों की मांग कर रहा था? बताओ जरा कौन है? तो सही आंसर क्या होगा इसमें? <clears throat> बताओ। मार्टिन लूथर किंग का नाम आपने सुना है? तो कौन सा आंदोलन जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में बात कर रहा था? तो आपने कहा कि इसकी अगर मैं बात करूं तो नागरिक अधिकार जो आंदोलन था वो सही आंसर है। तो नागरिक अधिकार आंदोलन की अगर मैं बात करूं तो वो समान अधिकारों की मांग कर रहा था। यहां बात करो, कानूनों के संदर्भ में निम्नलिखित फर्स्ट और सेकंड को पढ़िए और पहचानिए कि कौन सा जो है हास्यकृत, हास्यकृत यानी कि मार्जिनलाइज्ड, यानी कि जिन्हें पूरी तरह से इग्नोर किया जा रहा, हाशिए पर रखा जा रहा, जिनकी तरफ जो है कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा, तो उनकी ये बात कर रहा है। तो आपसे बात कर रहा कार्यस्थल पर पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था को जो है निश्चित करने वाला कानून। कार्यस्थल पर अगर पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था को निश्चित करने वाला कानून है तो ये इनके हित में है, ये तो सही है। चीजों की गुणवत्ता, चीजों की गुणवत्ता मानकों के अनुरूप, चीजों की गुणवत्ता से जो है हास्यकृत लोगों का हित का मतलब रखता है। तो चीजों की गुणवत्ता तो सभी के लिए है, फिर वो तो चाहे हास्य पे हो या ना हो, तो ये तो जो है इससे रिलेटेड नहीं है। तो आपने कहा केवल एक, तो इसका आंसर होगा केवल एक। तो सही आंसर क्या होगा? केवल एक आंसर। यहां बात करो, एक गरीब आदिवासी परिवार की 27 वर्षीय जो लक्ष्मी ने बदलाव की शुरुआत की, वो उत्तर रेलवे की पहली महिला इंजन ड्राइवर बनी। उसने कई कठिनाइयों को पार किया और इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत की। उसने पॉलिटेक्निक में मोटरसाइकिल की सवारी की और इंजन ड्राइवर बनने का फैसला लिया। ये निश्चित रूप से रूढ़ियों को तोड़ रही है, ये ये निश्चित रूप से जो है रूढ़ियों को तोड़ रही है। तो अगर ये जो काम, जो रेल चलाने का काम, पॉलिटेक्निक का काम, इंजन ड्राइवर का काम जो है पुरुष वर्ग का माना जाता था, अगर उस पर एक महिला जा रही है तो इसका मतलब ये रूढ़ियों को तोड़ रही है। तो क्या कर रही है? ब्रेकिंग स्टीरियोटाइप्स। तो रूढ़ियों को तोड़ने का काम कर रही है ये, ठीक है, रूढ़ियों को तोड़ने का काम कर रही है। तो बयासी का आंसर क्या होगा? ए सही आंसर होगा। अगली बात करते हैं, <clears throat> डी की बात करते हैं, तिरासी की, सॉरी। निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक विज्ञापन, सामाजिक विज्ञान का मतलब क्या है? उदाहरण नहीं है, समय समय पर कर का भुगतान करना, भाई टैक्स का भुगतान करो, ये सामाजिक जिम्मेवारी होती है हमारी। कोविड नाइन्टीन के समय सामाजिक दूरी बनाना, ये भी है, ये भी सामाजिक विज्ञापन है। जल बर्बादी को रोकना, ये भी सामाजिक जिम्मेवारी है। एक विशेष ब्रांड के दंतमंजन, ये नहीं है, ये सामाजिक विज्ञापन नहीं माना जाता, सामाजिक विज्ञापन नहीं माना जाता। सामाजिक विज्ञापन का मतलब है जिसमें समाज को एक मैसेज देने की बात हो। तो समाज को मैसेज दिया जा रहा है ऊपर में कि समय पर अपने कर का भुगतान करें। भाई अगर समय पर कर का भुगतान करेंगे तभी तो जनता के हित की पॉलिसी बनाएगी सरकार, विकास परियोजनाओं को लागू करेगी। सामाजिक दूरी बनाओ, इससे जो है सब स्वस्थ रहेंगे, जल की बर्बादी को रोको। तो इसका सही आंसर होगा डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जो है सहकारी संस्था के संदर्भ में प्रासंगिक है? तो बताओ जरा, कौन सा सहकारी संस्था के बारे में जो है प्रासंगिक है, ये आपको सही आंसर बताना। <clears throat> बताओ। बेहतर आय उपलब्ध कराती है सहकारी संस्थाएं, सही बात है, और व्यापारियों पर जो है कम निर्भरता रहती है, ये इस बात सही है। सहकारी संस्थाओं में जाकर हम अपने गेहूं वगैरह बेचते हैं, फसलें बेचते हैं, तो व्यापारियों पर कम निर्भरता रहती है, ये बात सही है। दूसरा, बड़ी कंपनियों को सहायता करती है, गलत बात है। सदस्यों की क्षमता बढ़ाती है, बिल्कुल बात सही है। तो इसने कहा एक और तीन सही है। तो जो सहकारी संस्थाएं होती हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी होती हैं, वो बेहतर आय उपलब्ध कराती हैं और व्यापारियों पर निर्भरता कम करती हैं और कंपनियों को जो है मदद नहीं करती, सदस्यों की क्षमता बढ़ाती है, ये भी बात सही है। तो इसका आंसर है सी सही आंसर है, ठीक है।
बारह बजे से पहले छुट्टी कर देंगे, चलो जल्दी जल्दी करो, सौ क्वेश्चन पूरे कर लेते हैं। साप्ताहिक बाजार की बात करते हैं तो साप्ताहिक बाजार क्या है? सप्ताह के किसी जो है एक दिन लगने वाला बाजार में है और जिसमें जरूरत की सारी चीजें एक ही जगह मिल जाती हैं। एक तरह से ये भी मॉल टाइप ही होते हैं, गरीबों के मॉल कह लीजिए ना। बारे में निम्न में से कौन सा वाक्य सही है? साप्ताहिक बाजार में पक्की दुकानें होती हैं जो सप्ताह में किसी विशेष दिन पर ही जो है खुलती हैं। क्या ये पक्की दुकानें होती हैं? क्या ये बात सही है? पक्की दुकानें हैं। साप्ताहिक बाजार में व्यापारियों को किराया, बिजली का बिल और कर्मचारियों को तनख्वाह देनी पड़ती है। क्या ये बात सही है? ये भी बात सही है क्या? नहीं, ये बात सही है। साप्ताहिक बाजार में जरूरत का सभी सामान एक ही जगह पर मिल जाता है, ये बात सही है। तो आपने कहा ये वाली बात सही है कि जो भी जरूरत का सामान होता है वो सब एक जगह मिल जाता है, तो यही साप्ताहिक बाजार की विशेषता है, यानी कि सही है। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पंचायत को आमदनी का सोर्स नहीं है? घरों और बाजारों पर टैक्स लगाए जाते हैं, है। समुदाय के काम के लिए मिलने वाला दान, ये भी है। विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजना, ये भी सही है। पंचायत सचिव के निजी संपत्ति पर किराया, ये नहीं है, तो इसका आंसर होगा डी। तो पंचायत सचिव जो होगा उसकी जो अपनी पर्सनल संपत्ति होगी उस पर किराया कहीं का, उससे किराया वसूल करके पंचायत अपने काम करेंगे, हैं जी, तो ये गलत है। तो डी सही आंसर होगा इसका। तो सही आंसर क्या होगा? डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नगर निगम के चुनाव के उद्देश्य से गठित किए गए क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र को डैश के रूप में जाना जाता है। बताओ जरा, क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र की बात करें तो कौन सा होगा इसमें बताओ। <clears throat> तो जो नगर निगम होते हैं उसमें वार्ड होते हैं। देखो वार्ड होते हैं, हर वार्ड का एक परिषद बनता है जिसे हम पार्षद भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? हम पार्षद बोलते हैं, या कहीं कहीं जो है इसे सभासद बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सभासद बोलते हैं। तो ये होता है। तो नगर निगम के चुनाव के उद्देश्य से गठित किए गए क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों को वार्ड के रूप में जाना जाता है। हर वार्ड से एक मेंबर बनता है, ठीक है, उसे पार्षद या सभासद बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय संविधान में मान्य किए गए समानता के अधिकार को लागू करने के मुख्य प्रकार हैं। तो समानता के अधिकार को अगर लागू किया जाए तो क्या क्या होगा इसमें, यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बताओ जरा। समानता के अधिकार को लागू करना है <clears throat> तो क्या सही होगा? क्या कानून के द्वारा समानता का अधिकार लागू किया जाएगा? सही है। सरकार की योजनाओं के द्वारा, कार्यक्रमों के द्वारा या सुविधाहीन समुदाय की मदद करने के द्वारा, यह भी सही है। प्राकृतिक संसाधनों को चलायमान करने के द्वारा, यह गलत है। प्राकृतिक संसाधनों को चलायमान करके कैसे समानता का अधिकार मिल जाएगा? तो ये बात गलत है। तो आपने कहा एक और दो सही है, तो ये वाला सही है। तो प्राकृतिक संसाधनों को चलायमान करके जो है समानता का अधिकार नहीं मिलता, तो पहले वाला सही है।
कानून के द्वारा समानता का अधिकार लागू किया जाएगा। दूसरा, सरकार योजनाएं चलाएगी, जो सुविधाहीन लोग हैं उनकी मदद करेगी ताकि उनमें समानता की भावना आए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, संविधान की प्रस्तावना में कुछ शब्दों का सही क्रम बताओ। इसे इंग्लिश में देखते हैं। तो सबसे पहले क्या आता है, हम भारत के लोग भारत को एक संप्रभु राष्ट्र बनाने के लिए, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए। तो कहां ऐसा, हम भारत के लोग भारत को एक संप्रभुवादी, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए। तो इसका सही आंसर क्या होगा, डी होगा। ठीक है, और ये जो सोशलिस्ट शब्द है, ये सोशलिस्ट शब्द, ये सेकुलर शब्द और एक इसमें है नहीं इंटीग्रिटी, ये दोनों शब्द, तीन शब्द जो है किससे जोड़े गए हैं, बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़े गए हैं। तो इसका आंसर होगा डी। सही आंसर क्या होगा, डी सही आंसर होगा इसका। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जनहित याचिका पीआईएल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना आपको। बताओ जरा, पीआईएल से रिलेटेड जो है आपको सही बताना है, कौन सा जो है सही है, कौन सा गलत है। यहां देखो, कोई भी व्यक्ति या संगठन उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर कर सकता है, बिल्कुल बात सही है, कोई भी व्यक्ति कर सकता है। जो जनहित याचिका होती हैं ये उन लोगों की ओर से दायर की जा सकती हैं जिनके अधिकारों का उल्लंघन हुआ है, बिल्कुल की जा सकती हैं। जनहित याचिका उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय के नाम भेजे गए पत्र या ईमेल के माध्यम से दायर नहीं की जा सकती। गलत कह रहा है, ये गलत कह रहा। जो पीआईएल की शुरुआत की पीएन भगवती, जो मुख्य न्यायाधीश थे पीएन भगवती, उनके द्वारा शुरुआत की गई। तो ईमेल से भी आप कर सकते हैं, पत्र भेजकर भी कर सकते हैं। तो इसका आंसर होगा ये, तो ये गलत हो जाएगा। तो पहला और दूसरा जो है सही आंसर होगा, तो पहला और दूसरा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान द्वारा सुनिश्चित सांस्कृतिक न्याय के उदाहरण होंगे? तो इनमें से बताना, इनमें से सांस्कृतिक न्याय के उदाहरण कौन कौन से होंगे, ये आपको सही आंसर बताना। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो कौन सा आंसर होगा? तो आपने कहा कि सभी समुदायों की धार्मिक और सांस्कृतिक स्वतंत्रता की पहचान, बिल्कुल बात सही है। अगर धार्मिक और सांस्कृतिक स्वतंत्रता की पहचान बनी रहेगी तो ये सही है। जो मुख्य धारा की संस्कृति की हाशिएकृत समुदायों में जो है फैलाना, ये गलत है। जो हाशिएकृत समुदाय हैं उनमें मुख्य धारा की संस्कृति को क्यों फैलाना? जो हाशिएकृत समुदाय हैं उनकी ही अपनी संस्कृति को बनाए रखो भाई, उनकी संस्कृति हाशिए पे क्यों ढकेल रहे हो? तो ये बात गलत होगी। ठीक है, तीसरा, जो अल्पसंख्यकों को अपने धर्म और संस्कृति को रखने की अनुमति देना, ये भी बात सही है।
सांस्कृतिक अधिकारों की मौलिक अधिकारों, मौलिक है ये, मौलिक अधिकारों के रूप में पहचान, ये भी सही है। तो आपने कहा एक, तीन और चार, एक, तीन और चार। जो मुख्य धारा की संस्कृति है, पहली बात तो यह है मुख्य धारा की संस्कृति कौन सी है? सबकी संस्कृति को मुख्य धारा में लाओ ना, सबकी संस्कृति को ऐसी बनाओ जो मुख्य धारा में रहे। तो आपने कहा कि एक, तीन और चार सही है, यानी कि सी आंसर सही है। ठीक, यहां चलते हैं। राज्य की विधायिका, तो विधायिका का क्या मतलब है? विधायिका मैंने बताया था उसका काम होता है कानून को बनाना, तो कानून बनाने का काम जो है विधायिका करती है। अब यहां बात करें विधायिका अंग से क्या पर्याय है, तो देश का प्रत्येक नागरिक अगर मैं बात करूं, कानून लागू करने के लिए उत्तरदायी जो नौकरशाही है, विधायिका नहीं होती है, कार्यपालिका होती है। क्या होती है ये? कार्यपालिका होती है। ठीक, नागरिकों द्वारा जो निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं वो मिलाकर विधायिका बनाते हैं, तो इसका सही आंसर होगा डी। ठीक है, डी सही आंसर होगा। तो नागरिक जो देश के नागरिक होते हैं वो वोट देकर जो प्रतिनिधि चुनते हैं उनसे मिलकर हमारी विधायिका बनती है। और विधायिका का मतलब क्या होता है? कानून को लागू करना, सॉरी कानून बनाना, कानून बनाना, कानून लागू करना कार्यपालिका का काम होता है। तो नागरिक जो निर्वाचित प्रतिनिधि करते हैं वो हम बात कहें तो विधायिका का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट, मौलिक अधिकारों के विषय में निम्नलिखित दो कथनों पर विचार कीजिए। ये आपको बताना है कि मौलिक अधिकारों से रिलेटेड जो है कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है। क्या ये बात सही है कि भारत के संविधान में जो सारे मौलिक अधिकार हैं वो न्यायालय में बाध्यकारी है? बिल्कुल बात सही है। अगर कोई हमारे मूल अधिकारों को छीन रहा है, हमारे मूल अधिकार नहीं दे रहा, तो हम उसके खिलाफ जा सकते हैं आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट में, और आर्टिकल 226 के तहत जा सकते हैं हाई कोर्ट में। शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार कहाँ है? आर्टिकल 23 और 24 में। अधिकार नागरिक को उच्च स्तर के न्यायालयों में जाने के लिए अनुमति प्रदान करता है यदि वो समझता है कि निचले स्तर के न्यायालय द्वारा दिया गया निर्णय अन्यायपूर्ण है। बिल्कुल बात सही है। शोषण का अधिकार आर्टिकल 23 और 24 में है, और 23 और 24 में तो हम बिल्कुल जा सकते हैं, तो ये बात सही है, दोनों सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए एक अवतरण को पढ़िए और उसके आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जो पहिएदार कुर्सी व्हील चेयर का उपयोग करने वाले रंजन की कक्षा विद्यालय भवन की तीसरी मंजिल में लगती है, व्हील चेयर पर चलता है ये, वो प्रत्येक दिन जो है सहायक की प्रतीक्षा करता है जो उसे उठाकर विद्यार्थियों की भीड़ से होकर ले जाता है। तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उल्लंघन हो रहा है, बताओ जरा, किस अनुच्छेद का उल्लंघन हो रहा है ये आपको बताना है और ध्यान से बताना है भाई। जाहिर सी बात है मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, तो आर्टिकल 370 तो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड था, अब समाप्त हो गया है। 360 अगर मैं बात करूं तो फाइनेंशियल इमरजेंसी थी, फाइनेंशियल इमरजेंसी है इसमें।
और ये धर्म से रिलेटेड है, धर्म से। पंद्रह अगर मैं बात करूंगा कि राज्य किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं करेगा किसी भी प्रकार पर, न जेंडर के आधार पर, न धर्म के आधार पर, न जाति के आधार पर, न क्षेत्र के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा सी। तो इसमें भेदभाव कैसे है? जब ये व्हील चेयर पर जाता है तो तीसरे भवन पर इसकी क्लास लगाने की क्या जरूरत है भाई, क्या जरूरत है? अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पटवारी या लेखपाल जो होते हैं उनका कार्य की देखरेख निम्नलिखित में से कौन करता है? बताओ जरा कौन करता है। तो आपने कहा कि पंचायत या पटवारी जो होते हैं वो किसकी देखरेख में काम करते हैं? तो आपने कहा जो तहसीलदार होते हैं ना, तहसीलदार की देखभाल में काम करते हैं वो। तहसीलदार चेक करता है इनके सारे कामों को, ठीक है ना, पटवारी यानी कि लेखपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत में जो पंचायती राज प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है? कौन सा कथन सही है ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा, बताओ जरा। जो संवैधानिक दिशा निर्देश के अंतर्गत देश के प्रत्येक राज्य में पंचायतों के संबंध में अपने कानून होते हैं, बात तो सही है क्या? क्या पंचायत जो होती हैं वो राज्य सूची का विषय होती है? किसका विषय होती है पंचायतें? राज्य सूची का विषय होता है। तो पंचायत राज प्रणाली के बारे में कौन सी बात सही है ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक। तो ये तो सही है। तो संवैधानिक दिशा निर्देशों के अंतर्गत देश के प्रत्येक राज्य में पंचायतों के संबंध में अपने कानून होते हैं, सही है। ग्राम सभा के जो सचिव का चुनाव है वो उसके सदस्यों द्वारा किया जाता है, गलत है। जो ये सचिव है ये सरकारी होता है, ये सरकारी होता है, ठीक, तो ये तो गलत हो गया। जिला परिषद जो है पंचायती राज प्रणाली का जो है द्वितीय स्तर है, द्वितीय स्तर नहीं है तृतीय स्तर है, ये भी गलत है। ग्राम पंचायत की जो अवधि है वो चार वर्ष नहीं होती, पांच वर्ष होती है। कितनी होती है? पांच वर्ष, तो ये भी गलत है। तो आपने कहा पहले वाला सही है, ठीक है, तो इसका पहला सही है क्योंकि पंचायतें जो है अपना विषय होता है, अपना विषय, तो ये गलत है, <clears throat> ठीक। चलो यहां बात करते हैं, भारत में उच्च न्यायालय के संबंध में दिए गए दो कथनों पर विचार करो और ये बताना है कि कौन सा जो है सही है और कौन सा गलत है, ठीक। यहां देखो, उच्च न्यायालय जो है राज्य सरकारों के अंतर्गत आते हैं और उनकी ओर से ही कार्य करते हैं, क्या ये बात सही है? हाँ जी, ये राज्य सरकारों के अंतर्गत नहीं आते, ये बात गलत है। उच्च न्यायालय के सभी न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्य के मुख्यमंत्री के साथ, मुख्यमंत्री का कोई रोल नहीं होता, राष्ट्रपति करता है इसकी नियुक्ति। राज्यपाल से तो सलाह मशवरा होता है, मुख्यमंत्री का कोई मतलब नहीं है। तो हाई कोर्ट के जज हो चाहे सुप्रीम कोर्ट के जज हो, दोनों की नियुक्ति जो है कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है दोनों की नियुक्ति। तो ये दोनों गलत कथन हो गए, दोनों गलत कथन है। यहां बात करो, निम्नलिखित में से भारत के किस रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत एक नए सर्वो, रेगुलेटिंग एक्ट का मतलब सत्रह सौ तिहत्तर में, सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट था, और 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सत्रह सौ चौरासी में जो है स्थापना हुई। तो एक क्वेश्चन पूछ रहा है किस रेगुलेटिंग एक्ट, तो रेगुलेटिंग एक्ट तो सत्रह सौ तिहत्तर का ही था, लेकिन स्थापना सत्रह सौ चौरासी में हुई थी, ठीक है। लेकिन ये तो हमसे रेगुलेटिंग एक्ट पूछ रहा है, तो आंसर होगा डी, डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, संविधान सभा में एक प्रसिद्ध कथन है कि राजनीतिक लोकतंत्र के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक लोकतंत्र भी जरूरत है, ये किसके द्वारा कहा गया? बताओ जरा, कौन व्यक्ति ऐसा होगा जो सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की भी बात करेगा? कौन चाहेगा कि सामाजिक रूप से भी जो है लोकतंत्र होना चाहिए, सामाजिक रूप से भी सब समान होने चाहिए? बताओ जरा इनमें से कौन बात करेगा? तो आपने कहा बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर ये कहेगा कि आर्थिक और सामाजिक लोकतंत्र भी जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय संसद जो है किस किस से मिलकर बनती है? तो आपने कहा लोकसभा से, राज्यसभा से और राष्ट्रपति से मिलकर बनती है। तो लोकसभा, राष्ट्रपति और राज्यसभा से, आर्टिकल 79 ये कहता है, आर्टिकल 79 ये कहता है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर जो है आपकी संसद का निर्माण होता है, ठीक है। और इसके बाद कल आप मिलोगे सचिन सर से, ठीक है। तो कल जो है सचिन सर की क्लास होगी, सचिन सर से आप मिलोगे और कल जो है आठ बजे आपकी जो क्लास होगी, आठ बजे, तो आठ बजे जो है सीडीपी की महामैराथन से जुड़ना ना भूले, ठीक है। आपकी जो है कंप्लीट सीडीपी की क्लास होगी, जो आपकी एक क्लास ही आपके जो है सीडीपी के मैक्सिमम क्वेश्चन करा देगी, लगभग लगभग सारे क्वेश्चन करा देगी। तो कल आठ बजे जो है ना ना भूले, सीडीपी की महामैराथन क्लास में सचिन सर के साथ जुड़िए। चलो अब बच्चों हम जो है विदा लेते हैं यहीं तक, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं, ओके बच्चों, गुड नाइट।